मेरे सत्गुरु प्यारेता दर्वार बड़ा सोडा है मैंनु सारे पुछदे हैं मेरे संगीते साथी जिन एक बार देख लई मेरे सत्गुरु दी जाकी किते घंड के ल्याना है ये लाल बड़ा सोडा है मेरे सत्गुरु प्यारेता दर्वार बड़ा सोडा है मैंनु आपे नहीं मिल या सत्गुरु ने मिलाया है इत्थे मिलने दा मैनु रास्ता सत्गुरु में दिखाया है मेरे सत्गुरु प्यारेता उपकार बड़ा सोडा है मेरे सत्गुरु प्यारेता दर्वार बड़ा सोडा है ये मान सरोगर है इते मोती मिल दे है कई जन्मा के मिछडे प्रेमी इस तरते मिलने है ये घाटे का सौधा नहीं व्यापार बड़ा सोडा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दर बार बड़ा सोडा है मेरे सत गुरु प्यारे दी बड़ी शान निराली है एते रोज दशहरा है एते रोज दिवाली है एते तन्य मन रंग देते रंगदार बड़ा सोडा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दर बार बड़ा सोडा है जिदे एखे आजाना वो दी बिगड़ी सबर जानी तेरा दर्शन पाले दा वो दी किसमत खुल जानी मेरे सत गुरु प्यारे दा सत कार बड़ा सोडा है मेरे सत गुरु प्यारे था दरवार बड़ा सोड़ा है मेरे सत गुरु प्यारे दी पहचान निराली है सिर मुकुट सोहे सोड़ा हत बंसरी प्यारी है जदो बंसरी पज़ती है सुरतार बड़ा सोड़ा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दरवार बड़ा सोड़ा है एथे दरशन होने है दीदार बड़ा सोड़ा है मेरे सत गुरु प्यारे दा दरवार बड़ा सोड़ा है आनंद के प्रजाता तेसनेग शक्ति दाता अव्यक्त बाप दादा साधर पधारिये मन्जुल मधुर निमंत्रण अंतर करण से कणकन प्रभ आपको बुलाता साधर पधारिये साधर पधारिये बिच्डे हैं कल्प भरके प्यासे मिलन के कब से बच्चे बुला रहे हैं मिल जाओ आज हमसे दृष्टी से सृष्टी रच दो मुर्मी से रंग भर दो वरदानों के हे दाता साधर पधारिये साधर पधारिये कोमल सिभावनाएं निर्मल रहत कहना संगम युग में बाबा संग आपके ही रहना धरती भी नगमे गाती अंबर भी गुंगुनाता संसार सारगाता साधर पधारिये साधर पधारिये तेरे प्यार को संजोए नैनों को हैं भी गोए यादों के मोतियों को सांसों में हैं पिरोये वो सद गुनों के साधर भरने हरे पिजागर परहिये तुहे बुलाता साधर पधारिये साधर पधारिये आनंद के प्रदाता के स्तेख शक्रिदाता हव्यक्त बाप दादा साधर पधारिये साधर पधारिये साधर पधारिये बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं हर कार्य में उनका वो साथ निभाते हैं साथ निभाते हैं बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं रभू मिलन के खेल निरा ले देखते हैं नसीबों वाले प्रभू मिलन के खेल निरा ले देखते हैं नसीबों वाले एक बूंद के प्यासों पर वो सागर लुटाते हैं सागर लुटाते हैं बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों के बुलावे पर भगवान आते हैं बच्चों में संकल्ब जो आए वर्दाता ही भागे आए बच्चों में संकल्ब जो आए वर्दाता ही भागे आए हर आसाएं पूरी करके वादा निभाते हैं वादा निभाते हैं बच्चों के गुलावे बर अगवान आते हैं बच्चों के गुलावे बर अगवान आते हैं प्यार की डोर का खेल निराला, बंध कर आता है दिलवाला प्यार की डोर का खेल निराला, बंध कर आता है दिलवाला बिन मांगे वो सुरनिम युग का भाग दिलाते हैं, भाग दिलाते हैं बच्चों के गुलावे पर अगवान आते हैं हर कार्यों में उनका वो साथ निभाते हैं, साथ निभाते हैं बच्चों के गुलावे पर अगवान आते हैं बच्चों के गुलावे पर अगवान आते हैं बच्चों के गुलावे पर अगवान आते हैं दो के गुलावे पर अगवान आते हैं आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की भर की जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की बच्चों की उपर हर पर तेरी ही छत्र छाया है साकार कहां अजयत कहां कोई ना अंतर खाया है तुमसे पाई द्रिष्टी हमने द्रिष्टी हमने शिव निराकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की साधना और शिक्षा वही है मधुबन की हर रीत वही सबके दिलों में पर रही है बाबा तुम्हारे प्रित नहीं तुमसे ही है जीवन में जीवन में जीवन में खुशियां आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की सीवा में सैदा साथ का अनभग सबको कराते रह पे हो अफ्यक्त रूप से भी बाबा परतान देते रहते हो बस उंधरा पे गूंज रही गूंज रही गूंज रही गूंज रही मही मा तेरे उपकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की भर के जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की हम बाच्चों से मिलान माना आए प्यार बाबा हमारे बाबा हमारे बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेम की अनपम खुशी चा रही है मेरी लगन तुझी से लगी मन में बसे बाबा इक तो में बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेम की अनपम खुशी चा रही है जोती बिन्दू का जो ध्याने रही है मुरली सुनू तेरा सुमिरन करूं तेरे बताए ही पथ पे चलूं शांती स्वरूप तुम्ही हूं करन करावन हार है तू मेरा वजुद विसंसार तू जान की वर्सा बरस रही है रूह रूहाने मिलन आ गई है बाबा मिलन की घड़ी आ गई है फ्रेम की अनफं खुशी चा रही है पर्म पिता तू ही आधार है नईया तू ही तू ही पतवार है तू ही मेरा खेवन हार है तू ही समय तू निरंकार है यादों में तेरे ही खोया रहूं बैठूं जो तुछ संग बाते करूं संगम युग में वो पीता रही है हर्षत जीवन है गीत का रही है बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेंग की अनुपं खुशी चा रही है मेरे लगं तुछ से लगी मन में वसे वाव एक तूम ही बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेंग की अनुपं खुशी चा रही है बाबा मिलन की घड़ी आ गई है प्रेंग की अनुपं खुशी चा रही है कि अनुपं खुशी चा रही है अनुपं खुशी चा रही है आप द्रिष्टी यूही आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा हो गए अपनी हाल ये नैना बाबा पालिया है मुझे था जो पाना ये आवाज निकले अंतर से आप शक्ती यूही भरते रहो बाबा इस देह की दुनिया से उड़ जाओं आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा शुक्रिया आपका लाख बाबा आपने हमको दिल से अपना लिया प्यास जन्मों की अब बुझ गई है अपनी नजरों में हमको बसा जो लिया आप आके यूही मिलते रहो बाबा आप आके यूही मिलते रहो बाबा बनके जन्नत की खुश्बू बिखर जाओं आप दिश्टीयों ही देते रहो बाबा हर कल्प यूही मिलते रहेंगे प्रीत की डोरी ऐसी है बांधी आप से दूर ना रह सकेंगे आए माया की कितनी भी आंधी प्यार की वर्शा करते रहो बाबा प्यार की वर्शा करते रहो बाबा मैं सीह के मूती से भर जाओं आप दिश्टीयों ही में ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल की ना पल भर बंद मेरी इन लहरों को दामन में भर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं तुमको निहारने को दिल ये चाहता है प्रभो तुमको निहारने को दिल ये चाहता है मन में उतरने को दिल ये चाहता है तुम सामने हमारे तुम साथ में हमारे तुम सामने हमारे तुम साथ में गुमारे तो भी तुकारने को दिल ये चाहता है तुमको निहारने को दिल ये चाहता है मन में उतरने को दिल ये चाहता है ये जोती बिंदू प्यारा प्यार उप है तुम्हारा किर्णों ने रूपा रूप है सवारा रूप है सवारा किसमत सवारने को दिल ये चाहता है मन में उतरने को दिल ये चाहता है तुम सामने हमारी तुम साथ में हमारी तो भी पुकारने को दिल ये चाहता है तुमको निहारने को दिल ये चाहता है पल को ना बन्दो ना ये पल न जाने देंगे, पल को ना बन वो ना ये पल न जाने देंगे, मिले करप बाद अल, अब हम जो दान होंगे अब हम जो दान होंगे, संग युग गुजारने को, दिल ये चाहता है तुम को निहारने को, दिल ये चाहता है हर मानों की ये बस्ती, ये बुंग को तरस्ती वरदानों की ये बारश, हर घड़ी बरस्ती हर घड़ी बरस्ती सर्वस्व पारने को, दिल ये चाहता है तुम को निहारने को, दिल ये चाहता है तुम सामने हमारे, तुम साथ में हमारे तो भी पुकारने को, दिल ये चाहता है तुम सामने हमारे कर दो कर दो ओ बाबा आपने कमाल कर दिया हमारा सारा जीवन आपने खुश हाल कर दिया हमारे बाबा आपने कमाल कर दिया हम तो थे उल्जन में हम तो थे उल्जन में मार्ग बताया आपने हम तो थे गफलत में आके जगाया आपने आपके मेठी दुश्च ने हमको निहाल कर दिया हाने हाल कर दिया ओ बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा ओ प्यारे बाबा आपने कमाल कर दिया हम तो थे अंधेरे में दिया प्रकाश आपने हम तो थे अंधेरे में दिया प्रकाश आपने पिंज़रे के पंची को दिया आकाश आपने आपकी शुब आशुश्श ने हमको माला माल कर दिया हमाला माला कर दिया हो बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा मीठे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारा काया कल्प किया अनोखे राज योग ने हमें बिलकुल ही बदल दिया योग के नित प्रयोग ने आपकी शुबशिक्षा ने हमको बेमिसाल कर दिया बेमिसाल कर दिया हो ओ बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा ओ प्यारे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारा सारा जीवन आपने खुशहाल कर दिया हाँ खुशहाल कर दिया हो हो बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा आपने कमाल कर दिया हमारे बाबा आपने कमाल कर दिया योगी बनो ज्यानी बनो योगी जिवन है प्यारा काम क्रोध मदलो भूमुह वश आज है सब मुहकाश योग लगाकर पाप मिटा ले स्वर्ग सजा ले तु आज काम क्रोध मदलो भूमुह वश आज है सब मुहकाश योग लगाकर पाप मिटा ले स्वर्ग सजा ले तु आज जन्म जन्म के प्यास गुझा ले पावन बन कर आज जो भी बनो जानी बनो जो भी जिवन है त्यारा संगम युग में परन पिताशिं कहते हैं हिराज तु है एक अविनाश आत्मा सुन लो मेरी आवाज संगम युग में परन पिताशिं कहते हैं हिराज तु है एक अविनाश आत्मा सुन लो मेरी आवाज तुख शान दे और पावन दाते जोले भर लो आज यूगी बनो जानी बनो यूगी जिवन है त्यारा पर्मधाम से आए है शिवु ब्रह्मातन वाखार मुक्ति और दीवन मुक्ति का जनम सिथ अधिकार पर्मधाम से आए है शिवु ब्रह्मातन वाखार मुक्ति और दीवन मुक्ति का जनम सिथ अधिकार चलना है घर वापस अब तो यही ग्यान का साथ योगी बनो जानी बनो योगी जिवन है त्यारा योगी जिवन है त्यारा योगी जिवन है त्यारा बापसारे बाबा खड़े आरे वतन से वो पुखारे, होकर के संबंद आजाओ, मेरे राज दुलारे बाबा से मिलन बनाने, आजाओ, मेरे राज शंगम युग के सुख पाने, आजाओ, मेरे राज अब वतन में मीलन होतां आखारी परिष्टों का, सुख देते बाप दादा, कई दिव्य से रिष्टों का हरना ते निभाने को, आजाओ, मेरे राज बाबा से मिलन बनाने, आजाओ, मेरे राज संगम युग के सुख पाने, आजाओ, मेरे राज आजाओ, मेरे राज पिता जमी पे आए कभी कभी बच्चों को बुलाए, इस रूहानी मीलन से रुहे द्रिप्ती पाए किता जमी पे आए कभी बच्चों को बुलाए इस रूहानी मीलन से रुहे द्रिप्ती पाए सुख से भरने जोली आ जाओ मेरे लाई आ जाओ मेरे लाई मापा से मिलन मनाने आ जाओ मेरे लाई संगम युग के सुख पाने आ जाओ मेरे लाई आ जाओ मेरे लाई बच्चो वतन में आना घर पामा पास जाना ऐ दिव्यसी मनियों तुम आकर जग मगाना बच्चो वतन में आना घर पामा का सजाना ऐ दिव्यसी मनियों तुम आकर जग मगाना रूहानी मेह फिल को सजाने आजाओ मेरी नार बाबा से मिलन मनाने आजाओ मेरी नार संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरी नार बाबा से मिलन मनाने आजाओ मेरी नार संगम युग के सुख पाने आजाओ मेरी नार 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 बाबा कितने निरहंकारी बचों को नमस्ते करते हैं बाबा कितने निरहंकारी बच्चों को नमस्ते करते हैं सारा जग जन को याद करें वे याद प्यार हमें देते हैं बच्चों को नमसे करते हैं बाबा कितने निरहन पाई बाबा मेरे सबसे महान संसार आप के हाथों में पर आपने खुद को सौप दियाए हम बच्चों के हाथों में मुझसे आगे हो तुम बच्चों मुझसे आगे हैं तुम बच्चों के ही करके मंगें भरते हैं बच्चों को नमसे करते हैं बाबा कितने निरहन कारें बेहद सेवा अब भी करतें बाबा है आपकी बलिहारी कहते हैं आप मैं बच्चों का आग्याकारी सेवा धारी सब काम आप खुद करते हैं और मान हमारा रखते हैं बच्चों को नमसे करते हैं बाबा कितने निरहन कारें है आप दया सिंधू बाबा दिल में जो हमें समा लेते शिक्षा देतें शक्ती देतें गुणग्यान खजाने भर देतें निशकाम आपकी सेवाएं निशकाम आपकी सेवाएं उपहार सर्ग हमें देते हैं बच्चों को नमसे करते हैं बाबा कितने निरहन कारें बच्चों को नमसे करते हैं बाबा कितने निरहन कारें ए वतन वासी तुम्हें बच्चे बुलाते हैं कहते सारे बाबा प्यारे याद आते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं मिल रही है पालना अव्यक्त की मुझे रहे हो प्यार तुम तो आज भी मिल की वे साकार दिल क्यों याद आते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं वो फरिश्टो जैसा चलना मुस्कुराना बैठना वो खेलना मुरली सुनाना वो फरिश्टो जैसा चलना मुस्कुराना बैठना वो खेलना मुरली सुनाना जो भी हो बाते नहीं हम भूल पाते हैं बहुत ही याद आते हैं बाबा याद आते हैं बेचर इतना वाल दिन है जो सभी नाट कर आएंगे क्या ना हो कभी साथ तेरे पीते दिन मन को लगाते हैं बाबा याद आते हैं बाबा याद आते हैं लिए आते हैं नाट कर दिन मन को लगाते हैं बाबा वाल प्रों आते हैं लिए एला कि आते हैं बाबा आते हैं वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है ग्यान की राही दिखलाता आत्म दीबों को है चलाता कावन वो बनाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है दूर वतन का रहने वाला, मीठे बच्चे कहने वाला दूर वतन का रहने वाला, मीठे बच्चे कहने वाला करुणा पिम दया का सागर, करुणा पिम दया का सागर दिल में अपने बसाता है, वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है पल्कों पर हम सब को पाले जीवन नई आगो है समाले लेपतवार हाथों में बाबा लेपतवार हाथों में बाबा मंज तक ले जाता है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है वो मेरा बाबा है खुशियों के हमें रंग है देता जीने का हमें रंग वो देता मानव से वो देव बना कर मानव से वो देव बना धरती पर स्वर्ग सजाता है वो मेरा बाबा है मन में इसी धुन का है बसेरा मैं बाबा का बाबा मेरा सुख शांती का मरम सुनहरा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में इसी धुन का है बसेरा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में इसी धुन का है बसेरा मैं बाबा का बाबा मेरा जिसने जीवन दान दिया लाखों है एहसान किया रचता रचना के परिचय का हमको अनुपम ग्यान दिया जोती बिंदुने किया सवेरा मैं बाबा का बाबा मेरा जोती बिंदुने किया सवेरा मैं बाबा का बाबा मेरा आ, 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 आ प्रेम का पर्मानंद लिये है लगी भुवन पावन करने गगन निपत में फूल बिखेरा मैं बाबा का बाबा मेरा गगन में पत में फूल बिखेरा मैं बाबा का बाबा मेरा याद का दिल में दिया जला हो गया जग उजला उजला नहीं अकेले संग में मेरे गाता है कारवा चला बंधा विजय का है सहरा मैं बाबा का बाबा मेरा बंधा विजय का है सहरा मैं बाबा का बाबा मेरा सुक शांती का मरम सुनहरा मैं बाबा का बाबा मेरा मन में इसी धुन का है बसेरा मैं बाबा का बाबा मेरा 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 हुआ हुआ है दिल से निकलते सब के लबों पे दिल से निकलते सब के लबों पे एक यही स्वरचा गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया धरते बोली अंबर बोला सागर से रहना गया मेरा बाबा आ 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 गया मेरा भुला वहाओ सबने पुकारा यही यही नभु में निहारा यही यही सबने पुकारा यही यही नभु में निहारा यही यही दिल का सहारा यही यही अखियों का तारा यही यही सबसे न्यारा सबसे प्यारा सबसे न्यारा सबसे प्यारा मीत ये मन को भाग गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया शीव अजनमा आते हैं अपना जनम दिन मनाते हैं शीव अजनमा आते हैं अपना जनम दिन मनाते हैं जन्दा अपना फेराते हैं जग की जोत जगाते हैं देख समा ये देख चांद नी चांद भी है शर्मा गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा आ गया मेरा बाबा गया कर दो कर दो कर दो दो आजाओ लाड लोब आव्यक्त है इशारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ लाड लोब आव्यक्त है इशारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ लाड लोब ये हंस मंदले पर इक ताज है निराना सबको बनाना संपन अम्रित का दे के प्याला आधार तुम धराके सबके तुमी सहारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ लाड लोब पावित्र तार तुमारे संसार जग मगाएं परिष्टों की जलत से सब दिल्व ग्यान पाएं सुक्ष्म वतन सजाओ धरती के तुम सितारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ लाड लोब अन्तिम सवैज घड़ियों तो हो पहले के आई बाबा खड़े बतन में तुम्हे देने को बदाई करते आभान तुम्हारा देवी कुल के देव सारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ लाड लोब आप्यक्त है इशारे इंतजार कर रहे है बाबा बाहें बसारे आजाओ लाड लोब इंतजार कक्यों नहिए आजार कर रहे बाबा लोब कर रहे बाबाब बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ दुखियों की चीत कारे क्या तुम का लक न आई क्या भकों की पुकारे पड़ती नहीं सुनाई उनको दरश दिखाओ अब कुछ तरस तो खाओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ मुझे को तुम मेरे पास आओ जब जब मुझे बुलाओं आओ तब तब मैं पास आया सर्वस्वपना देकर बादा हर इक निवाया जब जब मुझे बुलाया तब तब मैं पास आया सर्वस्वपना देकर बादा हर इक निवाया मेरे समान बलकर तुम भी वादा निभाओ बाबा बुला रहे है बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ मैं पास में तुम्हारे आदा में आओ करता रहूंगा कब तक इंतजार में बतन में करता रहूंगा कब तक मैं पास में तुम्हारे आता रहूंगा कब तक अब देर ना लगाओ आओ बतन सजाओ आओ बतन सजाओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे है बचों बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुलाण हे हे तेरी शिक्षाए और प्यार साथी बन साथ निभाते हैं मधो बनके वो दिन राद बाबा तेरी याद दिलाते हैं तेरी शिक्षाए और प्यार साथी बन साथ निभाते हैं बैठों कमरे में जाके मिलता तू बतन से आके होते हैं निहा ले ये नेना बाबा तुझे सामने पाके कौनों में आज भी आते हैं तेरी शिक्षाए और प्यार साथी बन साथ निभाते हैं चल से फिरते यहों लागे तू संग हो जैसे हमारे बगिया में कभी कुटिया में करे तेरे अनुभव न्यारे मधुबन के खण खण में तेरा ही नजारा पाते हैं तेरी शिक्षाए और प्यार साथी बन साथ निभाते हैं तेरे कदमों के निशा हमें तेरी राह दिखाएं संसार में सब की सेवा करने का पाठ पढ़ाएं तोने जो दिखाए राह तोने जो दिखाए राह हम उस पे चलते जाते हैं तेरी शिक्षाए और प्यार साथी बन साथ निभाते हैं मधबन के वो दिन राह मधबन के वो दिन राह बाबा तेरी आद दिलाते हैं इन शिक्षाए और शाथी बन साथी बन साथी बन साथी बन साथी बाबा ओ बाबा मेरे प्यारे बाबा ओबाबा, ओबाबा, मीरे प्याने बाबा ओबाबा, ओबाबा मेरे मन तेरे ही गुन गाता है प्यार के साधर की लेहरोंी दिल मेरा लेहराटा है प्यार के सागर की लहनों में दिल मेरा लहरा का है ओ बाबा ओ बाबा मेरे तुम ही मेरे सचे साथी तुम ही हो मनमीत मेरे जीवन के हो गीत मेरे गीतों के हो संगीत मेरे तुम ही मेरे सचे साथी तुम ही हो मनमीत मेरे जीवन के हो गीत मेरे गीतों के हो संगीत मेरे तेरे प्रित के गीत सुहाने गाकर मन हरशाता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही गुन गाता है प्यार के सागर की लहरों में दिल मेरा लहराता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मुरली तेरी सुनकर बाबा मेरे चित को चैन मिला मेरे चित को चैन मिला रूह को बेहत राहत आई खुशियों भरा दिन रैन मिला मुरली तेरी सुनकर ओ बाबा मेरे चित को चैन मिला रूह को बेहत राहत आई कुशियों भरा दिन रैन मिला दिला राम तिरी यादों में आनंद अलोकिक आता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही गुन गाता है प्यार के सागर की लहरों में दिल मेरा लहरा आता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे जीवन का सच्चा सुक मिलता ओ बाबा तेरी बातों में मुझको मेरा संसार मिला रूहानी रिष्टे नातों में जीवन का सच्चा सुक मिलता बाबा तेरी बातों में मुझको मेरा संसार मिला रूहानी रिष्टे नातों में दुनिया से अलग मेरे दुनिया में एक तूही नगर मुझे आता है एक तूही नगर मुझे आता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे मन तेरे ही बुर्दाता है प्यार के सागर की लहरों में दिल मेरा लहराता है ओ बाबा ओ बाबा मेरे ओ बाबा ओ बाबा मेरे ओ बाबा ओ बाबा मेरे मेला मिला वतन का खुलानी मंतर चलो मनाने प्रभु मिलन बनके फरिष्टे गाते हसते हम तो चले हैं ओके मगन मिला वतन का दुलानि मंतन चलो मनाने रभू मिलन वहां न कोई समय किसी मां न देह दुनिया का कोई बंधन बड़ी सलोनी मधुर शांती है ये संज जहाने हमारा ही मन हजारों आएं सभी समाएं रभू का दिल है बड़ा गगन मिला वतन का दुलानि मंतन चलो मनाने रभू मिलन मतन से करते प्रभू इशारे आओं मेरे लाड़ लों पुकारे आओं में मेरे लाड़ लों पुकारे आक समाओ मेरे जी जैसा स्वरूप थारों उनके ही संग में रूहानी रंग में रंग के चलेगे लगी लगन विलावतन का खुलानि मंत्रन चलो मनाने रभू मिलन मिलन की अनुभूती एक पल की देती है क्रेती युगों युगोंगी ये सुख का संसार ही अलग है परम पिता से परम सुखों की सभी शक्तियां अतिंद्रिय सुख मिले खजाने हमें सगन मिलावतन का खुलानि मंत्रन चलो मनाने रभू मिलन बन के परिश्टे काते हसते हम तो चले हैं ओके मगन मिलावतन का खुलानि मंत्रन चलो मनाने रभू मिलन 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 चलो मिलन चलो मिलन प्रभु मिलन की मस्तियों में जुमतामन का रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में जुमतामन गा रहा पान था जो पालियाबु और क्या बाती रहा पान था जो पालियाबु और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में हो गया जब प्रभु ही अपना दोन कोई गैर है सारी दुनिया अपनी है अपनान किस से वेर है अपनान किस से वेर है ज्यान सागर्वन की गागर में समाता जा रहा पान था जो पालियाबु और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में मस्ति मौलाई में है दौलत मिली प्रभु प्यार की अब रही किस काम की ये सलतनत संसार की ये सलतनत संसार की जिन्दगी जीने काम को है मजाब आ रहा पान था जो पालियाबु और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में ऐसा साती किसका होगा रह सदा जो सात में वह उसे पार लगा दे नईया स्वर्ग दे सौगात में जो स्वर्ग दे सौगात में इक समंदर प्यार का है आँखों में लहरा रहा पान था जो पालियाबु और क्या बाती रहा प्रभु मिलन की मस्तियों में जोमता मन्ता रहा पान था जो पालियाबु और क्या बाती रहा पान था जो पालियाबु और क्या बाती रहा पान था जो पालियाबु और क्या बाती रहा कृट को कोदान सब्सुद्या जिए करता हैं जो जो प्रभु में पालियाबु और क्या है बाबा हम पास तेरे उड़ आए जो पिंजरे से उड़ कर तंची नील गगन में जाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए कोई शैना भाती है अब याद घर की आती है करी इशारा के रने तुम्हारी जैसे हमें बुलाती है तेरी आद में समा के हम तो तुम साही बन जाए पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए मसिल कुछ हो पले की बात है फिर घर चलना साथ है हाथ में हाथ तुम्हारे बाबा प्यार की बरसात है संगम युग में संग में तेरे हर पल मिलन मनाए पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए अंबर से की पार है मड़ियों का आगार है परम शांति विश्राम यहां पर जोती का भंडार है परमानंग सुधा नेनों से वस्धा पर छलकाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए जो पिंजरे से उड़ कर पंची नील गबन में जाए पास तेरे उड़ आए जी करता है बाबा हम पास तेरे उड़ आए पास तेरे उड़ आए तेरे बतन की याद ने दुनिया को बुला दिया हमें प्यार में समा लिया है पास में बुला लिया है पास में बुला लिया तेरे बतन की याद ने दुनिया को बुला दिया चलते हैं जब जमीने पर लगता गगन में चल रहे हैं उमंग में है उड़ रहे तेरे रंग में है धल रहे तेरे रंग में हठल रहे दिल की बाते सुनते बाबा माहों में उठा लिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को भुला दिया कहां ये आ गए है हम फरिष्टों के जहान में उजली उजली रोशनी निराले आसमान में संसार से अलग ही ये संसार है बना दिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को भुला दिया हमें तो ले लिया है अपने दिल में दिला रामने हमने भी रख लिया तुम्हें आखों के ही सामने आखों के ही सामने जो दिखता वो छिपा लिया छिपा है जो दिखा दिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को भुला दिया हमें प्यार में समा लिया है पास में बुला लिया है पास में बुला लिया तेरे वतन की याद ने दुनिया को भुला दिया पास में बुला लिया है पास में बुला लिया तार्मन की तुम से जुड़ी ही रहे आत्म जोती सभी की जगी ही रहे आर्जु है यही की तेरी गोद में बाबा हथ की हरित जिन्दगी ही रहे तार्मन की तुमी से जुड़ी ही रहे आत्म जोती सभी की जगी ही रहे आर्जु है यही की तेरी गोद में बाबा हसती हरित जिन्दगी ही रहे तार्मन की तुमी से जुड़ी ही रहे थे जिए रहे ठार्मन की तुमी तुमी चूतready जिन्दगी ही रहे भी रहे जैक ये पोड़ी दैमें नहीं बदल की भागना सब की हादे सदा हो ये शुब कामना पोड़ी दैमें नहीं बदल की भागना सब की हादे सदा हो ये शुब कामना पुर में प्रभु प्रीत सब के बसे ही रहे पुर में प्रभु प्रीत सब के बसे ही रहे बाबा हस्ती हर इक जिन्दगी ही रहे तार मन की तुमी से जुड़ी ही रहे विश्व सारा हमा ओना करें तो तो जब तुमी तो आप झाए विश्व सारा हमारा ये अपना ही घर, सब के हम, सब हमारे ही आए नजर हर नगर पूलों से यू सजी ही रहे बाबा हसती हर एक जिन्दगीरी रहे तार मन की तुभी से जुड़ी रहे हर दोड़ी मिला दमए नेकर हम, म altitude भूलों से घर ह tribunal पहर पास्तना स मारे ही तार में अन्म सब लिए तार मोट ज्योक्तिड़ दार आम् cम क्ढ आर माँne बूले भटके उन्हें पास लाना हमें जो मिना है उन्हें भी दिलाना हमें बूले भटके उन्हें पास लाना हमें जो मिना है उन्हें भी दिलाना हमें ये लगन दिल में हर दम लगे रहें बाबा हसती हर की जिन्दगी रहें तारमन की तुही से जुड़ी ही रहें आत्म जोती सभी की जगे ही रहें आरजू है यही की तेरी गोद में बाबा हसती हर इक जिन्दगी ही रहें तारमन की तुही से जुड़ी ही रहें की तुही से जुड़ी रहें की तुही से जुड़ी ही बनी लगे रहें आरजू है और दुम जोगे रहें आरजू है यहरें कर दो कर दो तेरी पालना का बाबा रहसान चुकाई किस तरह तुने प्यार से जो पाला शब्दों में गाई किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा तेरी पालना तेरा सदा सर पे अपने पाया ममता भरी नजर से निर्मर हमें बनाया गुनों से तुने सजाया उसको बताय किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा संकल्प सास तुमने बच्चों पे हैं लुटाए उप मा तुम्हारी बाबा हम तो कहीं न पाए हमें खुद साहे बनाया हमें खुद साहे बनाया उसको भुलाए किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा निश्र काम तेरी से लुए सब की जुबां पे आए आभार तेरा बाबा दिल बार बार गाए तुझसे जो हमने पाया उसको सुनाएं किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा एहसान चुकाएं किस तरह तुने प्यार से जो पाला तुने प्यार से जो पाला शक्तों में गाएं किस तरह तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा तेरी पालना का बाबा बतन में बेट कर बाबा इशारों से बुलाते हो वतन में बेट कर बाबा इशारों से बुलाते हो हमेरा ब्यक्त बनना ब्यक्त में आकर सिखाते हो वतन में बेट कर बाबा अभी पर घर में आकारी अभी पर में निराकारी अलोकिक खेल संजम का यही हम से कराते हो वतन में बेट कर बाबा जगत कल्यान भी करना जग से उपराम भी रहना सदा ही संत दन रखना हमें बाबा बताते हो वतन में बेट कर बाबा भने गुणगान करें कितना हमें गुणवान भी बनना परिश्टा बल के तुम बाबा हमें खुद सा बनाते हो वतन में बेट कर बाबा इशारों से बुलाते हो हमें या प्रक्त बनना प्रक्त में आकर सिखाते हो वतन में बेट कर बाबा प्रक्त बनना लग्पते हो वतनी अज़ा लग्पते हो लग्पते हो लग्त बनना वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के प्रभु से प्यार पाने के उन पे बलिहार जाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन बनाने के प्रभु से प्यारे प्यारे प्रभु से प्यारे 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 आए प्यारे प्यारे जब उसे मिलन मनाने के बहारों ने बनाई है मुहबत से मेरी सूरत सितारों ने सजाई है मेरी तकदीर की सूरत समा कर प्रभू की यादों में समा कर प्रभू की यादों में जहां को भूल जाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभू से मिलन मनाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभू से मिलन मनाने के युगों की आश एमन में रही ना वो अधूरी है रभू को पान की प्यास रभूने की वो पूरी है वो कसमे और वादे सब अभी ही है निमाने के वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के वो वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के अभा जान आये हैं बुरुहों के खुदा रहवर्ड खुशी बेहद लटाएं हैं हमें क्या रोग पाएं फिर हमें क्या रोग पाएं फिर वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के वो दिन आये प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के प्रभु से प्यार पाने के उन पे बली हार जाने के वो दिन आए प्यारे प्यारे प्रभु से मिलन मनाने के कर दोयँ झालरे प्यारे बली आए प्यारे प्यारे जिलन मनानेा। कर दो कर दो हो रहा साकार प्रभु तुम्हारा प्यार हो रहा साकार गा रहा है दिल गा रहा संसार हो रहा साकार प्रभु तुम्हारा प्यार जन जन की प्यास पुझे जन जन की प्यास पुझे ज्यान अमृत पीकर तन मन पावन हो गए याद में तेरी जीकर याद में तेरी जीकर का रहा है दिल का रहा संसार पूरा साकार रभु तुम्हारा प्यार पुम्हार प्यास पुम्हार पूरा सवी हिए जीकर बावों प्यास ऴुम्हार सारी स्रिष्टी के हो बाबा सारी स्रिष्टी के हो बाबा तुम ही सिर जनहार भाग विठाता तुम हो बाबा तुम ही तारनहार का रहा है दिल का रहा संसार हो रहा सादार प्रभू तुमारा प्यार मध्वर मध्वर मुस्कानों का मध्वर मध्वर मुस्कानों का वर्दान दिया है तुमने शुब संकल्पों के पालन का ज्यान दिया है तुमने ज्यान दिया है तुमने का रहा है दिल में का रहा संसार हो रहा साकार प्रभु तुम्हारा प्यार हो रहा साकार प्रभु तुम्हारा प्यार गा रहा है दिल गा रहा संसार वो रहा साकार प्रभु तुम्हारा प्यार गार प्रभु तुम्हारा प्यार इश्वर से हमने मुलाकात की है मनभावनी से मधुरबात की है इश्वर से हमने मुलाकात की है मनभावनी से मधुरबात की है मिली है खुशी हमको प्रभु से मिलन की बर दानों की हम पे बर सात की है बरदानों की हम पे बरसात की है पिश्वन से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधरबात की है घर की सी है धीरता हम में पाई मन को गगन सी मिली है उचाई धर की सी है धीरता हम में पाई मन को गगन सी मिली है उचाई सागर सी गहराई आई हिदय में सागर सी गहराई आई हिदय में संतुष्टता जिन्दगी में समाई सुंडर ख्यालों की सोगात भी है मन भावनी से मधरबात की है मरदानों की हम पे बरसात की है मरदानों की हम पे बरसात की है किसे को नजर वो आए नाए किसे को नजर वो आए नाए कैसे कहें हम ये अनुभाव की बाते शक्तों में वर्णन किया कैसे जाए खुशियों की वर्षा दिन रात की है मन भावनी से मधरबात की है मरदानों की हम पे बरसात की है इश्वर से हमने मुलाकात की है मन भावनी से मधरबात की है मिली है खुशी हमको प्रभु से मिलन की बरदानों की हम पे बरसात की है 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 बरदानों की हम पे बर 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 आई ओ लिजए बाबाद ओ प्यारे बाबाद बाबा पूलों की माला बनाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई बीच भवर में डूबती नईया तूने पार लगाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई ज्यान चंद्रमा तूने कर दी धरती पेरिंजिंसितारों की बीरानों में लाई तूने खुशबू स्वर्ग बहारों की पत्थर से बने तीरे मोती तेरी श्रीमत पाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई सूखे थे पौधे मुर्जाई कलियां रस तूने भर डाला ज्यान की गंगा बहा कर तूने अमरित दिया निराला इन पाधू के हर एक फल ने तेरी आद दिलाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई गिरे हों को पुठा कर तूने चलना हम को सिखाया पंक लगा कर ग्यान के तूने उड़ना हम को सिखाया अंधियारों में थे जो मानव शिव से लगन लगाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई बीच भवर में दूबती नईया तूने पार लगाई चुन चुन के जग के काटे पूलों की माला बनाई उनों की माला बनाई ओ मीठे बाबा ओ फ्यारे बाबा उनों की माला बनाई ओ मीठे ओुन की माला बनाई लाए बनाइ बर्बा की अ किसल में दूल हो औ किसल में बनाई तून की माला बनाई कर दो कर दो कर दो कर दो आखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी जाने हैं कितने जलवे देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी भगवान को भी बाबा आखें तेरी लुभाई परता रही है इनसे अब रहे मते खुझाई इसमत की जोलियों में देखा सितार भरते देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी आखों ही आखों में तुम चादू चला रहे हो प्रभु से मिला रहे हो दुनिया बना रहे हो हम कुछ नहीं है करते करके भी यही है कहते देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी आखों के तेरी छलका है प्यार का समंदर जाका तनिक भी जिसने मुकतर का वो सिकंदर दर तो अलम जहांके सारे इनी से हरते देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी जाने है कितने जलवे देखा है हमने इनसे जग को निहाल करते आखों में बाबा तेरी जाने है कितने जलवे आखों में बाबा तेरी आखों में बाबा तेरी अरे शिव की याद रहेगी तब आखों में समाया वो होगा हम धन्य तभी बन पाएंगे जब ऐसा प्रिय जिवन होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा जहां होता है मानम का धन वही होता है उसका मन इसलिए परमात्मा ने बताया मुझसे लगा लो अपना मन हमसा नहीं कोई जमाने में रचना रचता का ग्यान जिसे पर ऐसा भी बन ना होगा नहीं कभी अपिमान जिसे यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा यहां होगा यह दुनिया तो माया भी है माया से भला कैसी आरी अपने तो दो ही ठिकाने है वैकुंठ दुनिया ने राकारी गुंदला सांधियारा है दिपक से उजियारा होगा यह आँख भी तन का दिपक है यह ग्यान जिवन दिपक होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा अरशिव की आग रहेगी तब आँखों में समाया वोगा हम धन्य तभी बन पाएंगे जब ऐसा प्री जिवन होगा यहां हमारा तन होगा वहां हमारा मन होगा यहां हमारा तन होगा यहां हमारा तन होगा जीवन के दाता सांसों के सामि यह नईया की पतवार तुमको है अरपन जीवन के दाता सांसों के सामि यह नईया की पतवार तुमको है अरपन प्राणों के प्यारे बावा हमारे प्राणों के प्यारे बावा हमारे तुझे तेरा सब कुछ समरपन समरपन जीवन के दाता सांसों के सामि यह नईया की पतवार तुमको है अरपन जीवन के दाता सामि यह नईया की पतवार तुमको है अरुआ यह नईया की पतवार तुमको है विर यह नईया सदा के साथी सच्चे सहारे तेरे थे तेरे हैं तेरे ही रहेंगे तुम्हारी ही श्रीमत पे चलते रहेंगे कहेंगे जो की हम वो करते रहेंगे दिल के दिलाराम दिल से हम कहते दिलों जांसे बाबा तुझ पेरे अरपन प्राणों के प्यारे बाबा मारे तुझे तेरा सब कुछ समरपन समरपन जीवन के दादा सांसों के स्वामी ये नईया की पतवार तुमको है अरपन नहीं पास अपनी है देने के खाबिल दाता विधाता को प्या दे सकेंगे कि ये तुने हम पर है एहसान इतने के जीवन भी दे कर चुकाना सकेंगे कि जीवन भी दे कर चुकाना सकेंगे ये मैं पन मेरा पन ये कखपन ये जीवन ये संकर्प हर वोन अरपन है धड़कन जीवन पन आपना सकेंगे जीवन भी दे कर चुकाना सकेंगे कि जीवन भी दे खाब उन वाड़कन तू आश विश्वास बल है बरोसा तू बाब संसार साकार सपना अगर तूटती सास कामाई ते अहो भाग जीवन बने धन्य अपना यही एक अर्मा है दिल में हमारी कि हम में दिखे तू बने सादरपन प्राणों के व्यारे बाबा हमारे तुझे तेरा सब कुछ समर्पन समर्पन जीवन के दाता सांसों के स्वामी ये नैया की पत्वार रुम्पोरे रपन प्राणों के डाता सादर रुम्पोर तू नीवन जीवन इन धन्य फैर्माइ तुही मुझे को नजर आए है मन में यही भगवन प्यारी सिया शाए मैं तुझे को नजर आए है मन में यही भगवन प्यारी सिया शाए मैं तुझे को नजर आए है मेरे लिए मेरे दाता तु सबसे मुल्लवान है नहीं चाहिए खुशिया जन्नत की खुशियों का तु ही जहान है तुझे पाकर पूरी हुई मेरी सारी इच्छाए है मन में यही भगवन प्यारी सिया शाए मैं तुझे को नजर आए तु ही मुझे को नजर आए है मन में यही भगवन प्यारी सिया शाए मैं तुझे को नजर आए तुझे को नजर आए आए तुझे को नजर आए म अच्छाए अच्छाए का प्रभु दिल ने किया आए मेरे हर उचाई का प्रभु दिल ने किया पहसास है तु बल तुही निश्चे मेरा तु यी तो विश्वास है देती जो मुझे ताकत है तेरी शिक्षाई है मन में यही भगवन प्यारी सी आशवाई मैं तुझ को नजर आँ तु ही मुझे को नजर आई है अंद यही भगवन प्यारी सी आशवाई मैं तुझ को नजर आँ कि इतना गहरा सेह है दिल तेरी मही मालिक ता है कि इतना गहरा सेह है दिल तेरी मही मालिक ता है नैनों में बसे हो तुम ऐसे नहीं तेर सिवा कोई दिखता है तु ग्यान सूर मुझ पर तावन किरने बरसाई है मन में यही भगवन प्यारी सी आशाई प्यारी सी आशाई प्यारी सी आशाई प्यारी सी आशाई एक तुम ही हो जो मुझ से नहोते खसाई एक तुम ही हो जो मुझ से नहोते खसाई प्रभु क्यों ना करों साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा एक तुम ही हो जो मुझ से नहोते खसाई प्रभु क्यों ना करों साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा एक तुमने मुझ को लगाया अगले जिन्दगी में तुमी मेरे संग संग चरे तुमने मुझ को लगाया अगले जिन्दगी में तुमी मेरे संग संग करे तुमने मुझ को लिकाला है उस दौर से जब लगी चोट दिल को बड़े जोर से हात थामा है तुमने हात थामा है तुमने मेरा हर दफा प्रभु क्यों ना करों साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा वक्त जैसी जाओ वक्त जैसे ही इंसां को आजमाता है आके तूही जमी पे उसको सलंचाता है वक्त जैसे ही इंसां को आजमाता है आके तूही जमी पे उसको सलंचाता है सबसे उचा तेरा ही किरदार है जिसने संझा तुझे वो समझदार है खुद को जोडा जो तुम से मिली है शफाः खुद को जोडा जो तुम से मिली है शफाः प्रभु क्यों ना करू शाथ तेरे वफा साथ तेरे वफा साथ तेरे वफा मुझे को मालूम है तुझ में ताखत बड़ी आज दुनिया ये तेरे ही दम पर खड़ी मुझे को मालूम है तुझ में ताखत बड़ी आज दुनिया ये तेरे ही दम पर खड़ी हासला तुमने मुझे में रजब भर दिया मेरे पेरों पे मुझे को धरा कर दिया तेरा बन के मुझे तो तेरा बन के मुझे तो हुआ है नफा प्रभु क्यों ना करूं साथ तेरे वफा एक तुम ही हो जो मुझे से न हो ते खफा एक तुम ही हो जो मुझे से नहोती खफा एक तुम में डा भर आ, आ एक तुम ही हो करते खफा एक तुम ही हो जो मुझे तुम ही नहोती टा मेरे संग संग चलते हैं बाबा जैसे गगन में चान चलता है उनकी किरणों की छाया में दिल हर पल रहता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा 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 देखू में चकर की तरा नाचु में जिल मोर की तरा भोलू में कोयं की तरा गाउं में बुल बुल की तरा मेरा मन बेहलाते हैं बाबा जोचों में भवरों की तरा जोमों में लेहरों की तरा चंप में जुगनूं की तरा गाउं में बाबा मेरी यादों में रहते हैं बाबा मेरी यादों में रहते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा मन की में हर एक बात कहूं मन की में हर एक बात कहूं दिन रात मैं तो यूँ घ्यान धरों बाबा से ही में प्यार करों मेरे अधरों पे मीठे बाबा मेरे अधरों पे मीठे बाबा जैसे अनहदना गुझता है गुझता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा मेरे संग संग चलते हैं बाबा जैसे गगन में चांद चलता है चलता है उनकी किरिणों की छाया में दिल हर पल रहता है जैसे गगन में चांद चलता है चलता है उनकी किरिणों की छाया में दिल हर पल रहता है मेरे संग संग चलते हैं बाबा आज परमात्मा पिता का हम बच्चों के प्रत्य दिव्य वर्दान है बच्चे निमित भाव द्वारा शेवा में सफलता प्राप्त करने वाले स्रेष्ट सेवाधारी भव निमित भाव सेवा में सुतह सफलता दिलाता है निमित भाव नहीं तो सफलता नहीं स्रेष्ट सेवाधारी अर्थात हर कदम बाब के कदम पर रखने वाले हर कदम स्रेष्ट मत पर स्रेष्ट बनाने वाले जितना सेवा में स्वा में ब्यर्थ समाप्त हो जाता है उतना ही समर्थ बनते हैं और समर्थ आत्मा हर कदम में सफलता प्राप्त करती है स्रेष्ट सेवाधारी वो है जो स्वयम भी सदा उमंग उस्साह में रहे और औरों को भी उमंग उस्साह दिलाए परमात्मा हम सब बच्चों को स्रेष्ट सेवाधारी बनने की बहुत सुन्दर विधी बता रहे हैं इस दिब्य वर्दान से संपन बनने के लिए हमें स्वयम को निमित भाव में रखना होगा क्योंकि जो भी विषयष्टाइं दी है परमात्मा ने परमात्मा की देन है हम कैवल निमित मात्र हैं क्योंकि अगर हम उन विषयष्टाओं को अपनी विषयष्टा समझ लेंगे तो हेंकार आएगा अव्यमान आएगा इसलिए बहुत लिर्मान चित बन करके हम सेवाओं को आगे बढ़ाएं और अपनी समर्थ हिस्तिती में रह करके अन्य आत्माओं को भी समर्थ सक्तिसाली बनाएं क्योंकि वर्तमान समय बहुत सी आत्माओं अनेक कमजोरियों के कारण निरास हैं उदास हैं दिल सिकस्त हैं तो परमात्मा चाहते हैं जो दिल सिकस्त आत्माओं हैं जिनके अंदर उमंग उस्सा नहीं हैं उनका उमंग उस्सा बढ़ाओ उनकी विसेश्ताओं का वर्णन करो और उनको निमित भाव से स्रेश्ट संकल्प दे करके आगे बढ़ाओ। तो ऐसी सेवा हम निमित भाव से कर सकते हैं और स्रेश्ट सेवाधारी का वर्दान प्राप्त कर सकते हैं। ओम शान्ति! प्राप्ति कर सकते हैं। कर सकते हैं, तो ओम शान्ति कर दो में है। किन शब्दों में आपका धन्वाद कर चिन शब्दों में आपका धन्वाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें चिन शब्दों में आपका धन्वाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें चिन शब्दों में आपका धन्वाद करें बेहद का प्यार आपने हमको है दिया हे राह में बना कर श्रीगार है किया श्रीमत से मन्चमन का आवाद हम करें किन शब्दों में आपका धन्वाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धन्वाद करें किछते हमारे प्यार में अब तक भी आ रहे हूं रच को समालते वे वादा मिवा रहे हो ऐसे ही प्यार पर जा निसार हम करें किन शब्दों में आपका धन्वाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धन्वाद करें संगन युग में बाबा आपकर के मिलते रहे न हमने हैं सोचा आपसा बन करके ही है रहना दिल की यही है आरज प्रभ साथ हम रहें किन शब्दों में आपका धन्वाद करें दिन रात की ये सेवा हम याद करें किन शब्दों में आपका धन्वाद करें नमस्कार सूप्रभात स्वागत आप सभी का सब्रंकारिक्रम में वित्रों कहते हैं कि अंधेरे में छाया बुढ़ापी में काया और अंत समय में माया साथ नहीं देते साथ तो केवल सतकर्म ही देते हैं पुन्यकर्म ही देते हैं और यही हमारे साथ जाते हैं जीवन भर जो साथ रहते हैं आप जानते हैं कि परचाई भी हमारे साथ साथ ही चलते हैं माया अर्था धन भी हम कमाते कमाते बढ़ाते चलते हैं और साथ ही साथ हम अपनी काया को भी बहुत दुरूस्त बना करके रखना चाहते हैं, रखते भी हैं, लेकिन ये सभी चीज़ें अंतसमय में काम नहीं आती, साथ छोड़ जाती हैं, साथ तो केवल हमारी अच्छे कर्म ही देते हैं हमें, और वही आगे भी चलते हैं, तो क्यो ये नहीं है कि हम अपने धन का ध्यान ना रखें, धन ना कमाएं, लेकिन जो वास्तविक पुंजी है, उसकी ओर भी हमारा ध्यान होना चाहिए, ताकि ऐसे समय पे वो काम आए, जब ये सभी चीज़ें साथ छोड़ जाती हैं, ता ये इसी सुन्दर गहरे चिंतन के साथ आ अर्थात यदी शुबकारे करना है, तो सयती शीगर कर लें, और अशुबकारे को तालते रहें, परन्त देखा जाता है कि आमतोर पर इंसान अपनी भावनाओं वो परिस्थितियों के वश होकर अशुबकारे कर ही देता है, दूसरों को दुख देने लगता है, क्रोध में आकर अपशब्द कहने लगता है, कुछ गलत कर देता है, बाद में इंसान चाहे कितना भी पश्चाताब करे, परन्त संबंधों का विच्छेद तो हो ही जाता है, इसलिए यदि आप अपने जीवन को सुखमय बनाना चाहते हैं, तो एक विधी अपनाए, जब भी क्रोध आए, तो खुद से कहे, कल करेंगे, जब भी मन में कुछ गलत करने का विचार आए, तो भी कुछ से कहे, कल करेंगे, निश्चे तोर पर वो गलत कारे कभी भी आपसे नहीं होगा, किन्तु यदि आपके मन में कुछ अच्छा कारे करने का विचार आए, तो उसे कल पर कभी ना टालना, क्योंकि फिर वो कारे कभी नहीं होगा, क्योंकि कल तो कभी आता ही नहीं है, ओम शांती. अपने भाग्य को दोश ना दें, क्योंकि जो पास्ट में आपने किया इस जन्म में या पिछले जन्मों में वही परिणाम आज आपके सामने है, लेकिन ऐसा नहीं है कि उसे बदला नहीं जा सकता, आप आज जहां पे भी हैं, जिन लोगों के बीच भी हैं, जिन परिस्थित सकता हूँ, यदि ऐसी एक द्रिड़ता लेकर जीवन में व्यक्ति आगे बढ़ता है, तो अपने जो भी दीन ही दशा है, स्थिती है, उसे बदल सकता है, तो रोना छोड़ कर हम परिश्रम करें और द्रिड़ता पुरवक आगे बढ़ें, तो सच मुझ सब कुछ बदला ज सकता है, अपने भाग्ये को भी, तन, मन की सुन्दर जो दशा है, उसको भी, तो आएए इसी सुन्दर भाव के साथ कि हम सब कुछ बदलेंगे, सब कुछ अच्छा बनाएंगे, चलते हैं अपने अगले सेगमेंट, आपकी सेहत, आपके हाथ की योड़, आज में आप सभी के साथ कुछ लोगों को जो दातों में जंजनाहट की प्रबलम होती है, उसके विशय में कुछ जानकारियां शेयर करूँगा, जैसा कि हमने देखा है कि कई लोगों को कुछ भी खाते पीते वक्त या पानी पीते वक्त ही जंजनाहट का महसूस होती है कारण क्या होता है, जैसे कि सबसे पहला इसके कई कारण होते हैं, जैसे कि जो नॉर्माली ब्रेशिंग टेक्निक होती है, हमारी वो एकदम प्रॉपरली नहीं जानते बहुत सारे लोग, मोस्टली तो क्या करते हैं पेशेंट्स लोग, फिलकुल ऐसे टू एंट फ्रो मोश थोड़ा हार्शली ब्रश करते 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 और वो भी कई सालों तक तो जो ब्रश की एजस होती है, ब्रिसल्स की जो एजस होती है, वो दातों में गढड़्े कर देती है, और दात की बहारी सतह अनेमल पूरी घिश जाने के बाद जो दूसी लेयर डैंटीन एक्सपोज हो ज और उसको कोई टच करेगा तो करेंट लगेगा तो कुछ वैसे ही हमारे दांत एकदम खुल जाते हैं दांतों की नसे तो उसमें धंजनाहट होना चुरूँ हो जाती है तो उसके लिए एक तो यह प्रॉब्लम हो ही ना उसके लिए प्रॉपर ब्रेशिंग टेक्निक अपने ड जो वो ब्रेश जिसमें एकदम सौफ्ट ब्रिसर सोते हैं दूसरा जो कारण होता है दातों में जंजनाहट का वो एसिडिटी के कारण वी होती है और तीसरा जो कारण है दात घिश जाने का या दात में जंजनाहट का वो है एक हैबिट होती है रात को सोते वक्त अंजाने म आपस में घिसते हैं इसको हम लोग ब्रक्सिजम बोलते हैं तो as a treatment of the sensitivity हम advise करते हैं anti sensitivity toothpaste यूज करना वो टूज करने का तरीका कुछ ऐसा है कि उंगली से सभी दातों में तीन से पांच मेंट के लिए इसको लगा के apply करके छोड़ देना होता है यदि आपको आपके दातों में sensitivity की complaint है तो कुछ विशेश प्रिकार का भोजन जैसे की acidic जो फोड होता है जैसे की citrus fruit है जैसे नीबू है संत्रा है मुसम्मी है या बहुत तीखा भोजन है मसालिदार भोजन है इसको एवाइट करना चाहिए इस प्रिकार से जो डाइटरी इंटेक है उस पर भी हमारा पूरा कंट्रोल होना चाहिए ये बात आपको आपके डेंटिस्ट बहुत अच्छी तरह समझा सकते हैं अपने डेंटिस्ट के पास जाके इस विशाय में और जानकारी आप हासिल करें और अपने दांतों का बहुत अच्छे से ख्यार लखें शुक्रिया ओम शान्ती मित्रों यदि अपनी जीवन में शान्ती, खुशी और सफलता चाहते हैं तो दूसरों की शिकायत करने के बदले, खुद को बदले क्योंकि पूरी दुनिया में कारपेट बिज़ाने से ज़्यादा सहज और सरल है अपने पैर में चपल पहन लेना हम यदि दूसरों की ही शिकायत करते रहते हैं, एसा है ये, ये वैसा है, यह सिचुशन ऐसी थी जिसके कारण ऐसा हो गया, वैसा हो गया यदि ये करते रहेंगे, हम अपना समय, अपनी एनरजी जाया करते हैं यदि उसकी बजाय हम खुद को बदलने में, अपने विचारों को बदलने में, अपने कर्मों को बदलने पर ध्यान दें कि मैं क्या सुधार करूं जिससे मेरे जीवन में बेहतरी आए, उन्नती आए, तो ये जादा बेहतर होगा और यही उन्नती का और आगे बढ़ने का कि शुकीता जिए करि से तर गे क कृष्टारिय कि चिरिच्टा टी किसे करें इसाल एक प्रफ्चिक।रियर कैसे हो एक इसकता है कि भी सुनमें जड़ेशा बारिटिखने फॉलाइए किसे देक्टारिय है कि सुनम के सब्सक्राइब खुछिर final करें जिखाता है। जब आगे जाते हैं, इगो इतना इंपोर्टंट नहीं होता है। लेकिन आप अपनी स्टेकोलडर साइडिफा करते हैं कि मुझे अगर अगर अपनी स्टेकोलडर करते हैं मैंनेश्मेंड में पतिकलल, मैं अपनी एक्स्परियेंच से बोल रहा ह। जो होते हैं खते हैं, जरुखे, जब किताब jij करते हैं, अपनी पीर गूप horrुपग के लिए, अपनी एकंपोनीनियोक के लिए। चीकल, तब के लिए ले एक। अपने बना ये सारो तरफ से संफ ले भन देखैं, टो उपकी जई सरकलर referendum on दो आपको बांध लेता है, तो दो कि मन करता है कि निकलना चाहिए। तब आप शगल करते हैं निकलन के कोईसिस करते हैं तब आपको रेलाई होता है, कि आपके अंदर अंदर जितनी अन्रजी है और यह जो आपने दिवार अपनी तरफ लगा कर रखे, खुट बनाए दिवार टोड़ना मुस्किल है वुछ टाइम में आप सोचते है कि कहीं से कुछ पावर मिल जाए आपको जिस वजा से आप इसको तोड सकते हैं तो दुसरों की तरह मेरे जीवन में लिए, फिर्स्ट कंपोनेंट रहा कि इस इस अन अल्टनेटिव फोर मी जिसे कि मैं बट बड़ अदमी और और मेरे को हेल्प करेंगा तो उसके पार्थ नहीं बना था तो जिसे कुछ गंटे के जा सकता है आदा गंटा करके देख लें ऐसा था तो लाइफ में उसका पार्थ नहीं रहाँ मैं उसका पार्थ नहीं रहाँ मिला था था जाप्त हो ज़िए अच्छटी थी जो हुआ अगी लाँ लाँ अच्सेप्टन्स लिए कि हम किसी बड़ी का अंस है सेने कि हम इस्ट को यूज कर साकृते जयसे एपनी मैनेश्मेंट की स्केल हौ मैं कम्फ्यूटर की σकेल को उसकीय। मैं अरे स्पिरिच्वल स्केल है जो उसका यूज कर सकता हूं जो किताबों को पढ़ लेता है उन्हें बोलना और लड़ना आजाता है लड़ना संसार से नहीं लेकिन बाधाओं और परिस्थितियों से और साथी शिक्षा सचमुच उन्नती के तरक्की के सारे रास्ते हमारे लिए खोल देता है कमित्रों ना केवल सांसारिक शिक्षा लेकिन अध्यात्मिक शिक्षा भी जीवन को शिकर की ओर लिये चलता है ये हमें एक संतुलित जीवन जीना सिखाता है या जीवन का आनंद लेना सिखाता है क्या अध्यात्मिक शिक्षा क्या है और कैसी ये हमारी जीवन को संतुलित कर यही संदर ज्यान परमा कुमारियां सभी को प्रदान कर रही हैं आई देखें पीस निवस हाइलाइट समें प्रमा कुमारी संस्था आधे आत्मिक ज्यान और राजयोग मेडिटेशन के माध्यम से विश्व में शान्ती लाने की प्रयास हमेशा करती है विश्व शान्ती के निमित मध्य प्रदेश ब्यावरा शहर बाई हिडा ग्राम में विश्व शान्ती एवं सद्भावना रैली निकाली गई और इसके अंतरगत एक सुन्दर स्नेह मिलन कारेक्रम का भी आयोजन किया गया कारेक्रम का शुभारंब दीप प्रज्वलन और स्वागत मृत्य से हुआ ब्रमा कुमारीज राजगर जिला के प्रभारी बी के मधुदीदी अपने वक्तव्य में कहा संसार में चारो ओर धर्म की गलानी हो रही है और परमात्मा राज्योग के माध्यम से सत्योग का निर्मान कर रहे है भैसान से आचार्य श्री लोकेश्ट रिवेदी जी ने कहा, श्रेश्ट चरित्र और सत्य कर्मो द्वारा जीवन वह समाज को बहतर बनाने की शिक्षा ब्रमा कुमारीज दीदिया देती है इस कारेक्रम में आचार्य श्री रमेश चंडर नगर जी, अर्विन सक्सेना जी, बाई हिरा के सरपंच प्रेमन आरायन दानगी के साथ जिले भर से ब्रमा कुमारीज सेवाकेंद्रो की संचालिका दीदिया भी उपस्थित रहे आए हुए अतितियों को इश्वरिय सौगात भेच से कारेक्रम का समापन हुआ मित्रों कहते हैं खाई नहीं ठोकरी सफर में तो मन्जिल की अहमियत कैसे जानोगे अगर गलत आदमियों से पाला नहीं पड़ा तो सहीं आदमियों को कैसे पैचानोगे सचमच जीवन में जो भी उतार चड़ाव आते हैं दुख सुक के लमहें आते हैं वो हमें कुछ ना कुछ सिखाते हैं बस हम अपना नजरिया ऐसा रखें कि जो भी चीजें घटित हो रही हैं जो भी लोग जीवन में आ रहे हैं वो कुछ ना कुछ मुझे देने के लिए, सिखाने के लिए आ रहे हैं। यदि उनसे कुछ अच्छी बातें सीख लेते हैं, तो हम आगे बढ़ जाते हैं। वहीं यदि हम कोसने लगते हैं उन्हें या शिकायत करने लगते हैं कि ऐसा क्यों ऐसा नहीं होना चाहिए तो हम ठहर जाते हैं आप सभी पुद्धिमान हैं विचार केजिएगा कि हमें ठहरना नहीं है लेकिन अच्छी बातें लेकर के आगे बढ़ जाना है क्या बहतरीन किया जा सकता है हर सिचिवेशन में क्या अच्छे से अच्छा उठा करके आगे बढ़ा जा सकता है यदि वो विचार हम अपने पास रखें, वो नजरिया अपने पास रखें, तो सचमुच हमें उन्नती करने से, आगे बढ़ने से और जीवन का अनंद लेने से कोई नहीं रोख सकेगा, तो आएं अपने नजरिये को ऐसा ही खुबसूरत बनाएं, ताकि हमारा जीवन खुबस आएं थे, शीवन के सबरं, सबरं, सबरं शीमोन बुने मन मोरतो रंया तीया दिला राम जे सुना दुमु रंया तीया भुले नात जी सुना दुमु रंया शीवन शिव शिव बोले री बोले री राज दिलों के खोले खोले री खोले प्राण पिया जी मोरी प्राण पिया जी मोरे ले गये जियरिया शिव शिव बोले मन मोरे को ले लिया प्रभू मिलन की अगन लिये मन में पिजिडा छोड तो उड़ जाक अगन में देश पराया माया जाल बिछाया है खेल जगत का अंतर पाया है आ जग बूल बुले या न पाई रिक गरिया शिव शिव बोले मन मोरे को ले लिया शिव शिव बोले मन मोरे को ले लिया कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. ज्यान योग करो, धारण सेवा, प्रभु प्यार का पाओ मेवा, जीवन कमल सामान बनालो, सत्य शिवं सुन्दर अपनालो. इंद्र धनुष की बने चुनरिया, शिव शिव बोले मन मौर को यलिया, या दिला राम जी सुना दो मौर यलिया, या भुले नात जी सुना दो मौर यलिया, शिव शिव बोले मन मौर को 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 यलिया, दीपक बोलता नहीं, उसका प्रकाश परीचे देता है, थे कुछी प्रकार, आप अपने बारे में कुछ ना बोले, अच्छे कर्म करते रहे, वही आपका परीचे देंगे, शिर्पे कर्कार, आपका परीचे, जसका बोल στα की कुछ आपका बोले मौर को याजरी दों देना बोले मänger Lawrence मौर को याल मौर का शिव नापका शाः गल दोंता है, बोलो डिव शिव बोले मौर को यारिपली, आपकी फर्माईश तुम मीठे से भी मीठे हो तुम मीठे से भी मीठे हो तुम प्यारे से भी प्यारे हो तुम्हें याद बहुत हम करते हैं बाबा तुम प्राण हमारे हो काटों से दूर हमको लेकर फूलों के गाउं में लाए हो किर्णों की छाओं में लेकर के पलकों की नाव बिठाए हो माजी जक्के खेवन हारे लहरों से लाए किनारे हो तुम्हें याद बहुत हम करते हैं बाबा तुम रान हमारे हो बाबा प्राहों से प्यारे हो बाबा तुम रान हमारे हो प्यारे साथियों प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी शुरिय विश्विद्याले में प्रीप्थ होने आले गीत एक-एक से बढ़कर है अदभूत गीत हैं, उनके रचनाकार भी अदभूत हैं और संगीत भी गजब का है ये न तो दुनियावी फिल्मी गीत हैं और ना ही भजनोगरा है बलकि ये तो मोटिवेशनल गीत हैं, जीवन के निर्मान करने वाले गीत हैं, अदभूत गीत हैं इन गीतों को आप सुनते हैं और अपने मन पसंदेदा गीतों की हमसे फरमाईश करते हैं और हम आपके फर्माइश की गीतों को आप तक पहुँचाते हैं, दिखाते हैं, बताते हैं गीतों की गाथा, कि इस गीत का निर्माइश कैसे हुआ और ये गीत आप तक पहुँचा कैसे और इस गीत की तासीर क्या है तो प्यारे साथियों एक बार फिर से मैं ब्रम्हक्मार सतेश आप सभी का आपकी फर्माइश में हार्दिक स्वागत करता हूं तो प्यारे साथियों गेत और संगेत के इस स्वाहने सफर में प्रथम पड़ाओ पर बीके पदमा जी आगरा से एक बड़े प्यारे से गेत की फर्माइश करती हैं और गेत के बोल हैं कभी सोचा नहीं था भगवान मिलेगा स्वर्ग से भी सुंदर संसार मिलेगा कभी सोचा नहीं था भगवान पड़ा प्यारा सा गीत है सुनिये और परमात्म मिलन के अनुभो को अनुभूकिची भगवान मिलेगा स्वर्ग से भी सुन्दर संसार मिलेगा कभी सोचा नहीं था भगवान मिलेगा स्वर्ग से भी सुन्दर संसार मिलेगा कभी सोचा नहीं था देख संगम का अनन्द हर घम चला गया मिला मीठा परिवार ये एहसास हो चला देख संगम का अनन्द हर घम चला गया मिला मीठा परिवार ये एहसास हो चला उजडे जहां चमन में फिर से फूल खिलेगा कभी सोचा नहीं था भगवान मिलेगा स्वर्ग से भी सुन्दर संसार मिलेगा कभी सोचा नहीं था संसार जिसको ढूंडे मेरे साथ वो है रहता हम उनको याद करते वो हमको याद करता हो संसार जिसको ढूंडे मेरे साथ वो है रहता हम उनको याद करते वो हमको याद करता तरस्ते नन जिसको वो रोज दिखेगा कभी सोचा नहीं था भगवान मिलेगा स्वर्ग से भी सुन्दर संसार मिलेगा कभी सोचा नहीं था जिस दिन से उसने मुझे को अपना बना लिया है बच्चे तो चिंता मत कर मैं हूना कह दिया है जिस दिन से उसने मुझे को अपना बना लिया है बच्चे तो चिंता मत कर मैं हूना कह दिया है ओ जोती विंदू शिव मुझे साका मिलेगा कभी सोचा नहीं था भगवान मिलेगा स्वर्ग से भी सुन्दर संसार मिलेगा कभी सोचा नहीं था तो प्यारे साथियों बढ़ा सुन्दर सा गीत अद्भूत गीत इस गीत के रचनाकार हैं हम सब के प्रिय साथी ब्रह्मा कुमार भानु भाई जो मधरुवानी गुरुप के गायक भी है ब्रह्मा कुमार भानु भाई जी ने कुछ गीतों की जो रचना की हैं वो अद्भूत है बड़े अच्छे अच्छे गीत है इस गीत को स्वर्द दिया है पार्शुगायक शान जी ने क्या शानदार आवाज में वो गाते हैं बड़ा अद्भूत गीत बन गया है इस गीत क अल्बम तेयार किया गया, हम सब की प्यारी दिव्या बेहन जी ने सतापदी उपहार में इन गीतों को पिरोया है, इस गीत को बनवाया है, और एक जहलक पाने के लिए सारी दुनिया तरस्ति है, वो हमारा अपना हो जाएगा, और स्वर्ग से सुन्दर हम ये संसार मिलेगा, प्रभु मिलेगा, प्रभु परिवार मिलेगा और स्वर्ग से सुन्दर संसार मिलेगा तो साथियों ऐसे गीत को सुनिये और इश्वरिय नशे से, खुमारी से अपने दिल को भर लीजिए तो प्यारे साथियों चलते हैं गीत और संगीत के इस सुहाने सफर में अगले पड़ाव पर विके रितिक जी मुंबई से एक बहुत ही प्यारे से और बहुत ही सुन्दर से गीत की फरमाईश करते हैं आउ गेत के बड़े प्यारे से बोल है, बाबा तेरे नैनों से आज भी छलके वही प्यार, तेरी दिष्टी पढ़ते ही पतज़ड में आए फुआर, पतज़ड में आई फुआर, बहुत सुंदर सा गीत है, सुनिये और बाबा के उस प्यार का अनुभो कीजिए, उसके प्य आरी मिस तो एंको समाधिश. बाबा तेरे नैनों से आज छलके वही प्यार। तेरे द्रिष्टे प्रणते ही पत्जण में आय वहा। प्यारे बाबा अमोरे बाबा। तेरे मिलने से आजाए खंडक गर्म जमाने में तेरे मिलने से आजाए खंडक गर्म जमाने में तुझको पाकर खिलता है गुल्षण एक विराने में हर्याली छा जाए मन में जब करता ते राधी दार बाबा तेरे नैनों में आज छलके वही प्यार तेरे द्रिष्टी पढ़ते ही पज़ड में आई बहार तेरे द्रिष्टी पढ़ते ही पज़ड में आई बहार प्यारे बाबा, ओ मोरे बाबा ओ प्यारे बाबा, ओ मोरे बाबा कन मन खिल जाने लगें रोम रोम उसकाने लगें कन मन खिल जाने लगें रोम रोम उसकाने लगें हर आत्मा तेरे आगे अपनी प्यास बुझाने लगें अपनी प्यास बुझाने लगें ऐसे बरते शीकलता हो ऐसे बरते शीकलता जैसे प्रिम की बहती धार बाबा तेरे नैनों से आज छल के वही प्यार तेरी द्रिष्टे पढ़ते ही पथढ में आई बहार तेरी द्रिष्टे पढ़ते ही पथढ में आई बहार प्यारी मामा ओ मुरे मामा प्यारी मामा ओ मुरे मामा तो प्यारी साथियों सुना अपने बहुत ही सुन्दर बड़ा प्यारा सा गीत बाबा तेरे नैनों से आज छलके वही प्यार तेरी द्रिष्टी पढ़ते ही पत्जड में आये बार प्यारे साथियों जब मैं प्रारंभिक दिनों में आज से 40 वर्षपूर जब माउंट अबू में आया और इस गीत को सुना मैंने तो इस गीत को सुनकर कि इसके जो प्यार की जो तरन्नुम है जो लहर है जो नजाकत है वो बहुत अच्छी लगी ऐसा लगा कि सचमुच उसकी द्रिष्टी पढ़ते ही पत्जड में जैसे छीतलता आती है बहार आ जाती है और अच्छी अच्छी अनभूतियां होती है वही अनभूति कराने वाला एक गीत और इन गीतों को अरंभी काल में जब रिकॉर्डिंग हुई तो ये समझ पाना भी बड़ा मुश्किल है कि किसने गाया, किसने संगीत दिया, कैसे ये बने वह एक प्रकार से कोई भी आता था और वह अच्छी गायकी से वह गाता था तो बिना कोई अपने नाम के डाले हुए वह बिना नाम के, बिना मान के, बिना शान के वह अपना सेवा के अर्थ ये गीत गाया करता था तो वैसे ही यगी की इतिहास में कही ऐसे से गीत हैं जिनका पता नहीं लगा कि किसने लिखा किसने संगीत दिया किसने गाया और यह जो है किवल अनभूती परक जिसको सुनकर के ना तो गाय की याद आती है ना संगीत कार की याद आती है याद आती है तो किवल परमात्मा की याद आते हैं ऐसे गीत अमर हो जाते हैं जो दिल से गाये जाते हैं जो परमात्मा के लिए गाये जाते हैं वो परमात्मा तब पहुचा देते हैं तो सुनते रहे और मुस्कुराते रहे से गीत कि बाबा तेरे नैनों से आज छल के वही प्यार तेरी द्रिष्ठी पढ़ते ही पत्षड में आएगा और सुनते रहे और मुस्कुराते रहे तो प्यारी साथियों गेत और संगीत के इस सुहाने सफर में ब्रह्मा कुमार भूशन जी नासिक महराज से बहुत ही सुन्दर बड़े प्यारे से गेत और गेत के बोल है वसुधा की संचल में स्वर्गिक भारत भूतल में संगम के पावन पल में आव तरण अलोकिक न्यारा शिव स्वागताज तुमारा सुनिये और इसके भावों को समझे और मैं पताता हूँ इसके पीछी की काहन वसुधा के इस आचल में स्वर्गिक भारत भूतल में स्वर्गिक भारत भूतल में संगम के पावन पल में अव तरण अलोकिक न्यारा शिव स्वागत आज तुमारा वसुधा के इस आचल में जोतिर बिंदू रूप सुहाना आनंद प्रेम का बाना श्रेष्ठ कर्म भाग्य पलटाना परिचय यह प्यारा प्यारा शिव स्वागत आज तुमारा शिव स्वागत आज तुमारा वसुधा के इस आचल में स्वर्किक भारत भूतल में संगं के पावन पल में अव तरण अलोकिक न्यारा शिव स्वागत आज तुमारा वसुधा के इस आचल में रहवासी है मूल वतन के दाता गती सद गती के पतितों को पावन बनाना कर्म अलोकिक न्यारा शिव स्वागत आज तुमारा वसुधा के इस आचल में स्वर्किक भारत भूतल में संगं के पावन पल में अव तरण अलोकिक न्यारा शिव स्वागत आज तुमारा वसुधा के इस आचल में सूख धाम और सतो गुण वाली स्रिष्टी हुई जब काली तामस और वीकार प्रणाली बदलेगी शंकर द्वारा शिव स्वागत आज तुमारा शिव स्वागत आज तुमारा वसुधा के इस आचल में स्वर्किक भारत भूतल में संगं के पावन पल में अवतरण अलव किक न्यारा शिव स्वागत आज तुमारा वसुधा के इस आचल में गूंजी विनाश की वाणी फिर भी कितनी कल्याणी सुख शानती मयवर दानी अभिनव रचना का नारा शिव गीता ग्यान तुमारा शिव स्वागत आज तुमारा वसुधा के इस आचल में स्वर्गिक भारत भूतल में संगं के पावन पल में अवतरण अलव किक न्यारा शिव स्वागत आज तुमारा शिव स्वागत आज तुमारा शीव स्वागत आज तुम्हारा शीव स्वागत आज तुम्हारा और ब्रम्हा बाबा को हमारे आदर्णी भ्राता रमेश शाह जी ने सुनाया और दिखाया तब बाबा ने कहा कि बच्चों की बुद्धी बिलकुल राइट वे में चलती है सबसे पहले तो स्वागत होना चाहिए उस परंबिता परमात्मा का इस धर्ती पर और इस गीत के रचनकार हैं हम सबकी प्रिये मधुबन की मोहिनी बहन जो अभी दिवंगत हैं उनके जीजाजी ने यानि राम रिशी शुकल ने राम रिशी शुकल वो लखनाव में रहा करते थे और हजरत गांज में रहते हुए उन्होंने मानुवी नाम की पत्रीका का भी प्रकाशन करते थे वो लिखते थे बड़े अच्छे लेखक थे, बहुत अच्छे गीतकार थे और उनके गीतों को सुन करके हमने भी अपने गीतकार को जन दिया बड़े अदभुद गीत के रचनाकार थे उनके गीत लिखोए भगवान आ चुका आबुदर्शन, शिवदर्शन, विश्वदर्शन ऐसे तमाम गीत उन्होंने लिखे और ईश्वरी विश्वद्याले में उनके गीतों की ऐसे रिकोर्डिंग भी है तो उनका लिखा हुआ ये है एक पूरा एक लंबा सा गीत था जिसके कुछ मुख्य भाग वो हमारे अतियादर्णिये रमेश भाई के साथ साथ निर्मेश भाई जी ने उसका चैन किया कि इतना गीत का बनना चीहे और उस गीत को फिर गाया लली सोडा जी ने और उनके ग्रूप ने उन्होंने संगीत भी दिया और ये रमेश भाई जी के घर में ही इस गीत की रिकॉर्डिंग भी हुई बड़ा सुंदर से गीत बन गया वसुधा के संचल में, सुहरगीक भारत भूतल में, संगम के पावन पल में और तरन अलोकिक न्यारा शिव स्वागत आज तुम्हारा प्यारी साथियों जब एक गीत बन के आया, तो सबसे पहले इस गीत को सुनाया गया मातिसुरी जगदंबा सरसुती को मातिसुरी जगी ने सुना, तो उन्होंने कहा बहुत अच्छा गीत है, बस इसमें थोड़ी से जो बाबा की सबसे प्रिये चीज है, उसकी कमी रहेगी तो सब अवाक होगे, क्या चाहिए, तो बताया इसमें बासुरी की कमी रहेगी, फ्लूट की कमी रहेगी तो फिर दुबारा इसको फ्लूट डाल करके, रातो रात किस तरह से उसका मुजिशन को बुला करके इसमें डाला गया, बड़ा अध्वोत कहानी बन गई, लेकिन जब बन के आया, आज हजारों हजारों म्रम्भा वस्थों के दिल में उतर जाता है, म्रम्भा बाबान इसक जिहास के साथ परमात्मा के उस प्यार का, उस गीतों की ब्यूटी का सुन्दरता का भी आनत निशे, तो प्यारे साथियों, इस गेत और संगीत के सुहाने और अध्भुत सफर में, एक बार फिर से आपका स्वागत है, चलते हगले पड़ाव पर और अंतिम पड़ाव पर बेके निशा, सिली गुडी, वेस्ट बंगाल से, बहात ही उंदा बड़े प्यारे से गीत की फरमाईश करती हैं, और गीत के बड़े प्यारे से बोल हैं, ओ बाबा नैन तेरे उड़न खटोले, बैठ इन में मनुआ मेरा खुशियों में डोले, बड़ा प्यारा सा गीत है, आखों में आखों की बात होती है, दिल में उतर जाती है, समा जाती है, सुनिये और मुस्कुराईए और उन नैनों में खो जाईए जो नैन हमारी जीवन निया को पार ले जाते हैं ओ बाबा नैन तेरे उड़न खटोले बैठ इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले ओ बाबा नैन तेरे कुड़न का डोले मैं ज़ इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले देहा के दुनिया भूलाए ये नेना शीतल बनाए चित पाए है चेना श्रीमत की डोरसे माने इन डोले बैठ इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले ओ बाबा नैन तेरे कुड़न का डोले बैठ इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले प्यार का सागर पास में आकर लहरों से भरता जीवन प्यार का सागर पास में आकर लहरों से भरता जीवन अगर आन मिले प्राण खिले होखिले होखिले दिल मेरा बाबा बाबा बोले ओ बाबा नेन तेरे उड़न कटोले बैट इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले नेट्टि मुरलेया मिसरी किडलिया मेहकाती गुण से मन की गलिया मीठी मुरलिया मिसरी किडलिया मेहकाती गुण से मन की गलिया संगलिये रंगलिये हुलिये हुलिये अंबर में पंख अपने खोले ओ बाबा नेन तेरे उड़न खटोले बैठ इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले तेरी द्रिष्टी स्मिह की व्रिष्टी करके बदली सारी स्रिष्टी तेरी द्रिष्टी स्मिह की व्रिष्टी करके बदली सारी सिष्टी हमे संगले चले हो चले हो चले पलकों पे अपने हौले हौले ओ बाबा नैन तेरे उड़न कटोले बैठ इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले पैठ इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले पैठ इन में मनवा मेरा खुशियों में डोले प्यारी साथियों, बड़ा प्यारा सा गीत आपने सुना बाबा की इन आखों को हमने अनुभो किया है जिन वर्दानी नैनों से परमात्मा ने जहां का जिन की दृष्ठी पाकर के हमारी सृष्ठी बदल गई ऐसे अद्भुद गीत को गाया है हम सब की प्रिये दैवी गाई का ब्रह्मा कुमारी अस्मितावेहन इस गीत को संगीत दिया है लली सोडा जी ने और मुझे याद है कि एक बार बड़ी दादी जी यानि दादी प्रकाश मणी जी कौलकता गई और उनके स्वागत में ओ दादी नैन तेरे उड़न खटोले ऐसा करके हम सब की प्रिये दैवी वहन अस्मिता जी ने इस गीत को गाया तो वो गाने के बाद उनके मन में ये पुरा बैठ गया कितना प्यारा सा गीत है और हम भी उपस थी थे तो हमने देखा सुना तो बड़ा प्यारा लगा तो मैंने का स्मिता बहन गीत तो बहुत प्यारा साप ने गाया का सतिश भाई इस गीत को अब बाबा के लिए बनाईए तो मैं इसको गाउं इस गीत को फिर मैंने पूरा का पूरा लिखा गीत और पूरा बदल दिया केवल मात्र पहली लाइन थी जिसमें बाबा की जगे पर दादी था उसको मैंने चेंज किया और ये गीत इतना अच्छा बन गया कि आज भी जब बाबा सामने होते हैं तो दृष्टी लेते हैं तो हम उड़न खटोली की तरा नभो करते हैं कि बाबा हमको अपनी आखों में लेकर के उड़ा के वादवतन लेकर जा रहे हैं हम बाबा के पास वतन में पहुंच जाते हैं बड़ाद बुद्ध गीत बन गया ऐसे गीत को सुनते रहे और उड़न खटोले में बैठकर उड़ते रहे तो प्यारे साथियों गीत और संगीत का ये सुहना सफर आज बस इतना ही फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में तब तक आप अपने मन पसंदीधा गीतों को हम तक अवश्य पहुँचाएं स्क्रीन पर दिये गए क्वार्टसप नमबर पर और हम आपकी फर्माईश की गीतों को आप तक अवश्य पहुचाएंगे दिखाएंगे सुनाएंगे और बताएंगे गीतों की कहानी तब तक आप सुनते रहिए देखते रहिए अपना मन पसंदीधा शो आपकी फर्माईश कर दो आप कर दो आप एकाएंगे दो वार्टसप नमबर पर संगम युग में प्यारे बाबा संगम युग में प्यारे बाबा हमें आप से बेहद प्यार मिला संगम युग में प्यारे बाबा संगम युग में प्यारे बाबा हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप मिली अब क्या चाहिए हमें हमें आप मिली अब क्या चाहिए हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला कभी मन में खाना चित में खा भगवान हमें मिल जाएंगे वे वान बड़े बुधी मान बड़े सक ढूण तही रहे जाएंगे हम भूले भाले पच्चों को हम भूले भाले पच्चों को शिद भूले ना आप करतार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप से बेहद आप से बेहद प्यार मिला उपहार मिला स्वर्डि के सुख का हम जीने का आधार मिला आनंग किसी मा कहा रवी खुशियों से भरा संसार मिला इस तुन प्यार के थे प्यासे हदे प्यार का सिंध अपार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला हमें आप मिलें आप क्या चाहिए हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला संदम युग में प्यार बाबा हमें आप से बेहद प्यार मिला मिला हमें आप से बेहद प्यार मिला आयदाहि धर्मस्य लानिल भवति भारत ये कहानी है विश्व के सबसे बड़े महा काविती जिसमें योग है यथार्थ है विवेख है परमार्थ है सत्य ज्यान का त्यव्य प्रकाश है आध्यात्म का महा आकाश है ये दरपन्ध है हर मन के विवाद का द्रिश्य है आत्मा और परमात्मा के समबाद का मानवता का होता है जिससे उद्धा यही है सच्ची कीता सा अंधकार से प्रकाश की ओर अंधकार से प्रकाश की ओर सच्ची गीता सार इस कारेक्ट्रम के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत हैं आज मनुष्य आत्माओं की मतें उनके विचार अगर आप सुनेंगे तो वो आत्मा के बारे में परमात्मा के बारे में अलग-अलग मतें अलग-अलग विचार धाराय रखते हैं ऐसे में जो जनियून सीकर हो जिसके अंदर एक वास्तवे कुटकंठा हो सत्य को पहचानने की वो तो गुमराह हो जाए वो तो पतभ्रमित हो जाए जब इतनी सारे ओप्शन्स हो तो रेक्ती कन्फ्यूज ही हो जाए बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि आत्मा परमात्मा का अंश है कुछ तो ये कहते हैं कि आत्मा ही परमात्मा है कुछ लोग शिवो हम यानि मैं ही परमात्मा हूँ ये समझते हैं ऐसे में किस बात को सत्य माना जाए आज इसी विशे पर हम चिंदन करते हैं गीता के प्रकाश में इन चीजिं को आस समझने का प्रयास करते हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में बातचीत के लिए प्रमा कुमार प्रश मोहन भाई हैं। भाई सब आपका स्वागत है। ओम शांति। इससे पहले कि हम आज की बातचीत को शुरू करें। हर दिन की तरह हमें कीट से शुरुआत करें। जन बनाना कर्म अलवकिक न्यारा शिव स्वागत आज तुम्हारा। वसुधा के इस आचल में स्वर्गिक भारत भूतल में। संगं के पावन पल में। अवतरन अलवकिक न्यारा। शिव स्वागत आज तुम्हारा। वसुधा के इस आचल में। इस गीत में भी परमात्मा का स्वागत किया जा रहा है। मनुष्य हमेशा से ही परमात्मा की तलाश में पुकारते आएं हैं कि हे पतित पावन आओ। उनसे ये भी मांगा किया कि वो हमें ग्यान दे, हमें प्रकाश दे, हमें अमरत्व की ओर ले जाए। जब इतना सब कुछ करते हुए, बुलाते हुए भी ऐसा मनुष्य कैसे मान लेते हैं कि मैं ही परमात्मा हूँ। मुश्य अपनी बुद्धी से सोचते हैं। जब वो अपनी गुद्धी से सोचते हैं उनको पता तो खेरी कि मैं आत्मा कौन हूँ कहां से आई हूँ मेरा क्या सिष्टी में पाट है कुछ भी नहीं जानते अब उन्होंने आत्मा शबत सुना हुआ वो सोचते हैं कि आत्मा दिखती नहीं है निराकार है पर्मात्मा भी दिखता नहीं है निराकार है तो दोनों में जो सिमिलारिटी है उसके अधार पर वो कह देते हैं आत्मा सो पर्मात्मा का मतलब है कि आत्मा भी निराकार है पर्मात्मा भी निराकार है तो एक फैक्टर है सिमिलारिटी का उसके अधार पर कह देते हैं वो कह देते हैं कि परमात्मा ही आत्मा है आत्मा ही फरमात्मा है तो हम सो सो हम कह देते हैं यह नहीं ख्याल करते हैं कि आत्मा है तो अनेक हैं और उनकी संखिया दर्थी पर बढ़ती जा रही है लेकिन वो इस हिसाब से सोचते हैं आकर आत्मा कहां से आई होंगे तीसरी बात यह है कि वो यह सोचते हैं कि आत्मा प्रमात्मा का अंश होगा क्योंकि प्रमात्मा आत्में तो बढ़ती जा रही है कहां से आ रही है हमको पता नहीं तो अंश है तो उसी से निकली है आखिर उनका जीवन का लक्ष क्या होगा अल्टीमेट कि मैं फिर उसमें लीन हो जाओं उसलिया से भी कह देते हैं आत्मा सो पर्मात्मा तो सत्य ना जानने के कारण पर्मात्मा के बारे में तो एक तो हो गया आत्मा सो पर्मात्मा फिर कई ऐसे हैं वो सोचते हैं शिवो हम वो सोचते हैं पर्मात्मा नहीं सब रूप धारंग के हो हैं एक सरफ कह देते हैं पर्मा कहां से गए आखिर इसलिए सभी रूप परमात्मा के हो गया है उस हिसाब से फिर वो आत्मा सो परमात्मा के बजाए शुवा हम कहना शुरू कर देते हैं यह मैं ही परमात्मा हूं यह भी नहीं सोचते हैं अन्य भी हैं कौन बोलेगा शुवा हम किसको बोलेगा लेकिन जितन पराग वहों खेते हैं। अब्यास करते हैं। अपना लक्ष रखते हैं। वह सारा इस बात के विरुत रिद घainingप्र वक्रत शुर्ण हरा है। फिर हम परमाटमा की नहीं यह भी चीज सुनते हैं, परमाटमा पथितपावन है, तो ऐसा कहने का भाव क्या है फिर ले? अब देखिए, परमाटमा तो उचा है, और कोई परमाटमा से कुछ मांगता है, इसका मतलब है, वो चीज परमाटमा उसके पास नहीं, मैं परमात्मा से मुक्ति मानता हूँ इसे इंपलाइड है कि परमात्मा मुक्ति देता है मैं मुक्त नहीं हूँ और जो देता है वो तो स्वेंप पर मुक्त होगा सदा मुक्त होगा उस एंगल से वो ये कह देते हैं परमात्मा सदा पावन है अचये मान ले. तो फ फिर simple ४ावन कहते हैं, बनाग्वान पतितों को पावन करो! फिर अगर पतित पावन होने की अवश्यकता है, तो फिर स्वें पारमात्मा पैसे होगे, और आत्मा ही प्रमात्मा का सुरूólप कैसे होगे, कि अगर आप अपने को कुछ अलग मान रहे हो, कुछ डिफनेंट मान रहे हो, कुछ कम मान रहे हो, तो परमात्मा तो अलग हो गया ना, फिर परमात्मा के सुरूप कैसे हो सकते हैं, इसलिए ये कहा गया है, जब परमात्मा सदाशिव है, सदाशिव रहता है, तो वो पतितों बनता होगा ना तो फिर पतित पावन कहने वाला खुद को मांग रहे हैं पतित को पावन करो वो ना तो परमात्मा का सुरूप हो सकता है ना आत्मा ही परमात्मा हो सकती है को कि परमात्मा पतित बरी नी सकता है इसे फिर उनको कंश्वीदन हो जाता है पर आत्मा परमात्मा क सुरूप है पतित कौर बनता है तो फिर वो गलत फैमी करके सोचते हैं कि शरीर पतित बनता होगा तो कि शरीर आत्मा से लगए इस गलत फैमी के कारण वो शरीर कोई पावन बनाने के कोशिश में लग जाते हैं आज जितनी भी पदितियां है पावन बनने की आप देखेंगे सारी शरीर से संबन देते हैं शरीर को गंगा सनान कराते हैं शरीर के लिए पूजाय पाट करते हैं शरीर के आयू लंबीरे उसके दान पुन ये गितब जब जो भी करते हैं वो क्या क्यों करते हैं कि पतित होगा तो दुखी होगा दुखी क्यों होता वो समयते हैं कि धन न तो फिर वो समझते हैं, पुतर वान भाव, धन वान भाव, आयूश वान भाव, ये तीन चीजे मांगते हैं, ये तीनों शरीर से संबंग देते हैं, धन किसको चाहिए, शरीर को चिलाने के लिए, पुतर किसको चाहिए, अपने वंच को चिलाने के लिए, आयू किसको पुन्य करते हैं, यगी करते हैं, इरत हसनान करते हैं, कि शरीर पावन हो जाएगा, हम पावन हो जाएगे, हमारी आयू भी लंबी हो जाएगी, हम नेच्रली करम आयू लंबी होगी तो, हम उतरवान भी होंगे, दनवान भी होंगे, यह है मामला, आत्मा तो गोल, आत्मा को तो गुमे कर देते है ना वो, वो सारी thinking दे के ऊपर चली जाती गीता का भुगओन इससे बिलकिल reverse कहता गीता में शुरू में भुगओन ने क्या कहा? तुम शरीर नहीं हो तुम आत्मा हो शरीर नश्वर है आत्मा बनाशी है आत्मा को तलवार काट नहीं सकती आग जला नहीं सकती पानी डूगो नहीं सकता अर्थाथ आत्मा मृत्यू को प्राप्त नहीं होती आत्मा नश्ड नहीं हो सकती जब भगवान तो यह कह रहा है और यहुद दुद एक तो के शरीर मान कर के शरीर नस्ट भी होता है और शरीर आयूबी काम जादे हो सकती है, इस सारे काम वो यह करने रख जाते हैं, लेकिन गोर से देखा जए, तो शरीर के क्या है? देखा जए तो शरीर कुछ भी नहीं है, शरीर के वो लेक माध्यम है. बिल्कुम, अच्छा, यहने माध्यम जो होता है, मान लीजे मैंने एनक लगाई हुई है, तो एनक मेरा माध्यम है, कि मेरी आखे ठीक तरह से देख सके, यह तो मैंने लगाई हुई है, लोग टेलिस्कोप लगा के देखते हैं, वो दूर तक, बहुत दूर तक नक्षतर भी देख लेते हैं, अच्छा, बहुत छोटा कोई जर्म है, माइक्रोस्कोपिक है, बक्टेरिया है, जर्म है, वाइरस है, लोग माइक्रोस्कोप से देखते हैं, अब वो एक माध्यम है उस चीज को देखने का, लेकिन वो अपनी तो उसकी कोई सत्ता नहीं, तो यूज किया जाता है, तो शरीर भी माध्यम है, शरीर को भाई इटसर्ट तो कुछ नहीं है ना, शरीर के कान है, कान क्या खुद सुनते हैं, यह सुनने का जंतर है आत्मा के, आखे क्या खुद देखती हैं, यह माध्यम है आत्मा के देखने का, जुमु को बोलता है, तो खुद बोलता या कि आत्मा जो बोलना चाहती है, कोई आत्मा की भाशा सब्ब होती है, वच्छे शबद बोलती है, कोई गाली की भाशा बोलता है, अच्छा, अब हमारे पार लेग्स हैं, तो लेग्स हर वकर चलती रहती है, जब शरीर के आत्मा कहती है, चलो, तो माद्यम हो गया, तो क्या दूशित होता है आत्मा, महान आत्मा, दुष्ट आत्मा, आत्मा के साथ लिगाते हैं, इसे पता लगता है कि सारी जो गिरावट है, या जो चड़ना है, आत्मा में आता है, देव आत्मा भी आत्मा बनती है, और राक्षेस आत्मा, असुर आत्मा भी आत्मा बनती है, गीता में तो लिखा ग देखेंगे, ये तुर्टी पूर्न है, वास्तम में ये कहना भी कि पर्मात्मा सदा पावन है, ये भी कोई इधारत बात नहीं है, तो कि पावन शब्द पतित की सापेक्षा, तो जरूर कोई ऐसी चीज जो पतित भी बनती है और पावन भी बनती है, उस पे ये नाम रखा ज होगी, अगर पावन है, पावन शब्द यूज किया जाते है, तो कभी वो पतित भी होता है, फिर पतित से पावन भी होता है, पर्मात्मा पतितों को पावन करने वाला, ना कि वो स्वें पावन बनता है, ये भी नोट करने की बात, इसलिए उनका नाम सदा शिव तो है, ल इसे परमात्मा को पतित पावन कहते हैं और मनुष्य परमात्मा को पतित मावन तो कहते हैं और बुलाते भी हैं कि हे पतित पावन आओ चहां वो बुलाते हैं वो तो सुएम पतित दुनिया में रह रहे हैं मनुष्य खुद पतित हो चुकी हैं जिन फे बाते हैं। से स्थेट पर जाना चाते हैं। और मेचे फुटाड़ा जै इसे हो थालो, दोटे कर दो सान कर दो. तो अब आत्मह ही परमात्मह है, तो फिर तो स्वाल नहीं पैदा नहीं होता है. अब फिर तो नातक बन भी नही शकता है। झाम कोई भी झाम कोई भी खेल होगा, कोई भी बिजनस होगा, हर जीत तो होगा, बिलकुर, मनुष्य के अंदर को उस्तती भी होती है, निंदा भी होती है, हानी भी होती है, लाब भी होता है, मान भी होता है, अपमान भी होता है, जै भी होता है, पराजे होता है, परमात्मा तो इसमें आता है नहीं, अब परमात्मा कहता है, अगर मैं भी पर्मारतमा नने चीजों से ऊपर है। तो आए पर्मारतमा इन सभी चीजों से ऊपर है। और इसलिए हम उन्हें बुलाते हैं ताकि वो हमें इस पर्मारतमाद की तो बिल जाये arya तो लाम है। वो परिवर्तन करने वाला है ना जैसे ये परिवर्तन का काम भी करना है तो हम मनुष्य जो पतित दुनिया में रहते हैं वो बुलाते हैं कि हे पतित पावन आओ तो ये कभी कभार अजीब सी बात लगती है कि परमात्मा को हम इस पतित दुनिया में बुला रहे हैं और परमा वो स्वर्ग बारत भोतल में परमात्मां को बिला रहा है, वसुदा के इस अंचन में, इस दुनिया में, कहां पर स्वरगिक भारत भोतल में. इस लाइन को सुनके मुनुष क्या सोचता है, कि भगवान रजा आता होगा, भ़ारत में अच्छी ए दुनिया, बगवान सबसे उत्तम है और सिरी कृष्ण देवता है तो बगवान सिरी कृष्ण के रूप में आया होगा सिरी कृष्ण तो पावन दुनिया में रहते हैं पावन दुनिया में आया होगा लेकिन साथ अगली राईन वह कह रहा है, संगम के पावनपल में, अने का टाइम बता रहा है. आप यहां तो है, संगम में आ जाओ, नहीं, वो कहते हैं संगम, आप संगम किसको कहा जाता है, बगवान कहते हैं, स्रिष्टी चकर में एक तो रात है, एक दिन है, अच्छा, दिन में दिन तो वो लाता है, दिन जब लाता है, तो दिन में थोड़ी आएगा, सूरिय दिन में थोड़ी निकलेगा, सूरिय के निकलने से दिन होगा, ये बड़ी इंपॉर्टन बात है, ये बड़ी कि रात और दिन, रात से दिन कैसे होता एक परभात का एक यहीचंता जिसको लोग उस समय निकलता है। वो कारण बनता है कि रात को समाब करने का दिन कहाने कर और जब सूरी farmer जात है, तो फिर रात चुरू होती है। उसको डश्क काते है, उसको डौन काते हैं। अब ब्हुगान कहते हैं किया उपक्ष क्थजुक को उंतकरने के लिए जो कजुक कउ को आतकर ना कि अस वक्द्धु का उंतका संदीकाल है उस मुक्त ब्हुगान आते है उससे में आते हैं, तो स्थारग में तो आय नहीं तो जिस रत में वह वत्रित हो गए, वो देवता का तो हो गए नहीं, क्योंकि देवता हो बनाते हैं, देवता होता ही नहीं, तभी तो आते हैं, अच्छा उससे पहले फिर क्या होता है, कली यूग होता है, तो कली यूग को सत्यूग में बदलते हैं, आसुरी संपदा को इमान धर्ती कर आजा तो कौन होगा जो उनको पैचाने का ने अज अज किसी को कृष्ण भी बना दो किसी लड़के को बच्चे को कृष्ण बना दो तो भी लोग कहते हैं कि क्रिष्ण देखो क्रिष्ण जा रहा है इसका क्रिशन जैसा रूप है जनमस्ट भी में करते हैं न किसी सोटे से बच्चे को पालने में लिटा देते हैं हाथ में मुरली देते हैं या मौर तो लोग इतने खुश होते हैं कि डिफरेंट लगता है किसी बच्चे को बना दो सच मुझ वो उसका ड्रेस उतारता नहीं जब उसकी तरी तारीफ होते हैं सोचता है मैं क्रिशन ही हूँ तो जब इतना अकर्शन किसी चीज में हो डिस्टिंक्ट हो टोटली उस तन में बगवान आ गए लोग पहचाने ना और लोग उसका अपोजिशन करना शुरू कर दें तो होई नहीं सकता है बलके कोई नास्तिक भी होगा वो भी सोचेगा यह तो दिख रहा है यह तो आगया एक यह खर्शित है फिर गीता में क्यों कहा गया है कि मुझ सद्धान तन में आए हुए परमात्मा को मूड मती मनुष्य अपने जैसा जिन्मा हुआ समझ कर तुछ समझते है परमात्मा नहीं समझते है तुछ का मतलब उस समझते तुछी लोग होते है तुछी होते है यह नहीं कहते हैं जैसा देवता कमें तुमों गुनिशूदर होते हैं अच्छा फिर बगवान कहता है कि मैं जनम भी नहीं लेता हूं मैं तो बस्रित होता हूं और प्रकृति को अधिन करके मैं आता हूं अब ये जो बात है इससे साफ पता लगता है और मात्मा सतियुक से पहले आते हैं कि नहीं बाते है उसमें च्छी आना श्रू हो जाता आता है और श्ंदी काल में कल्यू की से बदल कर वो सब्ड़की के लाइक अच्छा अब साथ dough के लाइक बन जाते हैं लेकिं सत्युकृत नहीं बन जाते हैं क्यूंके जब तक तमों का बिनाश नहीं होगा तो शत और ग की नार्टरी की तैग थे बढ़ते हैं, उन उनी के लाइक बन का क्रें जाते हैं हैं। क्वालिफाइब को था है संदी काल में बरामन कि किसी लिए, जब भी द् Herman के बेंजू काुड़ताओं यह घंया। ब्रामन देवी देवाय नमा ब्रम्मा वंदे जगत गुरम कहते हैं तो ब्रामन कहां से आ गए वो तो कल जुग में शुदर राज्य सा तो भुगवान कहते हैं कि मैं अवत्रित होता हूं जिस कल जुगी तर में अवत्रित होता हूं कल जूग आपसा था ग्यान, उसको पहले मैंworm बनाता था हूँ, यसे अन्कॉालीफाइड को वो ब्रामन स्रेश्ट गिने जाते हैं, वो ग्यान के ग्याता जिने जाते हैं, उनको परमात्मा का मिला हुआ ग्यान उनके पास होता है, उसे अब और गीता में जो कहा गया है, ग्यानेश्वर और योगेश्वर, इश्वर के दोरा मिला हुआ ग्यान, सिखाया हुआ जोग सीख कर, वो बनते हैं, ये एक वचितर बात है, परमात् ज से जाउने जानम चोड का पर्मात्मा जनम बरण से नारा है, दुख से नारा है, वो बिलकुल कि इसको कि तें हम्युते हैं हर चीज से, और मुक्ती ही रहता है, फिर भी तरस काके. जैसे कोई इसलाम एरिया में बखती चला उसके दुनिया में आते हैं इतने निर्मान और इतने जिनिस नहीं है बच्चों के, वो कल्यूग में आकर, कल्यूगी शिरीर में आकर, कल्यूगी बच्चों को, और जिस शिरीर में आते हैं, उरको शूदर से ब्रामन बनाते हैं, आसुरी संपदा से ब्रामन संपदा, इश्वरी संपदा बनाते हैं, ये कारे करते हैं, ये बिल्कुल गेहरी बात है और समझने लाइक बात है और बहुत सारी लोगों की कलपना से भी पार की बात है क्योंकि परमात्मा ये कारे कैसे करते हैं ये समझ में आता है आज समय इतनी इजाज़त देता है तो यहां पर बात्चीत में विराम लेंगे अगले एपिसोड में कुछ और विश्यों पर चर्चा जारी रखेंगे आज आप स्टूडियों में आए और समय निकाला इसके लिए बहुत बहुत हन्यवाद आपका नमस्कार ओम शान्ति दोस्तों अंधिकार से प्रकाश की ओर सच्ची गीता सार में इस बात का प्रकाश मिला है कि मनुश्य अ आत्मा ही परमात्मा है और परमात्मा आकर फिर से अपना सत्य परिचे देते हुए कहते हैं कि वो परमात्मा है और हम आत्मा शरी इरधारण कर इस माध्यम के आधार पर अपना कर्म करते हैं परमात्मा के अवतरण का समय भी एक ऐसा समय है जब सारी हिस्रस्टी पतित हो सा आज जो बातचीत हुई उस विशे में अगर आपके मन में कोई प्रश्ण हैं, कोई बात आप रखना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर दिये हुए इस नंबर पर संपर्ख करके आप बात वूच सकते हैं, अगले एपिसोड में फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए, नमस्कार हर दिल पे लिख दिया है जिन्दगी का अफसाना आमूल ये रतन आमूल ये रतन आमूल ये रतन ये श्रंखला सर्व आत्माओं के पेता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है आम शांती पॉडलिवूर स्चूडियो द्वारा प्रस्थत आमूल ये रतन में आप सभी का हार्दिक स्वाकत है संसार का ये नियम है कि हमें कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है आगे बढ़ने के लिए पीछे की बातों को भोलना पड़ता है और इसलिए संसार के बड़े-बड़े सन्यासियों ने इश्वरिये प्राप्तियों के लिए अपने ग्रहस्त विहवार का त्याग किया और कई बड़े-बड़े राजा महराजाओं ने अपने राज्य भाग्ये का भी त्याग किया परंतु इश्वरी मार्ग में श्रेष्ट प्राप्तियों का आधार क्या है? आज हम इश्वरी महावाक्यों द्वारा गहराई से समझेंगे और इन महावाक्यों के इस पश्टी करण के लिए हमारे मद्दे है प्रजापिता ब्रम्हा कुमारिस इश्वरी विश्विद्याले के बरिष्ठ राजयोगी शिक्षप आधर्नीय राजयोभाई साहब अपका आज की एपिसोड में बहुत वस्वागत है पूमशाद सबाच हम बात करेंगे एक एपरिल 1982 के महावाक्यों पर जिसका टॉपिक है भाग्य का आधार त्याग परमात्मा कहते हैं कि त्याग क्या किया है और भाग्य क्या पाया है यह तो जानते ही हो कि एक गुणा त्याग उसके रिटर्न में पदम गुणा भाग्य मिलता है त्याग की गोहे परिभाशा जानते हुए भी जो बच्चे थोड़ा भी त्याग करते हैं तो भाग्य की लकीर स्पष्ट और बहुत बड़ी हो जाती है त्याग की भी भिन भिन स्टेज है वैसे तो ब्रह्माकुमार्व ब्रह्माकुमारी बने तो यह भी त्याग का भाग्य, ब्रामभण जीवन मिली, इस हिसाब से जैसे ब्रामभण सभी कहलाते हो, विसे त्याग करने वाली आत्मा भी सब हो गए, लेकिन त्याग में भी नंबर है, इसलिए भाग्य पाने में भी नंबर है, सब त्याग की इस गोह परिभाशा को इस पर विशेश समझानी दे रहे हैं, कि बच्चे जितना आप त्याग करते हो, ये हमारी झो ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी जीवन है, जिसको हम ब्राह्मन जीवन कहते हैं, ये भी कुछ त्याग से ऐसी स्रेश्ट जीवन बनी है। जो अमारे पिछली आदते थी, जो अमारा कान पान था, रहन सहन था, उसको हमने छोड़ा तब हमें ये ब्राह्मन जीवन मिली। तो इसी स्रेष्ट जीवन के लिए भी कुछ त्याग करना पड़ता है। तो परमात्मा हम सबको कहते हैं, कि जिस प्रकार से त्याग किया, जितना किया, उतना उंचे से उंचा भागी बन गया। त्याग की बहुत वहराइटी है। कई प्रकार से हम सब इस थूल में भी कई चीजे जो आज लोग अपना रहे हैं, हम उसको छोड़ देते हैं। देहिक, द्रिष्टी, वृत्ती, इस्मृत्ती जो हमारी बन चुकी है, उस देहिक, इस्मृत्ती का उस देभान का त्याग सबसे बड़ा त्याग कहलाता है। जब हम उसका त्याग करते हैं, तो हमें परमात्म मिलन का भाग प्राप्त हो जाता है। तो परमात्मा ने त्याग के बहुत गहदी परिभासा बताई है। एक ही है लेकिन दोनों का त्याग के आधार पर भाग्य बना हुआ है। तो क्या हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। क्या हमारा भाग्य श्रेश नहीं हो सकता। समर्पित जो सेंटर पे रहते हैं। उनका भाग्य क्या ग्रह स्वेवार वालों से कम है ज्यादा है। इस पर आप थोड़ा सथोड़ा विशेश करके बताईए। क्योंकि यह जो प्रस्न उठता है। कई लोग सोचते हैं। कि इन्हों ने तो सब कुछ शोड़ करके अपनी जीवन समर्पित कर दी। सेवा में लग गए इनका भूत मुचा भाग्य है। लेकिन परमात्मा ने जो नियम मर्यादाएं समर्पित वालों के लिए बताई हैं। वही नियम मर्यादाएं और धारणाएं प्रवड़ती वालों के लिए भी हैं। अगर उन कायदों को नियमों को कोई भी पालन करता है। तो वहीं ग् rust two bear में रहे थे हुए भी भी बहुत अच्छी marks उसको मिल शकती है। तो यह है परमात्मा कहते हैं तुम अपने आपको ग्रस्ती नहीं समझो। जो ग्रश्टी आपने बनाई है उसको परमात्मा के आगे समर्पित करके आप ट्रश्टी बन करके उसको समहा लो। जब ट्रष्टी बन करके हम रहते हैं, तो हमारी कई पुरानी आदतिय जो ग्रहुष्थ व्योः की बनी हुई है, जिसको हम बंधन कहते हैं, उन बंधनों से हम मुक्त हो जाते हैं. तो परमात्मा कहते हैं चाहे वो समर्पित सेवाधारी हैं, चाहे प्रवर्ति वाले हैं, दोनों को हम ब्रम्हकुमार और ब्रम्हकुमारी कहते हैं टाइटिल हम लोगों को समर्पित को अलग मिल गया है, प्रवर्ति वालों को अलग मिल गया ऐसा नहीं है दोनों ही ब्रम्हकुमार ब्रम्हकुमारी हैं अगर उनकी द्रिष्टी व्रत्ती प्रवरत्ती में रहते हुए एक सब्द है परवरत्ती व्रत्ती अगर उन बातों से परे रहती है नियारी रहती है तो प्रवर्टी में रहने वाले और अच्छी मार्क्स ले सकते हैं और अच्छा भागी बना सकते हैं क्योंकि सब को साथ ले करके चल रहे हैं एक छोड़ करके आगे तो हो सकता है कि उनको कभी-कभी उसकी याद आए कभी उधर खिचाओ हो साथ में रहते हुए निवरत हो करके रहते हैं नियारे प्यारे हो करके रहते हैं तो उनकी बहुत अच्छी मार्क्स हो जाते हैं उनको अच्छे नंबर मिल जाते हैं तो उसमें रहते हुए उन विकारों पर उजीत प्राप्त कर लेते हैं बुराइयों पर जीत प्राप्त कर लेते हैं इसलिए कभी भी यह नहीं समझना चाहिए कि समर्पित हमसे आगे हैं या इनका भाग्य हमसे उच्चा है प्रवर्त्य वालों का कम नहीं है दोनों का समान भाग्य है अगर अपनी बृत्तियों में त्याग की वृत्ति धानाओं में हमारा जो विकारों का, बुराईयों का, मुहममता का त्याग है अगर उसका हमने ठीक तरह से किया हुआ है तो हम उससे अपना अच्छे से अच्छा भाग्य प्रवर्ति में रहते हुई भी बना सकते हैं प्रवात्मा कहते हैं कि भाग्य प्राप्ति करने का दोनों को अधिकार है लिकिन श्रेष्ट भाग्य की लकीर खीजने का आधार है श्रेष्ट संकल्प और श्रेष्ट कर्म चाहे ट्रस्टी आत्मा हो, चाहे सेवाधारी आत्मा हो दोनों इसी आधार द्वारा नंबर ले सकते हैं दोनों को full authority है भाग्य बनाने की जो बनाने चाहें, जितना बनाने चाहें, बना सकते हैं परमात्मा भाग्य विधाता बन करके जब आते हैं तो अपने सभी बच्चों को भागय की तकदीर की रेखा खीचने की किलम देदेते हैं。 कि आप जितनी लंबी रेखा खीचना चाहो अपने हाथ से खीच लो. और उसके लिए दो ही बिधिन हैं. एक है स्रेफ्ट संकल्प और एक है स्रेफ्ट कर्म. जितना हम स्रेष्ट संकल्पों में रवन करते हैं सुद्ध पोजिट्व संकल्पों में रहते हैं और स्रेष्ट कर्म ही करते हैं स्रेष्ट कर्म उसको कहते हैं जो कर्म करें लेकिन कर्म का अभिमान ना जाए कि मैं कर रहा हूं करतापन का नसा न रहे कराने वाला बाबा करा रहा है हमें उसने निमित बनाया है ये मेरा भाग ये है तो जरा भी अगर उसमें मैं और मेरे पन का भान नहीं आता तो वो कर्म करते हुए भी अकरता हो करके कर्म कर रहा है इसलिए परमात्मा कहते हैं ये दोनों चीजें चाहे वो समर्पित हैं, चाहे प्रवड़ती वालों के लिए, सब के लिए समान रोप से पही गई हैं, कई बार समर्पित होने के बाद अगर वो बाहि संकल्पों में रमन करता है, तो उससे भी आगे जा सकता है, इसलिए संकल्पों पर ध्यान देना है और कर्म पर ध्यान देना है तो भाग्य की तकदीर की रेका जो है लंबे से लंबी बन जाएगा परमात्म कहते हैं कि ब्राम्भण माना ही भाग्यवान लेकिन प्राप्त हुए जन्मसद्ध अधिकार को वचमकते हुए भाग्य के सितारे को कहा तक आगे बढ़ाते कितना श्रेष्ठ बनाते जाते हैं वह हर एक के पुरुशार्थ पर है मिले हुए भाग्य के अधिकार को जीवन में धारण कर कर्म में लाना अर्थात मिली हुई बाप की प्रापटी को कमाई द्वारा बढ़ाते रहना वखा के खत्म कर देना वह हर एक के उपर है जो भी प्रमात्मा से हमें प्राप्तियां वर्से के रूप में हुई हैं अगर उस वर्से को हम सेवा में लगाते हैं तो वो वर्सा पई गुनाव पर के हमें रिटरंड में प्राप्त हो जाता है कई हैं जो मिलता है जैसे हमें ग्यान मिला उस ग्यान को केवल हमने अपने तक सीमित रखा मन किया चिंतन किया अपने तक रखा दान नहीं किया बढ़ेगा कैसे अगर हम ग्यान दोसरों को सुना रहे हैं गुनदान कर रहे हैं वाचा से ग्यान दान कर रहे हैं तो वो हमारा प्रद्धी को प्राप्त होता जाएगा. अगर हम सिर्फ सुन रहे हैं और अपने तक्सी में तरखते हैं, तो जैसे कोई को प्रापर्टी दी गई, खुद खाया और खतम कर दिया. ऐसे ही परमात्मा कहते हैं, परमात्मा ने तो सब बच्चों को एक जैसा दिया है, लिए कई का भाग्य हमें दिखाई दे रहा है, बहुत भाग्यवान है, बहुत इनके पास खजाना है, कारण है कि उसने उसको दानपुन्य में सेवा में लगा करके उसको बढ़ा दिया, और कई हैं केवल अपने तक रखते हैं, जहां थे वहीं कड़े हुए हैं, परमात्मा कहते हैं कि भाग्ये रूपी खजाने को संभालना, अर्थात स्वा में धारन करना, और भाग्ये के खजाने को बढ़ाना अर्थात मन वानी कर्म द्वारा सेवा में लगाना, इसमें नंबर बन जाते हैं, सेवाधारी भी सब हो, धारना मुरत भी सब हो, परन्तु धारना स्वरूप में नंबर वार हो, कोई सर्वगुन संपन बने है, कोई सदा धारणा स्वरूप है, कोई कभी धारणा स्वरूप, कभी डगमग स्वरूप बढ़ा देते हैं, और धारणां में पक्के होते हैं, मानलो आज हम कोई धारणा किसी को बताते हैं कि यह करना बहुत अच्छा है, शुद्धन खाना चाहिए, कुछ सा नहीं करना चाहिए, बहुत अच्छी पविछ जीवन रखनी चाहिए, हम दोसरों को बताते हैं, और उस हमारे कहने अनुसार अगर पनी जीवन बनाई है, तो उसकी जो रिटर्ण में दुआएं हैं, उसका जो सने हैं, वो हमारी पुरसार्त को और सहच कर देता है, तो एक बहुत अच्छी विधी है, अगर हमारे पास कोई प्रॉपरेट्री परमात्मा से मिली है, गुड़ों की तो हम उस गुणों को कहां तक सुरूप में लाएं हैं, और कितना हमने दूसरों को दान किया है, दूसरों की सिवा की है उससे, तो हमारा भाग अपने आप नेच्छी बनता जाएगा, आगे बढ़ता जाएगा, और खुद धान कर लिया, खुद तक सिमित रखा, तो वो प्रमात्मा कहते हैं कि एक गुण को धारन करेंगे, तो दूसरा समय पर करतव्य में ला नहीं सकेंगे, जिसे एक ही समय पर सहन शक्ती भी चाहिए, और साथ साथ समाने की शक्ती भी चाहिए, अगर एक शक्ती व एक सहन शीलता के गुण को धारन कर लेंगे, और समाने की श यह कोई कम किया क्या यह भी मुझे मालूम है मैंने कितना सहन किया लेकिन सहन करने के बाद अगर समाया नहीं समाने की शक्ति को यूज नहीं किया तो क्या होगा यहां वहां वर्णन होगा इसने यह किया मैंने यह किया तो सहन किया यह कमाल जरूर की लेकिन कमाल का वर्णन कर कमाल को धमाल में चेंज कर लिया चुकि वर्णन करने से एक तो देहे अभिमान और दूसरा पर चंतन दोनों ही स्वरूप कर्म में आ जाते हैं ये बहुत गहरी परिभासा फरमातमा हमसा को सुना रहे हैं कि मान लो आज कोई बात हो रही है और हम सहन करते जा रहे हैं, सहन करते जा रहे हैं, एक है सहन किया और सहन कहने के साथ इसको समाप्त कर दिया, भूल गए हैं, समा लिया अंदर अंदर, कोई को भूला नहीं, बताया नहीं, कई लोग हैं जो सहन भी कर रहे हैं और बूलते हैं हमने इतना सहन किया कब तक सहन करेंगे सहन करने के भी कोई सीमा होती है सहन कर रहे हैं बाबा कहते है बहुत अच्छा है सहन कर रहे हैं उनका भाग है लेकिन सहन करने के साथ-साथ अगर वर्णन कर रहे हैं कि हम सहन कर रहे हैं और अगर ज़्यादा अपना दिखाएंगे कि हम इतना सेहन करते हैं, तो अभी मान दिखाएंदेगा, तो ये जो कमिया हैं, एक कुन धारन कर रहे हैं, एक सक्ति धारन कर रहे हैं, और दूसरी तरफ हम समा नहीं रहे हैं, दूसरी सक्ति को हम बाहर कर रहे हैं, उससे वाताव और बिगड़ता है तो परमात्मा कहता है वो कमाल तो की एक सहन किया लेकिन साथ-साथ वड़न करके सब के संकल्प चला दिये तो यह बहुत मेरी धमाल हो गई यह परचिंतन हो गया इसलिए उसका भागी इतना उच्छा बनेगा नहीं सहन करता है इन सहन करते भी अपना पैतो तो भी पर रखने से क्या फाइदा तो परमात्मा कहता है कई सक्तिया एक के साथ होनी चाहिए सब सक्तियों से संपन हमें बनना है तब कहेंगे माश्टर सर्फ सक्तिवान अगर एक सक्ति है और दूसरी सक्ति कम है तो उस सक्ति की भी कभी कभी उल्टा हो जाता है उस इसलिए परमात्मा खेते हैं सब सक्तियों को साथ ले करके चलो। लेकिन सच्चे दिल से लगन से सेवा करना, सेवाधारी बन करके सेवा करना इसमें भी अंतर हो जाता है। या अपना दिमाग इसमें जदा नगाते हैं। वो भूट दिल से अपना समझ के करते हैं। दिल से सेवा करना माना कोई भी सेवा आगई जैसे ये मेरी सेवा है, मुझे इसको परफेक्ट करना है. काम उतारने के लिए कोई सेवा हम नहीं कर रहे हैं. परमात्मा के घर में कोई भी परकार के अगर हम सेवा कर रहे हैं, ड्यूटी समझ के कर रहे हैं कि बज़ दिमाग लगा के कर रहे हैं या अपना समझ करके दिल से कर रहे हैं मार्स का अंतर जो पढ़ता है जो भागे का अंतर पढ़ता है वो यही पढ़ता है सेवा सब कर रहे हैं सेवा बहुत है है ही है यहां सेवा करने के लिए, लेकिन सेवा करने के अंदर, अंदर की आंतरिक भाउना ही क्या है, अपना घर है, मेरा परिवार है, मुझे ये करना है, मेरा इसमें भागी है, अगर वो दिल से किया जाता है, तो उसका भागी कही गुना बढ़ जाता है, और सोचते हैं तो और मन लगा करते हैं तो हमेशा उसका भाग्य जादा ही मिलता है अपने आप मिलेगा क्यों कि कईयों की उसमें दुआएं हैं कईयों का हमें बहुत प्यार मिल जाता है क्योंकि इसने किया बहुत अच्छा किया अच्छे से अच्छा किया और समय पर कर दिया कई हैं टाल देते हैं चलो कर लेंगे बाद में कर लेंगे लेकिन जो दिल से करने वाले हो कहते हैं अच्छा सेवा आई है अभी कर लो सेवा से फिरी हो करके इनको सबको संतुष्ट कर दो तो दिल से जो करने वाले हैं उनके अंदर रहता है कि ये बोज नहीं है ये हमें इसलिए पर मात्मा ने कहा कि दिल से सेवा करने वाला दिला रामका बनाएगा और दिमाग द्वारा सेवा करने वाला सिर्फ बोलना और बुल्वाना सिखाएगा वह मनन करता वह वर्णन करता एक है सेवा धारी बन सेवा करने वाले और दूसरे है नाम धारी बनने के लिए सेवा करने वाले फर्क हो गया ना नहां जो दिमाग से सेवा कर रहे हैं थोड़े देर के लिए कियामा उनका नाम घू गया हुग गया। दिल तक बात नहीं जाती है किसी कि तो परमात्मा कहता है दिल वाले जो सचे दिल से से शेवा करते हैं पर लेकिन जो घॉड़त करते हैं, ओने को खूरी बहुत जीसे हमने ज़्यान सुना दिया और उसी जने जीवन में पढ़िवरत मुटえばhoo अज कर दिbell. और फिर वह सह बादी है ज़ीजा, परमात्मा भी त मुट और नहीं कहते हैं तो प्रॉफेशटाश जो जीत. परभाव कड़ता है उसका भी, उससे स्टूडेंट्स बनते हैं, लेकिन वह भी दूसरों को सुनाने वाले बन जाते हैं, लेकिन जो बहुत दिल से एक संबंध जुडवा देते हैं परमात्मा से, उनके साथ नजदिक का जैसे संबंध जुट गया, तो वह आत्मा फिर अपन पन के उसको फिलिंग आने लेकिन कोई कमाने वाले, कोई गवाने वाले बन जाते, कोई खाके खत्म करने वाले बन जाते, इसलिए दो प्रकार की माला बन गई है, और माला में भी नमबर बन गई है तो परमात्मा ने सभी बच्चों को एक जैसा भाग दिया, लेकिन भाग एक को किसने बढ़ाया, किसने खापी करके खतम कर दिया डॉकिक में भी ऐसे ही होता है, कोई को प्रॉपर्टी मिलती है, खापी करके ऐसे गवा देता है और कोई कोई हैं जो उस प्रॉपर्टी को बहुत अच्छे अच्छे काम में लगा करके उसको बढ़ा देते हैं तो पर्मात्मा कह रहे हैं कि बच्चे को प्रॉपर्टी तो सब मिली है, कौन कितना सेवा में लगा करके उसको बढ़ा रहे हैं और दिल से करेंगे तो प्रॉट्यक्ष फल की अनभूती होगी, दिमाग से करेंगे तो नाम हो जाएगा तो परमात्मा हम सबको सेवा करने की विधी भी बता रहे हैं और सेवा से अधिक से अधिक भागी हमारा जमाहो उसके लिए भी बहुत सुंदर डाइरेक्शन दे रहे हैं कि सेवाएं करो सेवाएं आपको सब मिली हुई हैं लेकिन अगर अंदर समझ करके अपनापन से सेवा करोगे यह मेरी सेवाएं हैं बाबा ने मुझे भागी बनाने का चांस दिया है तो दिल से सेवा करेंगे तो उसकी प्रतेक्ष प्रभाव भी पड़ेगा उनका जीवन भी बदलेगा और अगर दिमाग से सिर्फ कर लिया ड्यूटी समझ के कर लिया तो थोड़े समय के लिए नामाचार होगा आपकी महिमा हो जाएगी इन प्रतेक्ष फल की अन्भूति ना आप कर पाएंगे न जिनकी सेवा की है उनको अन्भूति होगी असा परमात्मा कहते हैं क साकार शरीरधारी होते होए लाइट रूप में रहना अर्थात सदा बुद्धी द्वारा उपर की स्टेज पर रहना फरिष्टे के पाउं धरनी पर नहीं रहते उपर कैसे रहेंगे बुद्धी द्वारा बुद्धी रूपी पाउं सदा उची स्टेज पर कि हमारे इस ब्राम्हन जीवन के पुरसारत का लक्ष है. जब हम ब्राम्हन बच्चे बावा के बनते हैं, तो ये सेवाएं करते हुए भी हमारा एक एम अबजेक्ट रहता है, कि हम ब्राम्हन सो फरिस्ता बनने वाले हैं. जब इस लक्ष को ले करके हम आगे बढ़ते हैं, तो सेवाएं करते हुए जैसे हम इससे उपर रहते हैं, लाइट रहते हैं, हलके रहते हैं, बूज नहीं रखता हैं. और जितना हम हलके रहते हैं, जैसे पाउं हमारे धर्णे के उपर हैं. हैं साकार सरीर में, लेकिन साकार सरीर में होते हुए भी बुद्धी से उपर किष्टेती, उपरा में, कोई भी दैहिक चीज दैहिक दुनिया की आकरसन आकरसित नहीं करती और इसलिए पर्मात्मा ने कहा कि फरिष्टा अर्थात अपनी देहे के भान का भी रिष्टा नहीं, देहे भान से रिष्टा तूटना अर्थात फरिष्टा। कि श्रेष्ट भाग्य की लकीर खीचने का आधार है श्रेष्ट संकल्प वर श्रेष्ट कर्म। पर्मात्मा ने कहा कि हमें सर्व इश्वरिये खजानों को मनसा वाचा कर्मना सेवा में लगाकर अपने भाग्य को उचा बनाना है और इश्वरिये सेवा हमें दिल से करनी है कि वल दिमाग वर डियोटी प्रमाण नहीं। तरशकों आज के महावाक्यों से संबंधित, यदि आपके मन में कोई प्रश्न है, तो आप हमें एमेल कर सकते हैं। हमारा एमेल आइडिय है amolaratna at the rate bollywoodstudio.org अगले एपिसोड में एक और अव्यक्तवाणी के साथ आप सभी के समक्षम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त, ओम शान्ती। मुख्यसार, श्रेष्ट भाग्य की लकीर खीचने का आधार, श्रेष्ट संकल्प और श्रेष्ट कर्म, भाग्य रूपी खजाने को सम्हालना अर्थात, स्वयम में धारण करना और भाग्य के खजाने को बढ़ाना अर्थात, मन वानी कर्मद्वारा सेवा में लगाना, द दिल और दिमाग से सेवा, वो दिलाराम का बनाएंगे और वो सिर्फ बोलना सिखाएंगे, वो प्रत्यक्षपल का अनुभव कराएंगे और वो प्राप्ति की अनुभूती नहीं करा सकेंगे, वो सेवाधारी बन सेवा करने वाले और दूसरे नामधारी बनने के लिए सेवा करने वाले पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए गौद्लिवूर्ट स्टूडियो से संपर्ख करें नमस्कार आदाव सर्शेकाल मित्रों स्वागत है आप सभी का समाधान कारिक्रम में मित्रों जब गुरुनानक देवजी सत्संग कराया करते थे तो एक बिल्कुल ही यंग सा लड़का रोज ही उनकी सत्संग में आकर बैठ जाया करता था बिल्कुल सामने आके बैठता था और साथ ही बहुत ध्यान से सुना करता था ठंड के दीन थे और लोग भले ही नहीं आया करते थे लेकिन रोज ही वो आ जाया करता था एक दिन गुरुनानक देव जी ने उनसे पूझा कि अभी तो तुम बिलकुल यंग हो रोज रोज तुम आ जाते हो और लोग नहीं आते लेकिन तुम एक दिन भी नागा नहीं करते क्या बाद है उस यंग लड़के ने कहा कि मौत का क्या भरोसा है गुरुजे पता नहीं कब आ जाया इसलिए मैं रोज चला आता हूँ भगवान का नाम सुनने के लिए उनका सिमरन करने के लिए गुरुनानक देव जी मुस्कुराये उसकी समझ पे उन्हें खुशी भी हुई लेकिन फिर भी उन्होंने प्रश्न किया कि अभी तो तुम बिल्कुल यंग हो अभी तो तुमको संसार देखना है व्रिद्ध होगे उसके बाद तुम्हारे मृत्य होगे तो उस लेड़के ने कहा कि गुरुजी कुछ दिनों पुर्व मेरी माँ चूलहा जला रहे थे बड़ी-बड़ी लकणियां उन्होंने चूलहे में डाली होई थे वो लकणियां जल नहीं रहे थे तब उन्होंने मुझसे कहा कि जा छोटी-छोटी लकणियां लेके आ तो मैं चोटी लकणियां जब लेके आया और उन्होंने उसे चूलहे में डाला तो चोटी लकणियां जलने लगी बड़ी लकणियां नहीं जल रहे थे उससे मुझे सीख मिली कि बड़े होकर विद्ध होके ही मृत्यों को प्राप्त हो ये जरूरी नहीं है हो सकता है छोटे में यंग एज में भी हमारी मृत्यों हो सकती है और यदि मृत्यों हो गए तो फिर हम इश्वर का ध्यान कब करेंगे उनका नाम कब लेंगे अच्छा कर्म कब करेंगे फिर हमें मुक्ति और जीवन मुक्ति कैसे मिलेगी उस प्रसंग से ही मैंने ये सीखा और इसलिए मैं इश्वर की वो प्रवृत हुआ रोज-रोज आपकी सत्संग में आकर बैठ जाता हूं इतनी सुन्दर सी बायत थे ना मृत्यों ना चाने कब हमारे पास भी मृत्यों चली आया इसलिए हम भी अपनी जीवन को श्रेष्ट कर्मों में इश्वर के ध्यान में और योग में लगाएं ताकि न केवल हमारा ये जीवन श्रेष्ट बनें लेकिन आने वाला जो कल है आने वाला जो परलोग है उसमें भी हमारा जीवन श्रेष्ट हो आई सुन्दर बात के साथ, आज के समाधान के शुरवात करते हैं, आप भाता जी का स्वागत करते हैं, भाता जी बहुत स्वागत और भी नंदन है आपका, भाता जी एक प्रकार से प्रथा या प्रचुलनसी बहुत सारे लोगों में हो गई है, कि बड़े होंगे, क्योंकि समय ही इश्वर को याद करना चाहिए, आसा लोग कहते हैं, ये बात तो सत्त है, कि किसी भी सत्संग में बाहर आप जाएगे, तो बुजुर्ग लोग ही बैठे मिलेगे, कोई सो रहा होगा, इसका मन भटक रहा होगा, कोई बैचारा पैरी दवधर कर रहा होगा, क आप आईये, तो आदे से जादा संख्या यूकों की मिलेगी, कन्याओं की मिलेगी, इसका एक तारण है, यूकों को यदि वो चीज दी जाती है, जो उन्हें चाहिए, तो यूकों को रुची होती है, और वो चीज को मिस्स नहीं करना चाहते है, लेकिन अगर केवल कहानिय सुना ही जाए, महलो रामान की कथा चल रही है, भागवत कथा चल रही है, तो सब को पता एक दो बात सुन लिये, तो क्या जाके सुनना है, तो फिर बुजुर्ग लोग जाते हैं, वे टाइम पास भी हो जाता है, चलो बुच अच्छे बातें फिर सुनने को मिल जाती है, तो इसकी बहुत आवश्च्छता और आज कला ध्यात्म की आवश्च्छता तो यूवकों को सब से जादा है, बात के वल पर मात्मा के ध्यात करने की नहीं है, बात है मनोवल को बढ़ाने की, बात है कि भिन्विन परिस्थितियों में निराश न होने की, ऐसे यूवक सफल नहीं हुए, बहुत निराश है, मातायाती है हमाई लड़के ने, बारवी कली एक था, बारवी कलास का दो बार दे दिया है, अब तीसरा लास्ट अटेम्ट है उसका, उसके बाद खतम हो जाएगा, निराश होते हैं यूवक, तो यूवकों को जरूरत है उन्हें अच सारी और जने आती हैं, या कांटे चुबने लगते हैं, या मन चाही सफलता नहीं मिलती, भावनाओं को थेश पहुचती है, महाम अनुष क्या करें, रास्ते में मेरे से गोई एक व्यक्ति बात कर रहा था, ता का जा रहे हो, मैंने का स्यांती वान इस्टूडियो में इतन तो मुझे तो हार्ट अटेक होता है, फिर बात्चीत हुई तो बड़े एक सुंदर प्रसंग हुआ, कि एमोशन्स बहुत हावी होते जा रहे हैं आजकल यूवकों पर खास, ज्यादा इमोशनल हो रहे हैं, अब उनके एमोशन्स को हर्ट किया जाता है, उनके एमोशन्स का ठीक रेस्पॉंस नहीं मिलता है, तो एफेक्ट आता है, बहुत गहरा एफेक्ट आता है, इलिए डिप्रेशन हो रहा है, तो हम अपने सत्संगों में, जिन्हें सत्संग न कहके कि स्पिरिच्वल डिस्कोर्ट या क्लासिज कहते हैं, उसमें ऐसी चीजों की चर्चा करते ह मन्स न चीजों से बाँनिकले जड़ा, बॉल्ड बने इतना में स्पिरिच्वन नहीं कि किसी ने कुछ कहा है, इतना में एक सिपहरुच्वल काया है, तो फोड़ा स्ट्रॉः तो थोड़ा स्ट्रोंग बने, क्योंकि जीवन एफेक्ट रहाएं, याल में भी हारजीत होती है तो संगर्ष में उतार चड़ावाते हैं तो अगर मनुस इमोशनली स्ट्रोंग हो जाए तो बहुत सारी ठीक हो जाते हैं अब तक हम यह सोचा करते थे सत्संग या आध्यात्म का अर्थ ही है इश्वर का ध्यान करना चिंतन करना या जीवन की सार्थक्ता के बारे में सोच यह तो शायद है है लेकिन यह प्रैक्टिकल चीज़ें आज कहीं ज्यादा जरूरी है लोगां को अगर हम ध्यान और भगवान को याद करने की बात करेंगे तो वही ने चुरल उत्तर मिलें पढ़ा है नहीं पढ़ना है यह प्रेक्ट्री में हमें कुछ अच्छे काम करने करें यह काम तो बूड़े होंगे तब भी कर लेंगे तो यदि उनके मन चाहिए बाते मिलने लगे करियर को सुंदर बनाना चाहते हैं तो उनको उसमें रूची जरूर हो गए तो ब्रताची ब्रह्मा कुमारीज में जो आध्यात्म की बातें सिखाई जाती है उनमें क्या इनहीं सभी बातों का समावेश होता है कि जीवन को कैसे जीए और यूवा भी कैसे अपने करियर को स्रेस्ट बनाएं ब्रह्मा कुमारीज में जो पहला ही लेसन दिया जाता है तुम आत्माएं हो तुम ये देहे नहीं हो लेकिन जब यूवा की बात सुनते हैं उनको लगत संसकार एधि तुमारे म्रदूता से भरे नहीं होंगे यदि इसमें क्रोट छलगता होगा यदि महपन संसकारों बहुत होगा एधि मूर ऑफ करने की बहुत आदत होगी तुम जीवन की यात्रा में सफल नहीं हो पाऊगा तुम अखेले रहोगा जो गश्त्वरा है जो वे तो उनको रुची पैदा होती है, जब उनके बुद्धिक विकास की बात यहां समझाई जाती है, कि बुद्धी हर व्यक्ति की पास बहुत सुंदर है, आत्मा में बुद्धी है और सभी आत्माओं की बुद्धी बहुत सुंदर है, लेकिन मनुस्त ने अपनी बुद्धी को डल क्यों किया है, मैं तो कहूंगा डेमेज कर लिया आजकल, तो उसको पुनर जीवित कैसे करें, उसे फिर डवलप कैसे करें, तो जब यह चीज़े यूको को मिलती है, तो उनको रुची पैदा होती है और उने लगता यह हमारे काम की चीज़े है, मतलब केवल कथा, कहान अनिवाली कोई बात नहीं है, जो शास्त्र पुरानों में है, लेकिन आज के दौर में तुम्हें जिस चीज़ की ज़ुरत है, वो चीज़ आध्यात्म परोस्ता है, यह चीज़ ब्रह्मकुमारियां दे रहे हैं, बताजी इसका तो सीधा सा मतलब फिर यह हो गया कि अब हम बुजुर्ग होने का इंतजार ना करें, लेकिन हम अभी सही चाहिए हम बच्चे हैं या युगा हैं, अभी सही आध्यात्म के पत्ते चल पड़ें। और मानलोस की मत्यू भी नहीं है, और असी साल जीएगा, तो साट साल तक पहुचते पहुचते, क्या पता उसके सरीर में क्या रोग लग जाएं, क्या पता उसे कौन सी बुरी आदत लग जाएं, क्या पता उसको हाइपर टेंशन हो जाएं, क्या पता उसके संबंद इतने बिगट जाएं या उसके संसकार इतने कटू हो जाएं कि वो समाज सेवा तो क्या जीना भी उसके लिए दूभर हो जाए इसलिए भी आवस्चक है कि अच्छाईयों की सुरुवात युवा से क्या मैं तो कोऊंगा बच्पन से करो ताकि सुंदर संसकार बने तुम्हारे कुछ अच्छा अच्छा और भला भला ही हो जाएगा अध्यात्म हमें इस प्रकार से सुकून और एक सही प्रकाश और रास्ता दिखाता है अई ब्रता जी अब mail के लिए चलता हूं आपको निशान जी का पहला mail है और ये कहते हैं कि my mother is having pain in her knees and back her age is 52 years she is also suffering from bipolar disorder for the last 19 years and is taking medicines she gets very excited sometimes and panics please suggest some samadhan techniques for her to live a healthy life निशान जी है बदर जी माताओं के लिए ये सभी चीजे बहुत कटना ही पैदा करने वाली हो जाती है हुं करूं के लिए करें घड़ी तो चलना है जिसे को बैठने में दर दोता है उने की चनमी काम खर ऑई ले टो भी तक Kelvin खड़ी काम कर दो खें हों खड़े खड़ू के खड़े लंबाता तो भी तक Kelvin बेक पेन ऐसी है जो मनस को बहुत वीक कर डालती है इसे से चिड़ चिड़ी हो जाती है फिर इसलिए उनके लिए कुछ तो सजेस्टिन ये है कि बेक के लिए तो उन्हें बैल्ट पेननी चाहिए थोड़ा-थोड़ा समय भी गुटनों को उन्हें एनरजी देनी चाहिए दस म करने से ठीक हो जाते हैं दवाईयों की जवरत नहीं रहती है लेकिन जरूर डॉक्टरों के लिए अनरजी वाइब्रेट आउट होगी और इस एनरजी को यहां रखते हैं और आखे बंद कर लें फील करिए एनरजी सीधी उतनों में जा रही है और उसके दर्द को समाप्त क करने से ठीक हो जाते हैं दवाईयों की जवरत नहीं रहती लेकिन जरूर डॉक्टरों नहीं सजेस्ट किया होगा कोई भी ओयल आयुर्वेदिक ओयल बहुत अच्छे आ रहे हैं रोज वो भी लगाना चाहिए ताकि सोफनेस रहे हैं लेकिन हर बीमारी के लिए जो तीसरी चीज है ब्रेइन को एनर्जी देना यह भी वही तरीका मैं मास्टर सर्व सकती बानूं यहां हत रखेंगे आथे बंद करेंगे तो ब्रेइन को एनर्जी देने से टोटल सरीर स्वस्त होगा लेकिन इनको थोड़ा सा एक सीधी बैड पर बहुत हार्ड भी नहों लेकिन रोज बेलकुल सीधा दो बाल लेटे तो और रिलेक्स रहेंगी और एक और चीज जो सभी बीमारियों में बड़ी कारगर साबित हुई है आज तक कि सोते समय जब हमें नीद आने लगे तब हमारा कॉंसियस माइंड शान्त हो जाता है तो सबकॉंसियस माइंड जग जाता ह तब हम अपने सबकॉंसियस माइंड को कमांड दे रहें यानि संकल्प दे दे के मैं स्वस्त हूं मेरा गुतना धर ठीक हो गया है मेरे बैक पेन बेलकुल चला गया है तीसरी विजो बीमारी उसका विनाम लेके समाप्त हो गई है मैं हेल्दी हूं मेरा बोड़ी पूरा हेल तो इनको काफी रिलेक्स फील होगा तो इस तरह के प्रियोग से ये थोड़ी अच्छी हो जाएंगे और बहुत हल का रहे हैं क्योंकि ये बीमारी आज कल सब कोई बढ़ती जा रही है थोड़ी एक्सरसाजी थोड़ी प्रानयाम इसके लिए भी समय देना चाहिए होता क्य है कि कई वेक्ति घरों में अपने काम काज में इतने विहस्त हो जाते हैं किसे दिर को टाइम भी नहीं देते हैं मानलोग ठग गए है बैक भी दुख रही है और काम चल रहा है बैठ नहीं पाते लेकिन थोड़ा सा रिलेक्स हो के पंदरा में अक्सी डेलेत जाएंगे तो जाएगे और वो काम जो थकान में किया जा रहा है जिसे इरिटेट हो रहा है वनुस उसमें त्यादा टाइम लग रहा है यह पंदरा में वेस्ट नहीं जाएंगे जल्दी काम पूरा हो जाएगा और तन भी अच्छा रहेगा मन भी अच्छा रहेगा तो थोड़ा जिनको इस तरह की तकलीफे हैं थोड़ा रिलेक्स रहके बीच-बीच में पंदय-पंदय मेर्ट भी रेस्ट कर देना चाहिए बिल्कुल अब राता जी जो में एक मानसिक बीमारी की इन्होंने बात कही है बाइपुलर डिसॉर्डर की उसके लिए मैंने का ब्रेन को एनर्जी दे सकता है बल्कि दूसरा देगा तो जादा प्रभावकारी होगा तो कि अपना मनुस के मन में कई हलके संकल्बी होते हैं जैसे यह हो गया कि इससे बहला क्या होगा या मैं मास्टर सर्व सक्तिवान हूं इसकी गुड़ फीलिंग नहीं है रट रटाया कह रही है लेकिन ऐसा वेक्ति जो राजियोग का अभ्यास कर रहा है और जिसको यह गुड़ फीलिंग है कि मैं बहुत सक्तिशाली हूं मैं सर्व सक्तिवान की संतान हूं तेरफोर आम मास्टर ओल्माइटी ऐसी फीलिंग से जो एनर्जी देंगे उसका इफेक्ट इनके देने की बजाए दस गो बिल्कुल बिल्कुल चलिए निशान जी भी अपनी मम्मी को इस प्रकार के सुन्दर रापरेशन देके बहुत ज़र्दी ठीक कर सकते हैं पता जी इपसित जी का अगला हमारे पास मेल है यह कहते हैं मेरे जो बॉस हैं उनकी वजह से मैं और मेरे सब साथ ही बहुत परिशा हैं हमेशा वो नेगेटिव बाते ही करते हैं कभी भी हम लोगों को अप्रिशियट नहीं करते तो क्या करें जिससे यह प्रॉब्लम सॉल्व हो मैं अकेली बीके हूं जहां हम काम करते हैं बाकि सब नौन विकेज हैं और वो इस घ्यान को समझते भी नहीं है तो क्रिकी यह कि असे कंडिशन में हम क्या कर सकते हैं क्यों अपनी निचे वाले उनके उपर उनके उपर उतारते हैं। यह अपनी टेंशन इन पर ट्रांसफर कर देते हैं, यह चेंड चली आती रहती है, बहुत जगा, तकी एक कार यहाँ शहाद ब्रता जी होता है, इतना टारगेट है, और यह पूरा करना है, उन्हें पूरा करके देना होता होगा, इसलिए इनके उता है, लेकिन कई योगी नेचर ही ऐसी देती है, बहुत सी आधा रखते हैं, कि मुझे दबदवा रखना है उपने ओफिस में, लेकिन मनुस को यह पता होना चाहिए, जो भी बहुत हैं, जनरल मेनेजर से हैं, या बड़े मेनेजर से हैं, उन्हें समको जानना चाहिए, जबा से कभ भी कारिये जल्दी नहीं होते, गल्ती जाद होंगी, कुद्धी का विकास रुक जाएगा, व्यभार तो इस तरह का हो जाता है, और देखिए आप किसी व्यक्ति को डाटते रहो, उससे बुरा बोलो, उससे क्रोध करो, तो उसकी बहुत दिख्शमता डाउन होती है, उससे ग होब भी रखें, ताकि बहुत सब लोग काम करें, लेकिन इसकार थी नहीं कि उन्हें डाटते डपटते रहें, उनके कमियाई निकालते रहें, एप्रिशियेट बिलकुल न करें, जबकि एम बी के कोर्स में ये सिखाया जाता है, प्रिशियेट करने से, तुम्हारी टीम य आकिर पांच साथ दिन होगे सुनते सुनते, अब इसका भी गुबार निकल गया, और कल मुझे बताया कि मैं उसको अच्छे तरे डाटके आई हूं, मैंसे पूछ रही थी, मैंने गलती कर दी गया, मुझे तो नहीं करना जाहता, मैं कभी-कभी ऐसा करना भी, कल लेहनकारी होता है, अब सदा के लिए हो, ठीक तो रहे, कम से कम, लेकिन इंपोर्टेंट चीज यह है, कि दूसरे को ऐसा करते हुए अपनी मनों इस्तिती बिगड़े नहीं, नहीं तो कभी-कभी जो बॉस हैं, वो अपने बॉसिज में थोड़े जाद ही एंकार के आकार को बढ़ा द हो रहे हैं, यह भी अपनी मेंटलिटी ऐसी बना लें, जब इसका काम रोज ही नातना है, तो हम भी अपनी मेंटलिटी बना लेते हैं, नो इफेक्ट, खुछ रहेंगे, वो चला जाए, फिर हास बहल के दो मिनत में अपने को फ्रेस कर लेना चाहिए, लेकिन जहां इस्पि को रोसन कर देता है, जान्द भी जब पूर्णिमा का होता है, वो अकेला ही तो है, कैसे सब के मन को अकरसित कर लेता है, यह अपने spiritual vibrations महां फैलाएं, और बीच बीच में एक दो मिनत, एक तो यभ्यास करें, यह सभी आत्माएं हैं, इनके साथ ही और इनका बोस भी, और बो हमने देखा आके पीछे की प्रोग्लम रहती है, अब पत्नी से लड़ाई होती है, रोज वहां साथ नहीं मिलता है, यह थिचे के बच्चे बहुत ऐसे वैसे हैं, तो वहां से वह इरिटेट रहते हैं, मुझे मिले एक अभी, सत्य बात है मुंबई में, एक AGM, बैंक के, कह मेरा जो senior officer है, DGM, कहा सारा दिन गुरम रहता है, 24 जाएगा बस वह नाट खा के आएगा, मैं सोचता था जरूर इस व्यक्ति के साथ कुछ गड़वड है, एक दिन मैंने देख लिया, उसकी पत्नी बच्चे को लेकर आई, जब यह बहार गया, अब इसका वच्चा विकलां एक ही लड़का, अब यह उसको मुश्किल से उठा रहा है, उठता नहीं है, कहा मैं समझ गया कि इसकी इडिटेशन का कारण यह है, कहा उसकी पत्नी का विचेहरा मैंने देखा, कोई रोनक नहीं थी, तो दोनों को एक ही बच्चा है, और कुछ है नहीं, उसको देख देख कर मनो इस्थेती बिगर्ती रहती है, तो कहा मैंने इनको बहुत अच्छा योगदान देना शुरू किया उस दिन से, कि इस बेचारे की गलती नहीं है, और योगदान देते देते मैंने देखा, पंदरा दिन में, कि उस केश वभाव में चेंज आ गई, थोड़ा स्वीट स ग्यान दिया, और बताया कि इस से तो तुम्हारा और भी कर्मों का खाता बढ़ रहा है, तो कहा उस व्यक्ती ने समझा, उस बुद्धी मान था, DGM है, बहुत बड़े बहन का, तो कहा बहुत अच्छी नेचर बन गई है छे मास में, तो यही बात इनके साथ अवस्य हो रह कारी है, इस तरह के वाइब्रेशन्स देने से उसका चित स्यंत होगा, व्यभार बदलेगा और एक सुखद वातावन चारोर बन जाएगा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं ब्रतर जी, जो खारियाले में जाते हैं और वहां संबंद संपर्क में आते हैं, तो बहुत सारी बाते ह होते हैं, एक या दो, जिनसे हमारी नहीं बनती, या जो हम से इरशिया रखते हैं, हमें नीचे गिराने की कोशिस करते रहते हैं, या हमारी गलत बाते उपर पहुँचाते हैं, एसा भी एक माहौल रहता है, वहां क्या spiritual practice हो? ये प्राय हर संगठन में देखा जाता है, बैंको में हम लोग भी जाते हैं, हमारे लोग भी काम करते हैं, क्या कोई और बड़ा ओफिस है, जिसमें 10, 20, 25 लोग एक साथ काम कर रहे हैं, तो सब तो एक जैसे नहीं होंगे, सब स्वीट एंड सोफ नहीं होंगे, किसी की दृ स्प्रीप्ति खराब होगी, बहने भी काम कर रही हैं, कोई बहनों में भी कोई ज़्यादा चंचल और ज़्यादा बोलने वाली होगी, तो वातावन में इंप्यर अप्योरिटी रहती है, फिर कोई उन्हें देख एटा है, कोई घुसा करता है उसे वातावन भारी होजाता तो एक-दो से चेंज चली रहती है, किसी में एज़सा है, कोई किसी अधिकारी से असंतुस्थ है, किसी से काम बलती होगी, उस पर डाट पढ़ गई, उससे उपर रिशान है, तो टोटल बहुत सारे ओफिसे का जो वाइब्रेसंस हैं, बहुत अच्छे दिखाई नहीं देते आजकल, इसलिए लोग मेंटली बहुत ठक के आते हैं ओफिसों से, कुछ लोग हमें बताते हैं, कि हमारे ओफिस में सब लोग ठीक ठीक काम करते हैं, कोई जंजट नहीं है, और इसका कारण भी बताते हैं, कि हमारा जो मेनेजर है, वो बहुत अच्छा, आएगा तो सब को ह हंसा के ही जाएगा, ऐसे उसकी नेचर है, एप्रिशेट भी करेंगा, लेकिन दो मिनट सब को हंसा के ही जाता है, तो ऐसा लगता है, जैसे सब की ठकान ही मिट गई, तो अगर ऐसा नहीं है, तो जो एक भी राज योग का भ्यास करने वाला है, उसको बीच बीच में, समझे तो ओफिस ताइम में पांच बार कर ले वो, केवल एक एक मिनट, ये सभी आत्माएं हैं, सब पवित्र आत्माएं हैं, सब भगवान की सम्तान हैं, यात्में सभी महान हैं, और मैं हूँ मास्टर यान सूरिय, जैसे मुझ से सक्तियों की के ने सारे ओफिस में फैलने लगी बस ऐसा थोड़ थोड़ा करेंगे, सब कुझ अच्छा होगा कई बार हम ये समझते हैं कि केवल इश्वर का नाम लेना है, उनका सिमरण करना है, उनका ध्यान करना है, लेकिन आध्यात्म यहीं तक सिमित नहीं है मित्रों, लेकिन आध्यात्म जीवन के हरक्षित्र के लिए बहुत ही उपयोगी है, युवाओं के लिए भी, बच्चों के लिए भी युगा कैसे हर क्षेत्र में सफल हो सकते हैं, कैसे अपने अंदर की जो आत्म विश्वास है, जो अपनी क्वालिटीज है, योग्यताएं हैं, उन्हें डेवलप कर सकते हैं, कैसे आगे से आगे बढ़ सकते हैं, ये आध्यात्म सिखाता है, और शायद अब तक इ में परले होत है, बहरिक करेगा कब, तो क्यों न, इस अच्छी चीज की शुरुआत, हम आज से अभी से ही करें, आध्यात्म को अपनी जीवन में शामिल करें, और सफलता की और आगे बढ़ें, आपका जीवन सफलता से, समरिध्धी से, संपन्न हो, ऐसी हमारी शुबकामन है, नमस्कार. इस अच्छी शुबकामन हो, हम आज पुनहा, आपके सवाल और दादी जी के जवाब। इस कारिक्रम में हम सभी एकत्रित हुए हैं, हमारे सनमुखादर्णिय, परमश्रद्धे, दादी जी उपस्थित हैं, और दादी जी अपने अनुभव के आधार पर पुनहां सिम्पल बाते हमारे साथ शेर करेंगे. दादी, आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं हमारे गॉडलिवूड स्टूडियो में और हमेशा जब ओम शांती करते हैं, तो आप तीन बार ओम शांती करते हैं, और ओम शांती का अर्थ आपने बताया, मैं कौन, मेरा कौन, और मुझे क्या करना है? तो हर व्यक्ति ये जानना चाहता है, कि आखर भी हमारे जीवन का उदेश क्या है, क्या करना चाहिए हमें? बेन, एक कौस्चन भले पूछो, पर तो हमारा मीखा बाबा, हम बच्चों को ऐसा सबस्ट रोज मोडी में बताता है, क्या उदेश है, क्या पर आई है? जी, सिंपल है, बोत मैनत नहीं है, पर तो क्या है? बोत चंतर में समय वेश चाहता है, आप ज्यान जो बावतेता है, वो मन में चंतर में, फिर मुख़ पर जो आता है, किसको लोग अट्खों देता है? समझ में आता है, अगर मेरे अंदर एकोष्टन होंगा, क्या मत्र दीरदर्मन्वा, धीर से नेच्रल, खट्यायव प्रेम का वैमार, उसकी ज़िए छाप लगते है, कोई बारी बात नहीं है, क्योंके, यह पता नहीं, दिमाग में बाबा ने अच्छा जाल दिया है, और जो बाद दिल को भी लग गई है, दिल और दिमाग, दिमाग ठंडा है, दिल खुछ है, क्योंके, पता है, पुछने मुझने की बात नहीं है, अब घर जाना है, तो आज के मुझने घर बैठ नहीं जाएंगे, नहीं नहीं, घर बैठेंगे, मच्छों सद्ग आत्माइं जाएंगे, वो भी जाएंगे, सन्यासी माँ आत्मा में लीन हो जाएंगे, हमको लीन लीन हो नहीं होना है, आत्माओं की भी दुनिया है, इस तार मिसला है, सूर्य चंदर मा, सूर्य चंदर मा, सूर्य चंदर मा, सूर्य चंदर मा, सूर्य अधान्द्रमा, अधाना करते हैं, तो जैसे माँ धाना कराकर के बाबा के यादों में रहने के लिए प्रेर्टी है, याद में रहो, कोई कंपलें नहीं, कुछ नहीं, बरी जीवन सफली, जी, दादी, ये दिमाग ठंडा नहीं होता है, उसमें जब क्यों क्या के क्वेश्चन लगे रहते हैं, तो दिल खुश भी नहीं रहती है, तो क्या है, मैं समझते हूं, अभमान है थोड़ा, तो दिमाग चलाने भी गर है नहीं सकते हैं, जी, बहुत सही कहाँ है, थोड़ा अभमान होने के कारण है, जो कुछ समझे के मैं बोलता हूं, राइट बोलता हूं, थोड़ा भी अभमान है तो आकरशन इस्ष्वरी में काम करते हैं, जादी, अहंकार और अभीमान में क्या अंतर हो जाता है, नहीं, अभमान सूथ्यम है, अच्छा, और अहंकार दिखाई अच्छा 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 अच् लेक्ष वंगा की तो बाबा देय एमानी सिब से हुधुकर झाल ऑर अभीमान से मुगत हो एकुद आतम अभीमानी बनना जरूरी है, तो एक यालं बनना जरूरी है। जानि हमारे बात सारी येग्य की हिस्तरीester शुरू शुरू में यह जो ज्यान निज्ज ए ना आत्म और पर्मात्मा का ऐसा बामा ने चब्दों में कहें यह प्रैक्टिकल ऐसे सिख्खाया, उन जो नजो ने, मैं हूँ आत्मा, मेरा बाप आ पर्मात्मा, तो क्या है, जिसके भी दुन्या भर में समंध में आए, उनको यह सीखने को मिला एप। देखेदे को मिला टेकल लाइफ में यह एक मैं वंडर खाते हूं, सारी विष्षोधर जाएड़ाद पहले सारी भारत के, बाबाने में हर कोने में कभी कलकटा तो कभी पंजब, कभी कहां, कभी कहां, सब यह पता नहीं, उस ताइम उम्शंतिशाव दू भी नहीं कहते थेख दिष्टी विड़ती, बरी शुद्ध शाद, दादी, आपकी नेचरल स्थिती देही अभी माने की होती है, तो यह भावना है, ना, अगा जराद्येव मानोगा ना, तो मुझे ही मदा नहीं आएगा, ना, सही बात, और दूसरी आत्मा है, जो भी सामने आती है, जब भी आती है, तो मेरा और कोई करनेशन तो है नहीं, करनेशन नहीं है, कुछ चाहिए नहीं मझे, पन तो, जो मिलने नहीं कभूले नहीं, यह जो मिलने नहीं, इस्षवरी परिवार का अपस में, जैसे उसका सिखाया हुआ, हमारे को अन्भव कराया हुआ, कहते हैं, अभी तो, यह मैं क्या का रही हो, कुछ करने नहीं, जैसे मैं खाती हूँ, सामने बाबारी, साइलेंस में, अच्छा लगते हैं, कोई बोले बोले नहीं, इसलिए मैं अपने सिट्रू में खाती हुआ, बंदा रहे नहीं जाए, जब आप शांती में रहना पसंद करते हैं, अंतर मुखी बन करके, तो उस समय आप ज्ञान का मन्धन करती हो, या बाबा को याद करते हो, क्या करते हो? मुली परते ही, अच्छी बाते लगते हैं, खास रहे, ऐसे बेचके नहीं, बाबा कितना अच्छा था, सीदी का चित्र बन रहा था, जार का बना, चक्कर का बना, तारी मोलिया, जो बाबा की 5 साल की है, चक्कर, जार, सीदी, कभी सोचा नहीं था, पूरे जनः में क्या पुर्शाथ किया अब ही कीलियर पिक्टर आए यह पुर्शाथ आपी करके लख लग्सीमिनाराज है तुम है हसी में पता नहीं ऐकाल वी बोड़ाई है जी मैं पता नहीं अंदर से आता है कि अन्हीं का जनम में देखेगी वाह। बहुत अच्छी बात है तो, दीज़… कि संध्य विटरा जणम लेखा है अभी तक बर्मा बाबा को तेखा है अज़त्व तिभी अभी तक भी वह शेवा कर रहा है। किसम शेवा कर रहा है। से वड़ी हो इतनके सारी विर्दी विर्दी से बहुत पुरदी कितनी विर्दी हुई है भारत गवी देश में तो विर्दी को देख जिनीू exists क्टूंगते नुग्लागत तो विर्दी होते है तो धेक्ष से तो थिल को उगेस दाधी ? और पिर अनिक आत्माँ की कि शिवा की आत्मान, भी श्क्ति देटे है। ये दुआओं की सीजन है, दुआई देना, दुआइ लेना, ये सीजन है, सीजन में ही ही, यह नि क Nilglove यह दुआइन दे रहे, यह नेचरल है, आप अच्छा करो, यह अच्छा, यहनी, mixनल हमतनााँ हमिश्रपवा, हमतनाहार, यह तो हमते बच्चे मददे बाप, यह एक नेच्रल हो गए है, कभी-कभी कहीं, कोई नो कोई बात के उर्जन में हमत छोड़ेते हैं, मेरा बाग यह नहीं है, छोड़ो, बले यह करें, दादी, दिप्रेस्ट हो जाते हैं, क्योंकि आज दुनिया में जैसे यह लेहर चल गई है यह, बिप्रेस्ट वाँर के यह अपने ने आप पर दया करना, यह करपा करना, करपा करना, कि अकुछ गलती हो गई वह करकें तो करपा बगवान के हुम्या है, कि नो कोई ने जाने तो महरा अंता उंचेते नीउंचा भगवन की हातने, फिर्सट ने तो उंचे ते उंचा भग्वन पज्यो हमारा साखी बन गिया है, क्या समझ जाए बेन? आपने तो सखा बना दिया, दोस्त बना दिया सखा है, हाँ आप जो क्याते हो सखा है, तो कितना? अबेन क्या बता हूँ? सखा बना है, पन तो एक वारी मैं नहीं थी तो पंड़बोन में उस घरीब बाबा के अवयतोने के बाद भाद बना था तो मुझे दीदी दादी मुझे रहने के लिए का था जाओ वाह रहो जाओ वाह रहो वाह भी बाबा के रूम है बहुत अच्छ लगता था तो वह अदुबन के मूली सुनते सुनते किसने का बाबा का बच्चा बानी हूं तो वारस हूं बाबा का बच्चा क्यों ने बनाए है तो दीदी ने का ये कोस्टन जान की से पूछ रहा जब मैं पंड़बोन में आई नहीं वाहीं तो ये कोस्टन तीदी के इन से पूछूं उसको वारस कैसे बना है वास बनने से अच्छा फैदा मिला है गती सद गती दाता बाबा पर मेरा अगर वास बन गाए है मेरे दादी दीदी ने दीदी ने एगा इंसे पूछूं कब से लेकर के इतना पगवान से प्यार हो गया जिगरी प्यार हो गया वो मुझे गोद बिठाए मैं उसको गले लगा हूं दादे सर्व संबंदों में कौन सा संबंद अच्छा से अच्छा है सब संबंदों साइध scratchingूच साथिए मता पित्ता सिंख क्सक्ता कक्रुब पच्छा मेरा है जा रुआभ पोलाद्म बीमु हों की 않은 होंगी पाइद यत इसमे और कई महतना मो नहीं होता है ११५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५५ बनानी है नस्टो मोहा टिस्ट पीज नियुज सिमिर्टी चेमिर्टी में किया है मैं कॉन मेरा को बसुछ ये चेमिर्टी कभी भूल सी नहीं दाधी आपने बताई के कैसे मोह का रग बच्चों में होती है और अगर भगवान को बच्चा बना दिया तो डःएक मोह की रग है वो तूट जाती है। छुट गए। मुवप किसने है। कौन है। माताओं के ये तो सहे जहादाजी। अशुट जहादाजी। शत्यग में ये इज्ञान नहीं होगा। बड़े शत्यग में शुख होगा, श्छांती होगा, प्रेम होगा, में बड़े की रहती किया जाती है। अब इज़ नहीं होगा। अबने होगा। अबुट ज Candこれ. अबुट जो नहीं चुख होगा। बड़े की बड़े ज़ होगा। उने वाली है। सबने तो गारंती है। आप पर नहीं थारन करने। जीवन, है यात्रा जैता है जीँ टाता है दो दो जाओ परशAd podcast टायमें पिछह नहीं देख रगत n—— यात्रामें पिछह कभी नहीं प्छयतले पर चाहए बीती को चितो हो नहीं, ये चित थाफ, साफ हो जाएंगा, क्योको मन बुधी चित, चित शुक्षम है, मन बुधी, मन शानता है, बुधी अच्छी है, तो चित साफ है, तो सत चित आनन्द सरूप, सच्छाई है, तो आनन्द स्वरूप है, दादी, एक है knowledge, आपने जो कहा, और दूसरा है wisdom, आपको title मिला था, The Lady with Wisdom, तो wisdom और knowledge, जबी वो सीन में सामने आती है, मैं खुद अजब खाती हूं, ऐसे ऐसे, English में कुछन पूछ रहे है, पता नहीं कैसे answer accurately करते है, कम माल बाबा आदे है, जो ये बाबान है, most stable in the mind है, in the world, इसके बाद को अभी कितना साल हो गया है, हमने सुना था दादी, आपके चौदा प्रकार की test लिया था आपके brain की, और तब जाकर के ये title दिया था आपको, के the lady with the most stable mind, आपको जहां जाओं, वह एरपोर से सीधा वहां लेकर जाओं, आस्ट्रेलिया पहुंचते ही सीधा वहां चले गए आपको, इतनी लंबी यात्रा करने के बाद भी, आपका mind एकदम शान्त, और एकदम stable था, पर क्या हुआ, इस का लन लेके ये, जभी लन लेक आपके साथाए, वहां वहां बाय Elizabeth बाद भी वाइठ रहें ते थार द्रह्एं दर दं्धेर कमरे में, पता निमे से क्या क्या पूच रहें थेके साथा, अंधेर कमरे में, मैंने क्या कह रहें हैं, पहुँ क्याता है है। पता निः ALL डरों पुछा से इंधानी पीशता बाब के साथ नहीं ब्लेसिंग नहीं का हो तो लगाओ या नहीं है तो लगन बाब के साथ बच्चे की लाज रगता है बहुत बहुत दन्यवाद आदर्णिय दादी जी ओपे जे लदी ओम शंती दादी विशेशकर ये जो बात दादी ने बताई के जीवन के अंदर उन्हें ये जो एक लेबल मिला था लेडी विद दे मोस्टेबल माइन इन दे वर्ल्ड उस समय करीबन उनके उपर चौदा प्रकार के टेस्ट किये गए थे और दादी जी वही बात शेयर कर रही थी कि कैसे उस समय परमात्मा उनके मध्यम से कारी करा रहे थे अलग-अलग टेस्ट होने के बावजूद कभी दादी को अंधेरे कमरे में लेके गए कभी दादी को 16 गंटी के फ्लाइट के बाद आस्ट्रेलिया पहुँशते ही सीधा टेस्ट कराने के लिए कितनी लंबी जर्णी करने के बाद उनकी मनस्तिती कैसी रहेगी या कैसी रहती है और ये सब बाते अलग-अलग रूप से जब टेस्ट करके देखा तब हर समय उनकी एक डेल्टा स्टेज आई दादी जी यही बात अपने अनुभाव के आधार पर शेयर कर रहे थे कैसा होता है कि कभी-कभी हम परमात्मा को प्रत्यक्ष करने की निमित बनते हैं लेकिन परमात्मा कहते हैं मेरी प्रत्यक्षता के पहले मेरे बच्चों की प्रत्यक्षता हो और इसी बात को ले करके परमात्मा और हम बच्चे कैसे एक दूसरे के साथ कितने गनिष्ट संबन्द में हैं दूसरा दादी ने अपने अनुबहों से बताया कि अलग-अलग संबन्द है परन्तु आज भले अलग-अलग संबन्द होने के बावजुद भी इनसान का मोह सबसे अधिक उसके बच्चों में होता है और ये मोह के उपर जीत प्राप्त करने के लिए परमात्मा को अपना बच्चा बना देना ताकि उसी में मोह या उसी में हमारी लगन लग जाए तो नश्टों मोहा होना स्वभाविक हो जाएगा बहुत सुंदर बात उनहां अगली कड़ी में हम वापस मिलते हैं आपके सवाल और दादी जी के जवाब लें तब तक के लिए पोभुशाति जीवन ते जाएगा की नईया कर दे प्रभु के हवाले प्रभु के हवाले जैसे वो चाहे वैसे इसको संभाले इसको संभाले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले प्रभु के हवाले की नईया कर दे प्रभु के हवाले जाएगा की नईया कर दे प्रभु के जाएगा तन का नगर्व की जै ये तो विनाशी है तू तो है चेतन आत्मा जोती अविनाशी है जोती सागर पिता को दिल में बसा ले दिल में बसा ले राहों में भर जाएंगे तेरे उजाले तेरे उजाले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले प्रभु के हवाले स्था जोओश तो पग पग पे मिलता है प्रभु का इशारा इसके सहारे करते स्वाहा तु सारा अंबर के सारे तारे आचल में सजा ले आचल में सजा ले मन के सरोबर में तु कमल खिला ले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले प्रभु के हवाले प्रभु के ले आचल में प्रभु के ले आचल में दाता की देन कर दे दाता को अरपण मेरा मेरा ना कर तू हो जा समरपण तूफा के तोड घेरे भव से निकाले दे दे पतवार काहे चिन्ता को पाले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले प्रभु के हवाले जैसे वो चाहे वैसे इसको समभाले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले जीवन की नईया कर दे प्रभु के हवाले प्रभु के हवाले कर दो कर दो कर दो कर दो निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी नेना में बर प्रीतम को सोजा तुँ आत्मारानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी चान सीतारों से दूर चले सब की आदों को भूल चले अंबर के सुख पाने को सोए बाबा के साए तले ख्याल में इक बाबा हो सोजा तुँ आत्मारानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी इस तन से होकर न्यारे सोजाओ बाबा के प्यारे याद के जूलों में जूले बाबा की दुनिया में खो जारे निन्दिया के साथ हो बाबा निन्दिया के साथ हो बाबा जो जा तुँ आत्मारानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी नैना में घर प्रीतम को नैना में घर प्रीतम को सोजा तुँ आत्मारानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी निन्दिया लेकर आई बाबा की आद सुहानी आम शांते जोसे जीवन का आदी उर अन्द दोनों महत्वपोण है वैसे ही दिन का आदी और अन्द भी अती महत्वपोण है क्यूकि आज के दिन का अन्द कल के दिन की आदी का आधार है इसलिए जब हम दिन के अंतिम प्रहर में सोने के लिए जाते हैं तो बहुत जरूरी है कि हम अपने मन के संकल्पों को शांत कर एक साउंट स्लीप ले ताकि जब हम सुबह उठें तो तन और मन दोनों रिफ्रेश हो कोई आलस से ना हो अनेक प्रकार के संकल्प और विकल्प ना हो ठकावट ना हो तो आएए आज हम एक सुख़द नीद के लिए मेडिटीट करते हैं चाहे तो अपने कमरे की लाइट्स आफ कर सकते हैं अपने बैठ बर बिल्कुल रिलाक्स होकर लेट जाएं अपने बोड़ी के हर एक ओर्गेन को रिलाक्स करें पैरों के पंजे को रिलाक्स एक तम हलका छोड़ें पैरों को एक तम हलका रिलाक्स शरीर के मत्थे भाग को स्टमक, किट्नीस, लीवर रिलाक्स एक गहरी सांस ले और चोड़ें लंग्स रिलाक्स दोनों कंधे रिलाक्स एक तम लोज छोड़ें हाथों को रिलाक्स करें बिल्कुल रिलाक्स गर्धन को रिलाक्स करें अपने चाहरे की मसल्स को रिलाक्स करें मुख को, नासिका को कानों को रिलाक्स आईस रिलाक्स सारे शरीर की मसल्स एक तम रिलाक्स धीला चोड़ें अब देखें क्या मेरे मन के संकल्प रिलाक्स है अपने मन के संकल्पों को चेक करें क्या चल रहा है कोई व्यक्ती अनेक संकल्पों और विकल्पों को दिखें दिखें और सोचें जीवन की अनिश्चित्ता श्वबाबा अपनी प्यार भरी के रने मेरे उपर बरसा रहे हैं अब इन सारे व्यर्थ संकल्पों विकल्पों अनिक बातों को विजुलाइस करें कि मैं एक छोटे से बॉक्स में डाल कर उसे पैक करके परमात्मा को दे रही हो हाज से और अभी से सारे बोच, सारी समस्याई मैंने आपके हवाले कर दी है परमात्मा अपनी किरणों के माध्यम से जिसे मेरे सिर पर हाथ रख रहे है और कह रहे है बच्चे तुम चिंता मत करो मैं बैठा हो तुम्हारी हर समस्याई का समधान मेरे पास है तुम निश्चंत रहो मन को एक तम रिलाक्स कर ले फील करे जिसे खुद भगवान की गोद में मेरा सिर है और बहुत प्यार से वो मेरे मस्दक को सहला रहे है मुझे प्यार कर रहे है फील करते जाएं और परमात्मा की गोदी में सो जाएं धिरे धिरे इस गीत के साथ अपने अवचे तन्वन को शक्तिशानी बनाने और शक्तिशानी जाएं निशा की जेला में विश्राम के लिए मुक्ते दगन को जाएं अपने परंपिता की पावण गोद में हमने इस चिंत सो जाएं सो जाएं सो जाएं सो जाएं सो जाएं मिशा की बेला में विश्राम के लिए मुक्त दगन को जाएं अपने परंपिता की पावण गोद में हमने इस चिंत सो जाएं सो जाएं सो जाएं सो जाएं सो जाएं आओ समेटे दिन भर के करमों के अवी ना裡 इश्वर का धन्यवाद करें चले संपल्गों के बार सुथ का छुला सत्दुन की लिप्राव बाबा का संद पाजाए पाजाए सुझाए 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 से तो जो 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 शिव मा की गोती में आओ हम सो जाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में आओ हम सो जाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में सपने में क्या देखा हमने सुन्दर इक में हैं परिया लाचे जू में गाएं कहें साथ चल मैं चली हूड के बवन में परिया लाचे जू में गाएं कहें साथ चल मैं चली हूड के बवन में प्रभू मिलन हो जाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में आओ हम सो जाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में उड़ते उड़ते दीखां हमने बाबा थे वहां बोले पास आओ हमारे प्यार है यहां उड़ते उड़ते दीखां बाबा का प्यार पाके आओ एक हो जाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में आओ हम सो जाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं शिव मा की गोती में आओ हम सो जाएं प्यार प्यार सपनों में हम तुम खो जाएं कर दो कर दो कर दो दिन भर की ठकान के बाद अब मैं रात्री विश्राम की तयारी कर रही हूँ मैं बाबा का आवान करती हूँ बाबा आप मेरी छत्र छाया बन मुझ पर छा जाओ अपने बिस्तर के चारों ओर मैं बाबा की उपस्थिती अनुभव करती हूँ बाबा के प्रकाश की किर्णे चत्र छाया के रूप में मेरी चारों ओर छा रही है इस चत्र छाया के नीचे मैं भूरूत और भविश्य के विचारों से मुक्त हो जाते हूँ और एकदम हलकी होकर बाबा की गोद में गहरी नीद में सो जाते हूँ जाते हूँ झाल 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 मिशा के देला में विश्राम के लिए मुक्त दगन को जाए अपने करंपिता की पावन गोद में हम निश्चिंत सोजाए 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 मिशा की देला में विश्राम के लिए मुक्त दगन को जाए अपने करंपिता की पावन गोद में हम निश्चिंत सोजाए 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 उन्शांती शांती उन्शांती उन्शांती का मंक्र गुझे चलती सासों में परमशांती आनंद उपजे मेरी आधों में बाबा की आदों में प्यारी से बादों में मिठी बादी को जाए को जाए सो जाए सो जाए सो जाए आओ समेटे दिन भर के करमों का विस्ता इश्वर का धन्यवाद करे हु चले संपल को के पार सिथ का जुला सिथ दुन की लिंद्रा बाबा का उसूर पाजाए पाजाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए बाबा की मुसे का नलो है इप्य है उनको दुला और मा की मिठी मनता है करम पिछा का प्यार हाथ रखे दरदानी अनभल हो रुहाने सत्य युद्प्रभात पाजाए पाजाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए अपनी तरब पिता की पावन गोध में हम दिश्चिंत सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए सो जाए से आई पूब पूद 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 आई ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ये चमकीली दुनिया अनोखा जहान है जादू की नगरी तेरा आसमान है जादू की तेरा आसमान यहां संग में तेरे मैं नुक्ताए नूर यहां संग में तेरे मैं नुक्ताए नूर वतन से तुमारे ना जाना है दूर हो रहा है अनुभव हो रहा है अनुभव हो रहा है यहां सत्यस्वामान यह चमकीली दुनिया अनोखा जहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ ओ ओ आया है मन यहां भरके उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान सब रूहे यहां पर अमुल्ड रतन सब रूहे यहां पर अमुल्ड रतन निरंतर प्रकाषत यह तेरा वतन मैं भी हूँ यहां पर मैं भी हूँ यहां पर तेरे ही समान ये चमकीली दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसमान ओ आया है मन यहां भर के उडान है जादू की नगरी तेरा आसमान इता है प्रकाषत उसके नगरी तो आसमान चाहना जादू की यहां दूगत है जादू की रचाहत चाहता हाँ इतार्ट मन चाहता है मन का ये मौन यहां कितना है प्यारा मन का ये मौन यहां कितना है प्यारा साया है मुझ पर यहां हर दम तुम्हारा मैं तो यहां पर मैं तो यहां पर अनन्त शक्तिवान ये चमकील दुनिया अनोखा जाहान है जादू की नगरी तेरा आसुमान ओ आया है मन यहां भर के उडान है जादू की नगरी तेरा आसुमान आसुमान तेरा आसुमान आसुमान झाल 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 मन मन का झाल झाल ये योग्ज़ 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 योग़् योग़् मानव को संयम सिखाता संतुलन आचरण में लाता आत्मा और पर् शान्दी, शान्दी योग के मार पर बुलाते तुम्हे आओ पाई, बनो राज योगी योग के मार पर बुलाते तुम्हे आओ पाई, बनो राज योगी एक जुनिया नई दिखाते तुम्हे आओ पाई, बनो राज योगी योग के मार पर बुलाते तुम्हे आओ पाई, बनो राज योगी आओ पाई, बनो राज योगी आओ पाई आओ पाई, बनो राज योगी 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 योग के मार पर बुलाते तुम्हे आओ, आओ, आओ आओ, बनो राज योगी आओ पाई दो भड़ी जग के बंधन को तोड़ो, जोती बिल्दु से संबंध जोड़ो दो भड़ी जग के बंधन को तोड़ो, जोती बिल्दु से संबंध जोड़ो आज बेला है मंगल मिलल की, जूटी माय के जर्जार छोड़ो एक महा जो तिसे मिलाते तुम्हे आओ बेल बनो राज योगी योग के मार्ग पर बुनाते तुम्हे हो आओ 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 वाज़ो आओ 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 योगतां पर घरो जिन्दगी में तुम नहाओ गिनित रोशनी में योगतां पर घरो जिन्दगी में तुम नहाओ गिनित रोशनी में दूर तुम से रहेगा अन्धेला तुम रहोगी सदा चांद नील में एक स्वर्गी दर्शन कराते तुम्हे आओ आई बनो राज योगी योग के मार्ग पर बुलाते तुम्हे ओ आओ, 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 आओ आओ, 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 कर दो कर दो कर दो कर दो जोती बिंदु परमातमा से है मेरी आतमा अब चल कर ले मिलन परमानंद का अनुभव कर ओ परमानंद का अनुभव कर तू धन्य बना जीवन जोती बिंदु परमातमा से है मेरी आतमा अब चल कर ले मिलन अब चल कर ले मिलन अब चल कर ले मिलन प्रभु की प्राप्ति का नूल मंत्र है संपूर्ण समर्पन्दु है आतमा चल प्रभु को सौप दे कूसारा जीवन ओ देख प्रभु तेरे निकट विराजि कर ले अभिवादन जोती बिंदु परमातमा से है मेरी आतमा अब चल कर ले मिलन अब चल कर ले मिलन अब चल कर ले मिलन जोती बिंदु के प्रेम सिंधो में चल आज नहा ले परम पिता का प्रेम पात्र बन कर तू शुग वर पाले किरण किरण को निरख नयन से खोजा मन में मगन जोती बिंदु परमातमा से अब चल कर ले मिलन परमानंद का अनुभव कर तू धन्य बना जीवन जोती बिंदु परमातमा से है मेरी आत्मा अब चल कर ले मिलन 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 शांति सागर की लहरे जब जब पास में आए ओम शांति ओम शांति शांति सागर की लहरे जब जब पास में आए मन हो शांति तन हो शीतल पावन सुख वरसाए शांति सागर की लहरे चलता चलता उस सागर में जब कोई हो जाए चलता चलता उस सागर में जब कोई हो जाए हीरे मोती शिव सागर से वो अनोखी पाए शांति से भर भर नैना शांति सब को लुटाए शांति सब को लुटाए शांति सागर की लहरे शांति अमरत के सागर में जो कोई गहरा जाए शांति अमरत के सागर में जो कोई गहरा जाए आनन्द के जूले जूले आत्मत्रुप्ति वो पाए पालियाब जो पाना था फिर वो आत्मा गाए शांति सागर की लहरे हर लहर में हर पहर में समाया शिव का ध्यान रे हर लहर में हर पहर में समाया शिव का ध्यान रे बेहत अनभव में छुपा है शांति और विश्राम रे सागर में डूबी हर गागर शांति धार वहाए शांति सागर की लहरे जब जब पास में आए मन हो शांत अन हो शीतर पावन सुख वर साए पावन सुख वर साए शांति सागर की लहरे जब जब पास में आए अम शांति Aum Shanti Aum Shanti Aum Shanti Aum Shanti योगी पविर जीवन कितना सुखद सलोना योगी पवित्र जीवन कितना सुखद सलोना सीचा है ज्यान अम्रत से अंतर का कोना पूना योगी पवित्र जीवन कितना सुखद सलोना सीचा है ज्यान अम्रत से अंतर का कोना पूना जब से लगन लगी है परते मिला तुम्हारा होकर बगन मन कहता बाबा तुही हमारा तुम्हारा होकर बगन मन कहता बाबा तुही हमारा तुम्हारा बगन मन में सदा है कोना सीचा है ज्यान अम्रत से अंतर का कोना पूना ज्यान अम्रत से अंतर का कोना खुष्बू बिखेर तायू कोई फूल कंथे को में निश्चत कार दिर्भै ज्यारे है उए जनों में खुष्बू बिखेर कायू कोई पूल कंथ का में रष्टो को ज्यलते यू जो खेलते दिलाना सीचा है जान मृत के अंतर का कोना कोना निर्मल देखन है दिश्चल मनवान है रुहानी कुष्बू बिखेर का कोना कुष्या लुटाते सब पर संकस्ट जिंदगानी निर्मल देखन है दिश्चल मनवानी है रुहानी कुष्या लुटा दे सब पर संकस्ट जिंदगानी सीचा है प्रेम जल से हर रुभ को भिगोना सीचा है जानवर्क से फंतर का कोना कोना योगी पवित्र जीवं कितना तुखद सलोना सीचा है जानवर्क से फंतर का कोना कितना सुखद सलोना कितना सुखद सलोना कितना सुखद सलोना कितना सुखद सलोना बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर तेह की मीटी से बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर चांद तारों से दूर इन जारों से दूर प्यारा प्यारा लगे है अपना घर देह की मीटी से बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर जहां रहते हैं प्यारे प्यारे शिव बाबा जो तीस वरूप उनका मन में है मेरे जागा जहां रहते हैं प्यारे प्यारे शिव बाबा जो तीस वरूप उनका मन में है मेरे जागा सबसे निराला रूप है उनका जद बेह छाया जादू जिनका चांदतारों से दूर इन नजारों से दूर प्यारा प्यारा लगें है अपना घर देह की मीटी से बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर शुभ कर्मों की नाओं में बैठें करले भव का सागर पार शिव भाबा की गोद में लेटें आंधी तुफां होंगे मेरे पतवार नईया लगेगी अपनी किनारे उनकी गृपा से हो जीवन उधार चांद तारों से दूर इन अजारों से दूर प्यारा प्यारा लगे हैं अपना घर देह की मीटी से बड़ी दूर आओ चले हम अपने घर चांद तारों से दूर इन अजारों से दूर प्यारा प्यारा लगे हैं अपना घर अजारा लगे हैं तारों से दूर उन केरा लगे हैं लगे हैं अजार touch किना भरगे हैं तुक मैं के तेConopa से दूर फैंजा, तो किनारा हैं वोर च добр deux लुजए ब היके हैं झा June झार दे किना की द से लुईminister कर दो कर दो जिल में सितार बन कर उड के वतन में जाए आए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कर उड के वतन में जाए आए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कर जिल में जाए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जाए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जाए परंपिता से मंगर मिलन बनाए मुझ भाल से निकल कर फुल जड़ियां उड़ चली हो वो नीचे देह दुनिया की विसरी हर गले हो मुझ भाल से निकल कर फुल जड़ियां उड़ चली हो वो नीचे देह दुनिया की विसरी हर गले हो सजी आत्मा सजनियां यही गान गाती जाये आये परंपिता से मंगर मिलन बनाये जिल में सितारी बन कहे मुझ भाल से दुनियां नीले गगन के ऊपर त्यारा वतन यही है मेह फिल रुहा निमनी आये जगमगा रही है नीले गगन के ऊपर त्यारा वतन यही है मेह फिल रुहा निमनी आये जगमगा रही है आनन्द सिंधु में हम आनन्द सिंधु में हम गहरे समात जाए आये परंपिता से मंगर मिलन बनाये जिल में सितारे बन कए में हम बनाये जगमगा रही है आनन्द सिंधु में आनन्द सिंधु में हम रही है अब्यत है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतीं प्रिय सुख चिर शान्ति प्रेम वाला अब्यत है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतीं प्रिय सुख चिर शान्ति प्रेम वाला परमात्म स्मीह आचर परमात्म स्मीह आचर से दूर कैसे जाए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए छे में सितार बनकर उड़के वतन में जाए आए आए परम्पिता से मंगल मिलन बनाए छे में सितार बनकर आए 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 झाल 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 आल झाल आल आल झाल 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 आल आल झाल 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 आल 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 झाल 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 आल झाल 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 आल झाल झाल आल झाल आल आल झाल झाल आल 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 आं मेरे रहे बर इश्वर है राहों में मेरे रहों में मेरे वो हम सफर है वो हम सफर है हम मेरे रहे बर इश्वर है मेरे रहे इश्वर है मेरे रहे बर इश्वर है मेरे रहे बर इश्वर है मेरे वो हम सब्सक्राइक कट यादे रहे आखं़े उनकी यादे हैं मेरी सांसे उनकी बाते हैं मेरी आँखे जीगर में जो हुआ उनका से राहों में मेरे वो हम सफर हैं मेरे रहे बर इस वर हैं जीगर में जो हुआ जो हुआ हम को पाला हैं जीवन सभाएं देखे द्रिष्टि हमें दिया उजाला हम को पाला हैं जीवन सभाएं देखे द्रिष्टि हमें दिया उजाला अब तो हम पर उनकी नजर मेरे रहे बर इश्वर है राहों में मेरे वो हम सफर है वो हम सफर है हम मेरे इस्वर है, वो हम सफर है हम सफर है वो हम सफर है झाल झाल नजरों में अपनी रखना तू मुझे को हर पहर नजरों में अपनी रखना तू मुझे को हर पहर बस इतनी सिकर देना रभ मुझे पे तू महर नजरों में अपनी रखना नजरों में अपनी रखना तेरे शिवाना मुझे को कोई और देख पाए नजरों में अपनी रखना तू मुझे को यू समाए तू मुझे को यू समाए तेरे सिवाना मुझे को कोई और देख पाए नजरों में अपनी रखना तू मुझे को यू समाए बार बार कहती है बार बार कहती है मन की यही लहर बार बार कहती है मन की यही लहर बस इतनी जिकर देना तब मुझे पे तू महर नजरों में अपनी रखना नजरों में अपनी रखना नजरों की तेरी भाषा बरती है मुझ में आशा बरती है मुझ में आशा नजरों से तुमने अपनी मुझे खूब है तराशा मुझे खूब है तराशा नजरों की तेरी भाषा भरती है मुझे में आशा नजरों से तुमने अपनी मुझे खोब है तराशा समा तेरी नजरों में समा तेरी नजरों में मैं जाओं वही ठहर समा तेरी नजरों में मैं जाओं वही ठहर बस इतनी सिकर देना प्रभू मुझ पे तुम है नजरों में अपनी रखना नजरे तुम्हारी पलपल जीवन मेरा सवारे दिखते तेरी नजर में स्वर्गिक हमें नजारे नजरे तुम्हारी पलपल जीवन मेरा सवारे दिखते तेरी नजर में स्वर्गिक हमें नजारे तेरी नजर में देखी तेरी नजर में देखी खुशियों की नहीं सहे बस इतनी सिकर देना प्रभूज पे तुम है नजरों में अपनी रखना नजरों में अपनी रखना नजरों में अपनी नजरों में अपनी रखना तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ थीका तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ थीका प्रभू तेरी मीठी आदों में प्रभू तेरी मीठी आदों में रस है मौनाई मसी का तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ थीका वो देह का भान है भूल गया वो दुनिया पुरानी याद कहां दोनों नेनों में जूब रहे अपने प्यारे ये दोनों जहां आकाश भी छोटा लगता है कतवों ना लगता धर्ती का तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका हर तरफ चमकते नूर दिखें मनियों से सजा है जग अपना आबाद जिन्दगी गाती है अब सच हो गया मेरा सपना क्या कहिए खेवन हार बना भगवान है अपनी करश्टी का तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका प्रभु तेरी मीठी आदों में रस है मौलाई मसी का तेरे प्यार में जो सुख मिलता है उसके आगे सब कुछ फीका का तेरे थक आगे सब कर दों में जो सुख मिलता है नुपनी कर दों मौलाई मीठी आ आगे सब कर दों में जो सुख मिलता है असरत है हमारी बाबा कर दो वो पूरी आके मिल जाओ प्यारे बाबा हम बच्चों से आके हसरत है हमारी बाबा कर दो वो पूरी आके मिल जाओ प्यारे बाबा हम बच्चों से आके मिल जाओ प्यारे बाबा हम बज्चों से आपे हम बर पे आखो उठाए, मन तो उड़ता ही जाए संगम के सुहाने सुख जो, हम लूटे तु लूटाए दिव सिचित्वन से नस नस को भर दे आज आके मिल जाओ प्यारे बाबा हम बज्चों से आके मिल जाओ प्यारे बाबा हम बज्चों से आके तू जो धरा पे पधारे गुल खिल जाते हैं न्यारे गुल शन तो महखी जाए तू जो इसे सवारे हर गुल में भरते बाबा तू खुश्बू स्वर भी कसी आके मिल जाओ प्यारे बाबा हम बच्चों से आके हसरत है हमारी बाबा कर दो वो पूरी आके मिल जाओ प्यारे बाबा हम बच्चों से आके मिल जाओ प्यारे बाबा हम बच्चों से आके कर दो कर दो पंचिरे उड़ जा प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार बड़े प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार बड़े प्यार से भरे भाव से जा बाबा के अंतर द्वार उड़े जा प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार पंचिरे पंचिरे वतन में निले प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार पंचेंड्रिय का छोड़ दे बंधन तन्मन से तू हो जा समर पन दिव्य जो दिल में देह धारण कर बाबा के पास जा हो के मगन प्रेम की डोर में मोपी पी रोके कर ले सच्चा श्रिंगार उड़े जा प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार निले अंबर के उस पार पंची ले चर पखा पमिष्ऑ और में पार उड़े हो जाद मत अंबर के निलेग पारी इंग आ अच कर ले बन की फरिष्टा बाबा से मिलना देना संदेश हमारा बन की फरिष्टा बाबा से मिलना देना संदेश हमारा याद प्यार हम सब का देना लावतन का नजारा सची लगन से बन जा बाबा के सची लगन से बन जा बाबा के तू गले काहार उड़े प्यारे वतन में निले अंबर के उस पार पंचीरे अंबर के लगन से बन जा बाबा के लगन से बन जा बाबा ओ बाबा तुम मात पिता हो तुम ही हो जग के तारन हार ओ बाबा तुम मात पिता हो तुम ही हो जग के तारन हार दुख हरता तुम सुख करता हो गुणों के भंडा हम सब बचे गाते हैं तेरी मही मा अपरंपार उड़ जा प्यारे वतन में नीले अंबर के उस पार नीले अंबर के उस पार पंचीरे उड़ जा प्यारे वतन में नीले अंबर के उस पार नीले अंबर के उस पार हो नीले अंबर के उस पार जाओ डिले अंबर के उस पार कर दो कर दो कर दो आप द्रिष्टी यूही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिष्टी यूही दे ते रहो बाबा हो गए अपनी हाल ने ना बाबा कुची रुहानी नजरों से पालिया है मुझे था जो पाना ये आवाज निकले अंतर से आप शक्तियों ही भरते रहो बाबा इस देह की दुनिया से उड़ जाओं आप दिष्टी यूही ले दे रहो बाबा शुक्रिया आपका लाक बाबा आपने हमको दिल से अपना लिया प्यास जन्मों की अब बुझ गई है अपनी नजरों में हमको बसा जो लिया आप आके यूही मिलते रहो बाबा आप आके यूही मिलते रहो बाबा बनके जन्नत की खुश्बू बिखर जाओं आप दिश्ची यूही मिलते रहो बाबा हर कल्प यूही मिलते रहेंगे प्रीत की डोरी ऐसी है बांधी आप से दूर ना रह सकेंगे आए माया की कितनी भी आंधी प्यार की वर्शा करते रहो बाबा मैं सेह के मूती से भर जाओं मैं सेह के मूती से भर जाओं आप दिश्ची यूही मिलते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाओं हूँ पल की ना पल भर बंद मेरी इन लहरों को दामन में भर जाओं सुख सागर में गहरे उतर जाओं इन लहरों को दामन में भर जाओं मुण बार बार जाओं लाओं आप बंद दो यहरों को प्रतू आप सर्क्रीफ बंदो ओल यहरों प्रतर जाओं आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की भर की जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की बच्चों के उपर हर पर तेरी ही छत्र छाया है साकार कहां आयत कहां कोई ना अंतर खाया है तुमसे पाई द्रिष्टी हमने द्रिष्टी हमने द्रिष्टी हमने शिव नेराकार की आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की आज भी देते हो बाबा ना साकार की साधना और शिक्षा वही है बधुबन की हर रीत वही सबके दिलों में पर रही है बाबा तुम्हारे प्रेत नहीं तुमसे ही है जीवन में जीवन में जीवन में खुशिया सारे संसार की आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की आज भी देते हो बाबा पाल ना साकार की सीवा में सैदा साथ का अनुभग सबको कराती रहती हो अप्यक्त रूप से भी बाबा परतान देते रहते हो बस उन्धरा पे गूंज रही गूंज रही गूंज रही मही मा तेरे उपकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की घर के जाते सब यहां से जोली तेरे प्यार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की हम उड़के चले जाएं तो हम उड़के चले जाएं उस प्यार से वतन में हो प्यार से वतन में उस मीठे से वतन में हो अव्याद वतन में हम उड़के चले जाएं उस प्यार से वतन में हो उस मीठे से वतन में हम उसलिए करता है करता है इस थैस आपके चले जाएं आएं आएं हम यारी करता है आएं करता है आएं आएं जाना है वहां हमको जाहां बापरदा दाने हो जाना है वहां हमको जाहां बापरदा दाने है बनना है संपूरण हो किया बापा से वाना है जो बापा से किया था वो बादा निभाएंगे हम उड़के चले जाएं वो हम उड़के चले जाएं उसे प्यारे से बतंने उसे नीखे से बतंने कि शिर्जी करें उसे टाने ही जाएंगे नीजी ये देह ना यादाए देह धारी ना यादाए ये देह ना यादाए ये पतित पुरानी से हो दुनिया भी ना यादाए यादाए तो बस अपना गोवतन ही यादाए हम उड़के चले जाए हो हम उड़के चले जाए उस प्यारे से वतन में उस मीके से वतन में हम उड़के चले जाए प्यादाए प्यादाए यादाओ प्यादाए अपोम्रेट को नाहीं हम प्यादाए कर झाहें अज़र सag़ today थर थर मोवड़के ये दुनिया विकारी है इस दुनिया से क्या ने लाओ ये दुनिया विकारी है इस दुनिया से क्या ने लाओ वो नगर हमारी है हमको है वहां रहना हम ज्यान से सजधज के उस नगरी में जाएंगे हम उड़के चले जाएंगे हम उड़के चले जाएंगे प्यारे से वतन में होस मीठे से वतन में मुझ कई प्याएंगे जाएंगे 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 लाओ बतन में है खेहर हुए बाबा अमारे लिए हो बतन में है खेहर हुए बाबा अमारे लिए कर रहे हैं इंतजार भर ले जाने के लिए आकारी बन करके हम बतन में जाएंगे हम उड के चले जाएं उस प्यारे से वतन में उस मीठे से वतन में हो अव्यात वतन में हम उड के चले जाएं इस प्यारे से वतन में हो इस नीठे से वतन में कर दो कर्या हम प्याँ कर दो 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 यही सिंदगी का सार है बापा तेरे हम रहे यही सिंदगी का सार है इस भरे संसार में तेरा प्यार ही आधार है बापा तेरे हम रहे प्राणों में बस तु है बापा और ना दू जा कोई स्वर जो तुन ने दे दिया है कानों में गुंजा वही बापा तु ही एक जिस पर बचों का अधिकार है बापा तु ही एक जिस पर बचों का अधिकार है बापा तेरे हम रहे हमने ढूंडा आप जैसा बाप कोई ना मिला जिसको अपना कह सके ऐसा ही तेशी ना मिला हमको बाबा ना मिला तुझ में अपनी बस्ति देखी तू ही बस संसार है बापा तेरे हम रहे अपना प्यारा करके हम को जग से न्यारा कर दिया जो न दुनिया दे सकी बापा वो तूने दे दिया जो न दुनिया दे सकी बापा वो तूने दे दिया ये रिदे गाता है प्रति पल बस तेरा उपकार है बापा तेरे हम रहे यही सिंदगी का सार है इस बरे संसार में तेरा प्यार ही आधार है बापा तेरे हम रहे हम सभी अत्माई कितने भग्यवान है जब सारा संसार सोया हुआ है हम चले हैं प्रभु मिलन करने इस वर ये सुख पाने अपनी जोली वर्दानों से भरने मैं चमकते हुई मनी भ्रकुटी की कुटिया में विराज़ान मैं तेजस्वी आत्माँ मास्टर ग्यान सुरिये प्रकुटी की कुटिया में प्रकुटी की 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 का यारो ग्यान मुझे अजस्वीर मुझे अजस्वीर मुझे सर्दान मैं स्वराज जदिकारी प्रकुटी सेंगासन पर विराजमान हमें आत्मा शान्त स्वरूप मुझसे चारो और शंती की किरने फैल रही है मैं श्यान्त हूं बहुत श्यान्त हूं इस देहे से अलग पूरी तरह डिटेच यह देहे जैसे की है ही नहीं मैं सुक्ष्वरू अपहूं मैं संपूर्ण सुखी हूं बाबा आपको पकर मैं बहुत सुखी हूं मैं एकत्व के बहुत सुखी हूं मैं एकत्मां परम पवित्र हूँ मुझसे चार और पवित्रता की सफेद किरने फैल रही है मैं संपूर्ण पवित्र हूँ मैं पवित्रता का सुर्य हूँ मैं आतमा मैं आतमा शक्ति स्वरूप मास्टर सर्व शक्तिवान हूँ मुझसे जारो और शक्तियों की गिरने फैल रही है मैं आतमा तूक्तियों की प्याओी है अब मैं आत्मा इस देश से निकल कर उपर की ओर चलते हूं तेजस्वी किरने चार ओर फैलाते हुए मैं जा रही हूं अपने घर की ओर पांच दी श्यंति धाम ये मेरा घर चारो और यहां अपार श्यंति है मैं अपनी मूल इस्थिती में हूं मुख तोर संपुर्ण हूं श्यंति धाम की समस्यंति मुझ में समा रही है ये इन बेड तोर स्वाव ये इन वीड़ स्वाव ये इन वीड़ बाव झाल झाल उपर हैं श्यंति के सागर्शिवाबा उनसे निकली हुई श्यंति की तरंगे मुझ पर पड़ रही है परमात्म श्यंति मुझ में सना रही है झाल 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 सामने हैं ग्यान सोडिये मैं उनकी किरनों के नेचे आचे है यू झाल यू झाल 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 यहां से मैं आत्मा वापिस आती हूँ और मैंने प्रवेश कर लिया अपनी स्थेहे में पुने मस्तक सिंगासन पर मैं मास्टर सर्व शक्तिवान प्रवेश आत्मा वाप्स प्रवेश बाबा का आहवान करते हैं, हे सर्व शक्तिवान, हम आपके प्यारे बच्चे आपका आहवान कर रहे हैं, अपनाधान छोड कर हमारी छत्र छाया बन जाओ, सर्व शक्तिवान, हमारा निवंत्रन सुनकर, अपनी तेजस्वी किरने चारोर फैलाते हैं, नीचे उतरने लगें, धीरे धीरे नीचे आ रहे हैं, आगे हमारे सिर के ऊपर, नीचे मैं सिर्शक्ति मास्टर सर्व शक्तिवान, और सिर के ऊपर सर्व शक्तिवान छत्र छाया, आप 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 झाल झाल सर्व शक्तिवान सिर के उपर बेहद की छत्र छाया उनकी शक्तियों की किरने मुझ में समा कर जारो और फैल रही है कर जारो प्लिटों के वोस्तियों की कि अॉल कर दो कर दो यहां से अब हम चलते हैं पहले जनम में अत्मा मैं उड़ चली देव लोक में यह मेरा पहला जनम देव स्वरू सिर्पर्डवलताज कंचन काया मैं सरवन संपन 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 चारो ओर प्रकरती का अतुल दिये संद दिये दूर दूर तक चमकते हुए सोने हीरो के महल चहोर विचरन करते देव गान हवाओं में भी सुगन्त सुक्स्यांती पवित्रता और संपन्तास युक्त संसार मैं विश्वराज अधिकारी सिंघासंपर विराजमान सुन विश्वराज स्वाराज संस्वरूप मैं वेग्ण विनास गडेंस या सिव सकती अस्ट वुजाधारी देवी मंदिर में इस्थित सामने खडे हजारो भक्त गुणगान कर रहे हैं वेदेवी तुमसुर्संघारिनी हो विद्यदायनी हो भाग्य विदाता हो सिद्धी दाता हो सबके मनों कामनाई फोन करने वादी हो यब भाग्यों के प्सक्तक और रहे हो सकत ममदिर प्सक्त्क सब्सक्त्राइब अग्यों सबक्स्त्राइब बुज़ है देव आप्वेग्न विनासक ओ सिद्धी विनायक ओ विद्यापती हो सामने खड़े हजारो भक्त हमारे स्वरूप का दिदार कर रही है मस्तक से लाइट निकलती है सभी भक्तो पर पड़ रही है जह जह कार कर रही है मस्तक जासि क्वर्ण शर्ण झाल झाल प्राम्मान स्वरूख इसंसार में सब्स्य अधिन इस्वरिये सुखों से योग्त परमात्म प्रेम में लीन प्रमात्म पालनामे पलने वाली आत्म स्रेश्ट परिश्टा चमक्ती हुई मनी प्रकास की काया में विराजमान में अधन लाइट लाइटावस फरिष्टा अंगंग से लाइट की केरने फेल रही है मैं पवित्रता का फरिष्टा हूं धर्ती से उपर संसार से पूर्णतया डिटेच परमधाम में पवित्रता के सागर बाबा हूंग से लाइब आएब एक सागर बाइब आएब पूर्णत्स्कार के लाइब लाइब पकस्तुप्टा उनकी पवित्र किर्णे, सफेद किर्णे, मुझ परपड़ रही है। मुझ रही है झाल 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 मुझ रही है झाल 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 अब मैं फरिष्टा उड़ चला सुक्स मुलोग में आकास के उपर आकास के उपर चला सुक्स मुलोग में यह फरिष्टां के दुनिया चारो ओ सफेद प्रकास सामने भाप दादा ब्रह्मा बाबा के अंग अंग से प्रकास फैल रहा है उनके मस्तक में ज्ञान सूरिये शिवावा चमत रहे हैं आकास के उपर चमत रहे हैं आकास के उपर चमत रहे हैं आकास के उपर चमत रहे हैं क्लिव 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 कर दो कर दो बावा द्रश्टी दे रहे हैं अब सारी संसार को द्रश्टी दें ग्लोब को द्रश्टी दें बाबा ने अपने हजार भुजाओं की छत्र छाया मेरे सिर के उपर लगा दी है बाबा ने अपने हजार भुजाओं की छत्र लगाएं की छत्र लगाओं की छत्र दें शिर्क पर अपना हाथ रखा उनके हाथ से शक्तियों के वाइब्रेशन्स मुझ में समाने लगे मस्तक पर दिलक लगाया और वर्दान दिये बच्चे सदा सुखी भाव मायाजीत भाव विजयी भाव स्रेष्ट योगी भाव सफलता मोर्त भाव द्रश्टी दे रहे हैं पुने सिर पर हाथ रख कर बोले बच्चे तुम साधारन नहीं हो मेरे द्वारा चुनी हुई महान आत्मा हो तुम्हारा जन्म ही महानकारियों के लिए हुआ है तुम इस रश्टी के श्रंगार हो जहान के नोर हो मैंने तुम्हें अपनी सारी शक्तियां ब्रदान की हैं तुम मास्टर सर्व शक्तिवान हो माया से और समस्याओं से बहुत अधिक शक्ति साली हो मैंने तुम्हें वर्दान दे दिया है तुम विधन विनासक हो जहां भी तुम्हारे कदम पड़ेंगे वहां सभी के विधन नस्ठ हो जाएंगे तुम्हारी दर्ष्टी दूसरों को विधनों से मुक्त करेगी तुम विजयरतन हो तुम तो माला के ऐसे मन के हो जिन्हें इस्मरन करके भक्त भी समस्याओं से मुक्त हो रहे हैं तुम पवित्रता की देवी हो पवित्रता के फरिष्टे हो प्रकरती के मालिक हो ये प्रकरती तुम्हारे वाइब्रेशन्स की वैसे ही इंतजार करती है जैसे प्यासा मनुश्य पानी का तुम वही हो जिनकी मंदिरों में पूजा हो रही है तुम विश्व कल्यान कारी हो सब के पूर्वज हो बाप समान हो बचे तुम साधारन नहीं हो बहुत महान हो दर्ष्टी दे रहे हैं मुस्क्रा रहे हैं भावा को सचे मन से सुक्रिया करेंगे हे प्रानेश्वर हे खुदा दोस्त आपको पाकर हम धन्य धन्य हो गए आपने हमें अपार सुक दिये आप आए स्वरक की बादसाही सोगात में लाए आपने हमें ज्ञान का तीसरा नेत्र दिया जीवन की यात्रा पर हम अकेले थे आप हमारे साथी बन गए आपने हमें जीना सिखा दिया शक्तियों और वर्दानों से हमारी पालना की आपको कोटी कोटी बार शुक्रिया बाबा मुस्क्रा रहे हैं द्रस्टी दे रहे हैं और सामने से ज्यान सूरिय की केरने मुझ पर बढ़ रहे हैं ओम्सेंदी आपको कोटी की बाबा एंदी आप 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 बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं बच्छो बतन में आओ अब मुझे को ना बुलाओ तुम मेरे पास आओ दुखियों की चीत कारे क्या तुम का लक न आई क्या भगों की पुकारे पड़ती नहीं सुनाई दुखियों की चीत कारे क्या तुम तलक न आई क्या भगों की पुकारे पड़ती नहीं सुनाई उनको दरश दिखाओ अब कुछ तरस तो खाओ बाबा बुला रहे हैं बच्चों वतन में आओ अब मुझे को न बुलाओ तुम मेरे पास आओ अब मुझे को तुम में आई जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया जब जब मुझे बुलाया तब तब में पास आया सर्वस्व अपना दे कर बाना हर एक निवाया मेरे समान बन कर तुम भी वादा निभाओ अब मुझे को न बुलाओ तुम मेरे पास आओ मैं पास में तुम्हारे आता रहूँगा कब तक, इंतजार में वतन में करता रहूँगा कब तक मैं पास में तुम्हारे आता रहूँगा कब तक, इंतजार में वतन में करता रहूँगा कब तक अब देर ना लगाओ, आओ वतन सजाओ, आओ वतन सजाओ बाबा बुला रहे हैं, बच्छों वतन में आओ, अब मुझे को ना बुलाओ, तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं, बच्छों वतन में आओ, अब मुझे को ना बुलाओ, तुम मेरे पास आओ बाबा बुला रहे हैं आज भी देते हो बाबा पालना साकार की भर के जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की बच्चों के उपर हर पर तेरी ही छत्र छाया है साकार कहां अजयत कहां कोई ना अंतर खाया है तुम से पाई ग्रिष्टी हमने ग्रिष्टी हमने ग्रिष्टी हमने शिव निराकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज बाबा पालना साकार की साधना और शिक्षा वही है मधुबन की हर रीत वही सबके दिलों में पर रही है बाबा तुम्हारे प्रीत वही है तुमसे ही है जीवन में जीवन में जीवन में खुशिया सारे संसार की आज भी देते हो बाबा पालना साकार की आज में बेते हो बाबा पालना साकार की सीवा में सैदा साथ का अनभग सबको कराते रहते हो अफ्यक्त रूप से भी बाबा परतान देते रहते हो बस उंधरा पे गूंज रही गूंज रही गूंज रही गूंज रही आज में देते हो बाबा पालना साकार की घर के जाते सब यहां से जोनी तेरे प्यार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की आज में देते हो बाबा पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की पालना साकार की हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हर रोज वो सवेर आकर हमें जगाता मेरे लाड़ लो उठो कहें बड़ प्यार से उठाता हर रोज वो सवेर आकर हमें जगाता मेरे लाड़ लो उठो कहें बड़ प्यार से उठाता क्या सोते जगते हर पल देखूं वही नजारा हम हो गये उसी के हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला साहारा सद ग्यान के लुटाएं हम पर वो ही रे मोती मेरी ही एक की क्या जग की जगाएं जोती सद ग्यान के लुटाएं हम पर वो ही रे मोती मेरी ही एक की क्या जग की जगाएं जोती हम हर कदम पे देता शिक्षाओं का इशारा हम हो गए उसी के हम हो गए उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभ का मिला सहारा नजरों से तुने मेरी तस्वीर है सजाई जनम जनम की सुन्दर तकदीर है वनाई नजरों से तुने मेरी तस्वीर है सजाई जनम जनम की सुन्दर तकदीर है बनाई आंगन में मन के मेरे जननत को है उतारा हम हो गये उसी के हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम हो गये उसी के हम हो गये उसी के वो हो गया हमारा हमारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा हम खुश नसीब कितने प्रभु का मिला सहारा तारों से सजे गगन जैसे खुश बू से सजे पवन जैसे तुम से सजे जीवन ऐसे मेरे बाबा, मेरे बाबा, मेरे बाबा, प्यारे बाबा तारों से सचे गगन जैसे, खूलों से सचे चमन जैसे, खुशबू से सचे पवन जैसे, तुम से सचे जीवन ऐसे मेरी बाबा, मेरी बाबा, मेरी बाबा, प्यारी बाबा सद भावों सिखी आश्रिंगा, दिया देव्य गुणों का हाँ दिल दख्त पे हुए सवार, पाय ताच तिलक उपहार मन महके मधबन जैसे, तुलसी से सचे आंगन जैसे खुशबू से सचे पवन जैसे, तुम से सचे जीवन ऐसे मेरी बाबा, प्यारी बाबा, शिव बाबा, मेरी बाबा मेरी बाबा जहरी पे चमक है रुहानी, आखों में लिखी है कहानी ओ जहरी पे चमक है रुहानी, आखों में लिखी है कहानी और मन में है भीत पुरानी, और दिल में छवी है सुहानी मस्तक पे सचे चंदन जैसे, हाथों में सचे कंगन जैसे खुशबू से सचे पवन जैसे, तुमसे सचे जीवन ऐसे मेरे बाबा, प्यारे बाबा, शिव बाबा, मीठे बाबा मेरे बाबा, मेरे बाबा, मेरे बाबा ग्यान से जीवन दान दिया, यू कहे विधान दिया पावर तावर दान दिया, सिवा से है कल्यान किया, है गंका पावन जैसे सागर में है रतन जैसे, खुशबू से सचे पवन जैसे, तुमसे सचे जीवन ऐसे मेरे बाबा, मेरे बाबा, शिव बाबा, प्यारी बाबा शिव बाबा, मेरे बाबा, शिव बाबा, मेरे बाबा मस्तक सिंहासन पे हम आत्माएं, राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया करमचारी हमारी, ब्रिकुटी बीच दरबार अपना सजाएं मस्तक सिंहासन पे हम आत्माएं, राजन बने और शासन चलाएं करे मंत्रणा मिलके मन मंत्री से, समाचार पूछे सजग संत्री से बड़ी सावधानी से इस राजधानी को माया की छाया से पल पल बचाएं मस्तक सिंहासन पे हम आत्माएं, राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया करमचारी हमारी प्रिकोटी बीच दरवार अपना सजाएं है बुधि का मनसिफ बड़ा न्यायकारी मैं राजा भिराजी सुखी जनता सारी सुसंसकारों की जो सेना सजग हो तो दुरबुण के दुश्मन से धोखा नखाएं मस्तक सिंहासन पे हम आत्माएं, राजन बने और शासन चलाएं कर्मेंद्रियां कर्मचारे हमारे दिकुटी बीच दरवार अपना सजाएं खुदा दोस्त की हम पे है छत्र चायां के खोया हुआ राज फिर से नखाएं दिलाया खोया हुआ राज ते से दिलाया उपकार उसने ये हम पे इतने के आभार धरती गगन मिलके गाएं मस्तक सिगासंते हम आत्माएं राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रियां कर उचा रहे हमारी प्रिकोट बेच दरबार अपना सजाएं कर आत्माएं कर दो कर दो कर दो कर दो for कर दो कर दो कर दो कर दो भगवान तुम्हारा ज्यान सिमर कर मन बेहद हर शाता है आनंद मगन आतम पंची आनंद मगन आतम पंची अंबर में कहीं खो जाता है भगवान तुम्हारा ज्यान सिमर कर ये परम जान अब तक न पढ़ा ना लिखा गया है प्रभु मिलन का ये प्यारा अनुभव प्रभु मिलन का ये प्यारा अनुभव शब्दों में कहा नहीं जाता है भगवान तुम्हारा ज्यान सिमर कर लहर लहराती है मुरले की मीथी तानों में ये इंद्र धनुष के रंगों से भरती है उमंगे फ्राणों में तन सिहर सिहर मन मचल मचल हर पल तेरे गुण गाता है भगवान तुम्हारा ज्यान सिमर कर अनमोल बचन ये मधुर कथन पावन पावन मन भावन है विश्वास चमकता जीवन में मन आंगन में सुख सावन है आखों में लाखों चमन खिले खुश्बू से जहां भर जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान सिमर कर मन वे हद हर शादा है आनंद मगन आतम पंची आनंद मगन आतम पंची अंबर में कहें खो जाता है भगवान तुम्हारा ग्यान से मर कर आतम पंची आतम से जहां पंची आतम से लागवान तुम्हारा ग्यान आतम से लावान तुम्हारा आतम से उनद मा पंची आप द्रिष्टी यूही देते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाऊं सुख सागर में गहरे उतर जाऊं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाऊं आप दिष्टी यूही देते रहो बाबा हो बाबा इस देह की दुनिया से उड़ जाऊं इस देह की दुनिया से उड़ जाऊं आप दिष्टी यूही दे दे रहो बाबा शुक्रिया आपका लाख बाबा आपने हमको दिल से अपना लिया प्यास जन्मों की अब बुछ गई है अपनी नजरों में हमको बसा जो लिया आप आके यूही मिलते रहो बाबा बनके जन्नत की खुश्बू बिखर जाऊं आप दिष्टी यूही दे दे रहो बाबा हर कल्प यूही मिलते रहेंगे प्रीत की डोरे ऐसी है बांधी आप से दूर ना रह सकेंगे आए माया की कितनी भी आंधी प्यार की वर्शा करते नहो बाबा प्यार की वर्शा करते रहो बाबा मैं स्मीह के मूती से भर जाऊं आप दिष्टी यूही दे ते रहो बाबा सुख सागर में गहरे उतर जाऊं सुख सागर में गहरे उतर जाऊं हूँ पल के ना पल भर बंद मेरी इन लहरों को दामन में भर जाऊं सुख सागर में गहरे उतर जाऊं इन लहरों को दामन में भर जाऊं इन लहरों को देंदाश मस्तक सिंगासन पे हम आत्माएं राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया करमचारी हमारी ब्रिकोटी बीच दरबार अपना सजाएं मस्तक सिंगासन पे हम आत्माएं राजन बने और शासन चलाएं करे मंत्रणां मिलके मन मंत्री से समाचार पूछे सजग संत्री से बड़ सावधानी से इस राजधानी को माया की छाया से पल पल बचाएं मस्तक सिंगासन पे हम आत्माएं राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया करमचारी हमारी प्रिकुटी बीच दरबार अपना सजाएं है बुधि का मुंसिफ बड़ा न्यायकारी मैरा जाभिराजी सुखी जनता सारी सुसंसकारों की जो सेना सजग हो तो दुरबुण के दुश्मन से धोखा नखाएं मस्तक सिंगासन पे हम आत्माएं राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया करमचारी हमारी प्रिकुटी बीच दरबार अपना सजाएं खुदा दोस्त की हम पे है चत्र चाया के खोया हुआ राज फिर से दिलाया खोया हुआ राज फिर से दिलाया उपकार उसने ये हम पे इतने के आभार धरती गगन मिलके गाएं मस्तक सिंगासन पे हम आत्माएं राजन बने और शासन चलाएं करमेंद्रिया सर्वचार ही हमारी प्रिकुटी बीच दरबार अपना सजाएं प्रिकुटी बीचार ही है तमन्ना बने बाबा तुमसा चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए यही है तमन्ना बने बाबा तुमसा चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए हमें तो अतन की बहुत याद लाए हमें तो अतन की बहुत याद लाए हमें तो अतन की बहुत लाए हमें तो अतन की बहुत लाए किस काम की है पुरानी ये दुनिया बड़ी प्यार है वो मिराकारी दुनिया विदेही बनेंगे प्रभू संच लेंगे परम शाति आनंद अनुभू करेंगे देखो इशारों से कोई बुलाए हमें तो वतन की बहुत याद लाए हमें तो वतन की बहुत याद लाए मुद्दत है वो ऊतन की बार है आ भी बहुत रुआ है वो रुआ है मुद्दत हैं गुजरी बिछडे बतन को मिला क्या यहां पर लगा करके मन को यह तुमने बताया हुआ खेल पूरा जगत का इनाटक रहा न दूरा यहां की नशे कोई अब जी को भाए हमें तो वतन की बहुत याद आए हमें तो वतन की बहुत याद आए मुद्दत की बतन की बढ़ा मुद्दत की बतन की बतन की बतना यादों में बाबा तेरे मन मगन हो भूला हो संसा भूला ये तन हो तभी पुष्प वर्शा हो गूंजे पधाई उडो प्राण मेरे चलो ले विदाई परिष्टों की महफिल है आखे पिछाए हमें तो वतन की बहुत याद आए यही है तमन्ना बने बाबा तुमसा चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए हमें तो वतन की बहुत याद आए हमें तो वतन की बहुत याद आए हमें तो वतन की बहुत याद आए बनके बाबा आपके हर कितने धनवान हुए बनके बाबा आपके हर कितने धनवान हुए दिल का नाता जुड़ा जब से हर वं से अंजान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए कितने भाबा हुए अरह को ऐस भाबा आपके हम कितने धनवान हुए इस श कफ़ आपके हम कितने धनवान हुए ऑल-पके भाबाब आपके इसकित wykor уже बाबाब सुख मिला शक्ति मिली मिली है लाँखों खुशिया सुख मिला शक्ती मिली मिली है लाखों खुशिया जैसे हो तागुलों से गुर्शन योही सजी हमारी दुनिया नजरों से तेरी नजर मिली तो हम कितने निहाल हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवाल हुए बनी हसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आई हाथों की बदली लकीरे आपसे हम मिलन मनाए तेरे रंग में रंग कर बाबा हम कितने महाल गुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवाल हुए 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 मुए कर दो स्केरा आपके हम कितना आपर जडा आपके हम् कर दो अम्रित बेला शुद्ध पवन है मेरे लाड लो जागो अम्रित बेला शुद्ध पवन है मेरे लाड लो जागो अखे आँखो लो शिव शिव पालो अखे आँखो लो शिव शिव बालो बच्चो आलस त्यागो मेरे लाड लो जागो अम्रित बेला शुद्ध पवन है मेरे लाड लो जागो मुरली के स्वर मदूर मिले है मदू बन के भी फूल खिले है मुरली के स्वर मदूर मिले है मदू बन के भी फूल खिले है धरते जागी अंबर जागा तुम भी लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो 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 डाल डाल पर पंची बोले कानों में अम्रित रस खोले प्रभू मिलन का यही समय है प्रभू मिलन का यही समय है ब्रम महोरत है जागो मेरे लाड लो जागो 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 सोबत है सो खोवत है जागत है सो पावत है सोबत है सो खोवत है जागत है सो पावत है बाबा की प्यारी वाने सुन बाबा की मिठी वाने सुन प्यारे बच्छों जागो मेरे लाड लो जागो अम्रित बेला शुर्त पवन है मेरे लाड लो जागो अक्या खोलो शिव शिव बालो बच्छों आलत त्यागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो मेरे लाड लो जागो मेरे लो जागो बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए दिल का नाता जुडा जब से बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए कितने धनवान हम कितने शायव मेरे लो जागो जागो सुख मिला, शक्ती मिली, मिली है लाँखाओं खुशिया सुख मिला, शक्ती मिली, मिली है लाँखाओं खुशिया जैसे होता गुलों से गुर्शन, योही सजी हमारी दुनिया नजरों से तेरी नजर मिली तो हम कितने निहाल गुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए बनी हसी तकदीर हमारी आपके जो करीब आए हाथों की बदली लकीरे आपसे हम मिलन मनाए तेरे रंग में रंग कर बाबा हम कितने महान गुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान हुए देखानाता जुडा जब से हरवां से अनजार हुए बनके बाबा आपके हम कितने धनवान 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 हुए हुए जिल में सितार बन कर उड़ के वतन में जाए आए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कर उड़ के वतन में जाए आए परंपिता से मंगर मिलन बनाए जिल में सितार बन कर जिल में जड़ जाए कर दो कर दो निजभाल से निकल कर फुल जड़ियां उड़ चली हो वो नीचे देह दुनिया की विसरी हर गली हो मुझे भाल से निकल कर फुल जड़ियां उड़ चली हो वो नीचे देह दुनिया की विसरी हर गली हो सजी आत्मा सजनिया यही गार गाति जाए आये परंपिता से मंगर मिलन बनाये जिल में सितारे बन कहे कर दो दो चली हो नीले गगन के ऊपर त्यारा वतन यही है महफिल रुहा निमनी आये जगमगा रही है महफिल रुखा निमनी आये जगमगा रही है आनन्द सिंधु में हम आनन्द सिंधु में हम यहरे समात जाए आये परंपिता से मंगर मिलन बनाये जिल में सितारे बन कहे आनन्द सिंधु में जगमगा रही है आनन्द सिंधु में जगमगा रही है अब्यक्त है अनुखा अनुभव बड़ा निराला देहत अतिंतिय सुख चिर शांति प्रेम वाला अब्यक्त है अनुखा अनुभव बड़ा निराला बेहत अतिंतिय सुख चिर शांति प्रेम वाला परमात्म स्नीह आचर परमात्म स्नीह आचर से दूर के सिजाए आए परम पिता से मंगर मिलन बनाए छे में सितार बन कर उड़के वतन में जाए आए परम पिता से मंगर मिलन बनाए छे में सितार बन कर परमात्म स्नीह आचर से भामात्म स्नीह आचर से इश्वर से जब प्रीत लगाएं बन जाएं वो गुनवाँ इश्वर से जब प्रीत लगाएं बन जाएं वो गुनवाँ उच विचार शुब करमों से जग में बनता सबसे महाँ इश्वर से जब प्रीत लगाएं बन जाएं वो गुनवाँ बन जाएं वो गुनवाँ प्रीत लगाएं जाएं वो गुनवाँ बन जाएं वो गुनवाँ बन जाएं वो गुनवाँ शीतल ग्रिष्टी नम्र जीवन से सबको वो सुख देता है शीतल ग्रिष्टी नम्र जीवन से सबको वो सुख देता है जैसे बर से जर जर बादल दिल से दुआएं लुटाता है निर्मल चिंतन निस्वार्थ भाव से सुन्दर रचता अपना जहान इश्वर से जो प्रीत लगाएं बन जाएं वो गुनवान बन जाएं वो गुनवान आएं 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 जैसे धार से पत्थर पिगले कश्टों को सहे कर खुद को बदले जैसे धार से पत्थर पिगले कश्टों को सहे कर खुद को बदले द्रिढता की वो मूरत बन कर चलता विश्व कल्यान पद पर उसकी भावना बाटे करुणा उसकी भावना बाटे करुणा स्नेह शी तलता उसकी शाँ इश्वर से जो प्रीत लगाए बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुनवान बन जाए वो गुन जाए वार जाए वो गुनवान फरिष्टों जैसी चाल है उसकी व्यवहार से वो दिव्यदरपन फरिष्टों जैसी चाल है उसकी व्यवहार से वो दिव्यदरपन स्नेह की खुश्बू सबको देता पुश्प जैसा उसका मन उसकी महीमा ये जग गाता कहलाता वो चरित्रवार इश्वर से जो प्रीत लगाए बन जाए वो गुणमान इश्वर से जो प्रीत लगाए बन जाए वो गुणमान उच विचार शुब कर्मों से जग में बनता सब सिमहा इश्वर से जो प्रीत लगाए बन जाए वो गुणमान बन जाए वो गुणमान बन जाए वो गुणमान कर दो कर दो कर दो कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. मन पंची तू उड़ जा वतन में, रुत है ये प्रभू मिलने की. मस्त पवन है, मेह का चमन है, मस्त पवन है, मेह का चमन है, बेला है मंगल मिलने की. मन पंची तू उड़ जा वतन में, रुत है ये प्रभू मिलने की. प्रभू मिलने की. बादल की छाउं से तारों के गाउं से पार चला जा जग की हवाउं से छोड के पीछे नील गगन को ये खड़ी है प्रभू मिलने की मन पंची आप मिलने की नील गगन की छोड़ी नील हाँ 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 डाँ हाँ भूले के सारे जग का कर्शन तोड के छूठे देह का बंधन पुड जा फ्रेम के पंख लगा कर दिल में लगन अब मिलने की मन पंची मन पंची जा फ्रेम के पंची सुख में आँ हम खो जाएं परम पिता से आनंद पाएं परम पिता से आनंद पाएं प्रभू मिलन के परम सुखों से कनिया खिरती है तन मन की मन पंची तू उड़ जा वतन में रुत है ये तभू मिलने की मस्त पवन है मेह का चमन है बेला है मंगल मिलने की मन पंची तू उड़ जा वतन में रुत है ये प्रभू मिलने की मन पंची बेला वतन Dumas रुत है ये खट कि उनसी को अ मैं राण से चले फरिष्टे संगम युग के शिव से बिनन बनाने वर्दानों से भरकर जोली जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगम युग के शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगम युग के शिव से मिलन मनाने शिव के शक्ति के अधिकारी संगम युग के शिव से मिलन मनाने आज शिव के शक्ति के अधिकारी संगे गुणों से आज सुख बरसाए हर प्राणी पे दिलों पर करते राज सुख बरसाए हर प्राणी पे दिलों कर करते राज चले पहन के दिव्या गेहने हर बल को हर शाने बरदारों से भर कर शोले जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगम युग के आज इंद्रिय सुख में जूमें हर दुख से हो दूर चलते जाए वो मर्ज को गुणों से हो भर पूर कमल समार बने इस जग में शिव के वो परवाने बरदारों से भर कर शोले जन जन को लुटाने शिव से मिलन मनाने चले फरिष्टे संगम युग के कर दो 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 बाल झाल पर्म पिता शिव पर्म धाम से योग सिखानी आए है शिव पावन और योगी पन्ने का शुब संदे साला आए है शिव शुब संदे साला आए है पर्म पिता शिव पर्म धाम से योग सिखानी आए है शिव योग सिखानी आए है देह नहीं हो बिंडू सचेकन तुम अविनाशी आत्मा हो पर्म सत गुरू पर्म पिता में जानो मुझ पर्मात्मा को राज योग से जनम जनम के आप मिटाने आए है शिव आप मिटाने आए है पर्म पिता शिव पर्म धाम से योग सिखानी आए है शिव योग सिखानी आए है जीवन कमल समान बनाओ आत्माओं की जोती जगाओ पर्म पिता से योग लगाओ पर्म पिता से योग लगाओ मनवानी शुद कर्म बनाओ श्री लखनी श्री नारायन पद सुख कर्वर सालाए है पर्म पिता शिव पर्म धाम से योग सिखानी आए है शिव योग सिखानी आए है कर्मों की तुम गति को जानों चोरा सीखे चक्र पहचानों कर्मों की तुम गति को जानों चोरा सीखे चक्र पहचानों हम सो सो हम राज को जानों हम सो सो हम राज को जानों तुम खुद देव के सच ये मानों शिव बनाते कर्म के प्रामन देव बनाने आए है कर्म पिता शिव कर्म धाम से योग सिखाने आए है पावन और योगी बनने का शुब संदे साल आए है कर्म पिता शिव कर्म धाम से योग सिखाने आए है शिव योग सिखाने आए है एक ही अर्मान है जिन्दगी हो खुशनुमा इस जगत के वास्ते हम बने अब रहनुमा हम बने अब रहनुमा एक ही अर्मान है एक ही अर्मान है एक ही अर्मान है मन बने मधुबन हमारा मेह के जग है उपवन सारा कर दे पावन सबका जीवन जो बहे गंगा की धारा जो बहे गंगा की धारा कर दे शीतल कपते उर को बन के चेतन चंद्रमा इस जगत के वास्ते हम बने अब रहनुमा हम बने अब रहनुमा प्यार भर करके है दै में प्यास हर मन की बुझाए जोती जीवन की जगा कर ग्यान का दीपक जलाए ग्यान का दीपक जलाए ग्यान का दीपक जलाए देख करके कर्म अपने खुश हो प्रभु परमातमा हो इस जगत के वास्ते हम बनी अब रहनुमा हम बनी अब रहनुमा सासों के सरगं से गूजे गीत बस भगवान का घड़कनों से शाथ मितले खुशियों के वरदान का नेक चिंतन से बदल दे ये जमी और आस्मान इस जगत के वास्ते हम बनी अब रहनुमा हम बनी अब रहनुमा एक ही अर्मान है जिंदगी हो खुशनुमा इस जगत के वास्ते हम बनी अब रहनुमा हम बनी अब रहनुमा हम बनी अब रहनुमा हम बनी अब रहनुमा इस जगत के वास्ते हम बनी अब रहनुमा आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे सामने आप हो साथ में आप हो आप से हम मिलन यू मनाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हुई खुशहाल है जिन्दगानी हो गए है सफल अपने हर पर स्नेह सागर में ऐसे समाए मिट गई मन की है सारी हल चल यू ही वरदानों का हाथ सिर पर रहे हम दुआओं से दामन सजाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे ग्यान की जोती जीवन में जागी खेल लगने लगा जग का प्यारा रचता प्यारा है रचना भी प्यारी बिश्व लगता है घर अपना सारा शक्तियों से युशिंगार करते रहो स्वर्ग धरती के आंगन बसाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे ये संगम में आकर के मिलना अपने नयनों में हमको समाना अपनी नजरों से निहाल करना अपने जैसा थी हम को बनाना सिलसिला ये मिलन का युचलता रहे भाग के गीत हम गुन गुनाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे हम सितारे युही जगमगाते रहे सामने आप हो साथ में आप हो आप से हम मिलन यू मनाते रहे आपका प्यार बाबा बरसता रहे कर एै कर दो कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. स्नेह प्यार की तुझ से बाबा, बांधी है जीवन डोर, बांधी है जीवन डोर. दिल मेरा लगा ही रहता, हर पल तेरी और, हर पल तेरी और. स्नेह प्यार की तुझ से बाबा, बांधी है जीवन डोर. बांधी है जीवन डोर. बांधी है जीवन डोर. ननों के दरपन में बाबा, तुझ को सदाई देखो. क्या से क्या बनाते हो, हर पल यही मैं सोचू. मन आंगन में अब तो बाबा, मन आंगन में अब तो बाबा, खुशियों के नाचे मूर. सलेह प्यार की तुझ से बाबा, बांधी है जीवन डोर. बांधी है जीवन डोर. क्या से बाबा, बांधी है जीवन डोर. बांधी है जीवन डोर. बांधी है जीवन डोर. तुमने ही चमकाया बाबा, तकदीर का ये सितारा. नाज करूं मैं भाग पे अपने पाके तेरा सहारा. तेरी निगाहों में हमने देखी. स्वर्नीम युग की बोर, स्वर्नीम युग की बोर. स्नेह प्यार की तुझे से बाबा, बांधी है जीवन डोर. बांधी है जीवन डोर. कि बांधी है जीवन डोर. बांधी है जीवन डोर. जीवन डोर. जीवन युग की बांधी है. तेरी एक नजर में हम तो जन्मा का सुख पाए तेरी ही मही मा के बाबा गीत सदा हम गाए पाके अनोखा प्यार तेरा हम हो गए भाव विभोर स्नेह प्यार की तुझ से बाबा बानी है जीवन डोर दिल मेरा लगा ही रहता हर पल तेरी ओर स्नेह प्यार की तुझ से बाबा बानी है जीवन डोर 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 जब नए दिल की नली शुरुआत हो एक बाबा तिरा बस तिरा साथ हो सामनी देखे तुझ को ये पहरी नजर सामनी देखे तुझ को ये पहरी नजर आखो ही आखों में दिल की बात हो जब नए दिन की नए शुरुआत हो एसिमन मन्दिर में ये मूरत वसे अब तो दिन रात तेरी सूरत हसे सूरत हसे देख लूजी भरके देख लूजी भर यही जजबात हो एक बाबा तेरा मस तेरा साथ हो जब नए दिन की नए शुरुआत हो प्यार भर ले दिल में तेरा इस कदर यादों में समाएए आठो प्रहर फिर किसी के नाप्यार की फिर किसी के नाप्यार की दरकार हो एक बाबा तेरा मस तेरा साथ हो तेरा साथ हो जब नए दिन की नए शुरुआत हो आधियों की किसे अब परवाह है आधियों की किसे अब परवाह है आके तुमको रही ना कोई चाह है कोई चाह है शेश पर जब हमारे तेरा हाथ हो एक बाबा तेरा बस तेरा साथ हो तेरा साथ हो एक बाबादा आठा हो कर दो रोज सवेरे हमको मिलते बाबा अमरित वेले बाबा अमरित वेले रोज सवेरे हमको मिलते बाबा अमरित वेले ऐसा लगता इंतजार में ऐसा लगता इंतजार में बैठे आप अकेले बाबा अमरित वेले रोज सवेरे हमको मिलते बाबा अमरित वेले बाबा अमरित वेले बाबा अमरित वेले पहली नजल में देखकर द्रिष्टी प्यार से भर देते हो प्यार से भर देते हो पकड के उंगली साथ में अपने बाबा ले लेते हो बाबा ने लेते हो अतिंद्रिय सुख की मस्ती में जूल रहे हम जूले बाबा अमरित वेले रोज सब्सक्राइब लेते हो